अभी, देखते हैं, ओ भाई साब, यह क्या वो मेडिकल वाले बच्चे है नहीं क्या, और तेरे, 83% लोगों को इंजिनेरिंग करनी है, हम तो नीट के जादा भर रहे हैं, हो गया रहे हैं, मुझे लग रहा है मेरे पास जो बच्चे देखते मुझे वो इंजिनेरिंग के जा अच्छा नमबर लग रहा है, शुरुवात कर सकते हैं, एक ब्रीफ समरी देदू, ब्रीफ समरी सब्सक्राइब यार एक लाइन है, जो कि आपके साथ शेयर करना चाहूँगा, मुझे लिए बताओ, हम सारे लोग यार, पढ़ क्यों रहे हैं, जिन्दगी में बहुत सारे अच्छे काम हैं, जो कि आप कर सकते हो, आप दुनिया घूम सकते हो, आप डाड़ेया चला सकते हो, आप अच्छे घर में रह सकते हो, ठीक है, आप रिलेशन्शिप में आ सकते हो, आप अपना बिजिनस कर सकते हो, ठीक ह जाता है कि यार पढ़ो उसके बाद ही आपको कुछ करियर मिल रहा होगा पढ़ोगे अभी जाके आप किसी आफिस में जॉब कर रहे होगी थीक है आज जॉब ही करते हैं यह सेमिनार स्टार्ट करने से पहले यह सेमिनार मैंने यह चार-पांच लोगों के साथ किया था और उ आपको घरवालोंने डाटा है प्यार कर रहा है उपड़ा कर रहा है टीचरोंने डाटा है बाग दोड करी है कोचिंग में गए हो किसी अच्छी कॉलेज की पढ़ाई के लिए यह सौर नू उसके बाद 20 से 60-70 की उमर तक जनाब हम क्या करते हैं हम बैठके काम करते हैं और अजब बुड़ापा आजाता है और बुड़ापा क्यार इन फैक्ट मैं तो बोलूँगा हमें लात मार के भगा दिया जाता है कोई जॉब रखता नहीं है कुछ सेक्टर्स हैं जो कि जिनको ओल्ड से एज से भी फरक नहीं पड़ता बाकी कहते हैं अब आप बड़े हो कआ रहे आपका मनंहें कि मैं चार महँने जाके भूंगा तो वह रील फ्रेडम नहीं हैं अगर आपका मनने कि यार काश काश मैं कल नiczॉए ऑंज काश में कल लंडन जाके आजाओं पर आपकास बैंक बेलेंस अलौड नहीं कर रहा क्यों कि आपकि तर फैमली चार लोगू और चार लोगों की light बहुत महेंगी पढ़ती है, रहने का खर्चा बहुत महेंगा है, तो क्या वो एक real freedom है, आप मेंसे हर एक व्यक्ति पूछता है यार कि मेरा एक ऐसा vision है, real freedom वो है, जब आपने यार 20 साल तक तो पढ़ा है, दबा के पढ़ा है, आप एक अच्छे college में जा यार हो जाए, definitely हो सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, in fact, अगर आपको याद हो, मैंने एक वीडियो बनाया था, how to become financially independent, अगर याद हो, आप मैंसे कुछ लोगों ने देखा, उसी इसको, तो उसमें एक number आया था, कि अगर आप 3.6 CR कमा लेते हो, तो आप financially independent हो जाते यह आपका वो package था, कि assuming कि आज की एक जो fresh engineer है, उसे डेड़ लाग का package मिलता है, max, जिसकी हम बात करें, Microsoft में 7 लाग है, टेक है चलो, bonus, bonus सारा मिला के आप बोल सकते हो, डेड़ पॉने 2 लाग, यह अच्छा package है, corporate sector में, टेक है, 2020 में मानलो आपका डेड़ लाग package है, 2030 में म वीडियो ध्यान से देखा हो, यह सारे के सारे आपके खर्चे निकल सकते हैं, अगर आपने 25 साल की उमर तक मानलो, 3.6 CR कमाली होते हैं, कैसा मैं कुछ कह सकता है, मुझे आज लगता है, मैंने उस वीडियो में गलत बोला है, क्योंकि मैंने शायद survival को मान लिया था, भाया आप बोलो कि 1.5 Lakh में survival थोड़ी ना होता है, मैंने का, एक छोटा से example लेते हैं, छोटा से example लेते हैं, हर कोई लाइफ में एक millionaire बनना चाहते हैं, हम चाहते हैं कि हम भी एक millionaire बनना, yes, मैंने का millionaire होता कितने हैं, पहले तो आज वो निकाल लेते हैं, what is 1 million dollar, 1 million dollar होता है आपक 7 करोड रुपे, पाड़े 3 करोड, 7 करोड से कम होता है न, मैंने का, yes, 7 करोड रुपे लेके आज के दिन आप retire नहीं हो सकती, और ये proper एक article आया था एक बार यार, और इसके उपर काफी लोगों ने controversy भी दिखाए थी, मैंने का, एक simple fact लेते हैं, तुम 7 करोड कमाते हो, मैं प्राइसिंग 2 से 3 CR है, क्या ये चीज में गलत तो नहीं कह रहा, आप Delhi में लो, एक अच्छा flat एक अच्छी जगापे, आप गुडगाव में लो, आपको 2 से 3 CR लगाने पड़े जाएंगे, आप मुंबई में चले जाओ, आपको इससे उपर लगाने पड़े जाएंगे, मैंने का, ओके, हमारे पास कटके कितने बचे, लगभग 5 CR बचे, माल लो, आपके 2 बच्चे हैं, और दोनों बच्चे कल को foreign में जाके पढ़ना चाते हैं, वो United States से पढ़ना चाते हैं, हो सकते हैं न, foreign से bachelor's कराने के खर्चे पते हैं आपको, 1 करोड से उपर जाते हैं, कु हमारे बच्चे हमारे से भी अच्छे स्कूल में पढ़ें, एक AC स्कूल में जाएं, एक ऐसे स्कूल में जाएं, जहां पर स्मार्ट बोड वगएरा, सारी चीज़े लग रखे हूं, शायद कुछ चाते हों, कुछ कहते होंगी, मैं आदो नाम, मैं तो सरकारी में एडमिशन उनको छोड़के, आप चाते होंगी, यार आपसे बेतर स्कूल में जाएं, ठीक है, उसमें भी आपका जब दो बच्चे होते हैं, लगबख 50-60 लाग के रुपे खर्चा आ जाता है, और इसके अंदर मैंने पर्शनल ट्यूशन, जेई का ट्यूशन, कोचिंग, वोचिंग सब इंक्लिउड कर लिया, कि आपने अच्छे से अच्छे में डाल दिया, और ये बेसिकली उनके 12-13 साल की स्कूलिंग की फीस है, मुझे बताओ कितने बचे हमारे पास, मैंने का दो और काट लो, तो आपके पास लगवक तीन सीर के करीब बचा, ये तीन सीर में आर कलको क कुछ भी हो सकते हैं, आपको अपने बच्छों की शादी करानी है, शादी में तो सेलिबरेशन आप करते हो, कितना खर्चा आ जाते हैं, मान लो और कोई मेडिकल एमर्जेंसी आ गई, मान लो आपके उपर कोई केस हो गया, आपको वो केस लड़ना है, आप बोलोगे केस मे सेशन होता है, एक एक जो लिसनिंग के आपके चार चार पांच पांच लाख रुपे, बस शकल दिखाने के लेते हैं, तो मैंने का यार, आज के दिन आप एक मिलियन डॉलर से भी फाइनेशल इंडिपेंडेंट नहीं हो सकते, अब मैंने का यार, हम पांच लोगों की केस लेते हैं, और सबसे पहले एक ऐसे व्यक्ति का लेते हैं, जो की एक MNC के अंदर काम कर रहा है, अच्छी कंपनी बताओ, जो आपको लगती है, हम ऐसी कुछ ले लें, Microsoft, Adobe, Arsasym, इन जैसी टाइप के ले लेते हैं, Amazon, येस, इन सब के अंदर यार, जो पाकेज होता है, वो एक व्यक्ति का पाकेज, करीबन-करीबन आप यूं मान सकते हो, अठारा लाग के करीब होता है, एक अच्छी कंपनी के अंदर, जगर हम in-hand cash की बात करें, वो दिखने के लिए आपको 25, 30, 40, 50 दिखेगा, पर in-hand cash जो आपको मिल रहा है, वो अठारा लाग है, चीज समझ म में से क्या मैं बोल सकता हूँ, आप एक दूसरे शहर में रह रहे हो, शायद आपका 5 लाग के करीब खर्चा, खाना, फानी, सारा चीज आजाएगा, बिजली का बिल, 5 लाग आपका खर्चा होगा, क्या मैं बोल सकता हूँ यार, 10 लाग के करीब आपने saving करी, ये 10 लाग की saving की एक साल की है, अब यार, मान लेते हैं, ये 10 लाग की saving के साथ, आपने 10 साल काम किया, भाई, हम प्रमोशन होते हैं, उन सब चीजों को consider नहीं करोगे, क्या, कर लूँगा, चीखे, प्रमोशन होते हैं, पर with time आपके खर्चे भी बढ़ते हैं, responsibility भी बढ़ते हैं, एक point प आपकी salary बढ़ रही थी, तो मैंने double कर दिया ऐसे, private sector, मुझे बताओ, 2CR में क्या financial independent हो जाओगे, जब मैंने अभी आपको दिखाए कि 7 करोड में भी एक million एर आज के दिन financially independent नहीं है, मैंने का, इस हिसाब से अगर मैं चलू यार, तो अगले 2 साल, 2 साल, 2 साल करके मैं अपन आपको वीच में घरवर भी खरीदने का सोचोगे, गाड़ी पे भी खर्चा करने का सोचोगे, येस, मैंने का, ओके यार, समझ भी नहीं आ रहा, करू क्या, ये amount 6CR ले लिया, चलो और मैं fluctuate कर दाओ, 8CR ले लिया, क्या अभी भी आप financially independent हो, क्या अभी भी आप सही माइने म freedom आपने ले रखी है, क्या तुम 35 साल की उमर में retire कर सकते हो, मैंने का हम नहीं कर पा रहे हैं, तो क्या पढ़ाई छोड़ दे हैं, नहीं, जब आप मेर में कुछ आपको facts बताना चाहूँगा, अगर आपके दिन, आज के दिन, आपका package एक लाग के plus minus कुछ है, plus minus 20,000, आप इंडिया के top 1% में हो, as a beginner अगर आपका इतना है, तो सबसे पहले तो congratulations, आज की दिन कितना पैसा कमाते हूँ, जिरो रुपीज कमाते हूँ, तो क्या मैं बोल सकता हूँ, लाग एक अपग्रेड है, अगर आप एक 10 वी क्लास के बच्चे हूँ, आप एक 12 वी क्लास के बच् तो मैंने का, उकात एकदम से define कर देता है, कोई replacement नहीं है इसका English में, आज की दिन आप अपनी उकात जानते हैं, मैं अपनी उकात जानते हैं, सब अपनी उकात, यह कोई negative शब्द में नहीं लेने हैं हम यह से, As a student, आप अपनी उकात कैसे बढ़ा सकते हैं, मैंने का, हम पढ़के बढ़ा सकते हैं, भाई आपके वही बोलने वाले हो, बैटके पढ़ो, गयर भी बारवी तक और एक अच्छा जईगी का exam दो, और उसके बाद पढ़के किसी अच्छे college में चले जाओ, और college में आप नहीं, चार साल के अंदर चीजे, explore करो और explore करते हैं वक्त आप नए domain ढूंडो, उनमें explore करो और एक point पे शायद जवाब तीन-चार साल बाद मैनट डालते जाओगे, तो शायद आपको कुछ return मिल जाएगा, मैंने का हाँ मैं वही बोल रहो, आप चाहो तो यार आज सब छोड़ सकते हो, मारे पास हर फिल्ड के example है, क्या कैरी मनाटी एक वैसा example नहीं है, येस, माल लो आज की दिन, एक आठवी क्लास का बच्चा roasting channel खोल ले, और वो similar content देने लग जाए लगबख कैरी मनाटी का, क्या सारे लोग excited नहीं होंगे, क्या एक आठवी क्लास का चीज़ें स्टार्ट नहीं कर सकते हैं, पर एक ध्यान रखना फिर आपको चीज़े sacrifice करनी होती है, आजे नागर के case में 12 में उनके कम number आये थे, जितना मेरे को याद है, याई, शायद I'm not sure, बट fail हो गया था वो, पर I guess उसे आज fail होने का गम भी नहीं है, तो उतना हमें ध इसा रास्ता बन सकता है कि यार मैं 35 साल की उमर तक, मैं अभी 20 का हूँ, मैं अगले 15 साल में 35 करोड कमा लूँ, आपको पता है इसा कोई रास्ता, आपको पता है इसा कोई रास्ता, नहीं पता ना, तो इसका solution अगले एक घंटे में नहीं मिलेगा, अगले दो घंटे में भ करूंगा खोल खोल के जितना मेरे को explain करना होगा एक नॉर्मल सेमिनार यार मैं offline लेता हूं साड़े कि हमें पता होने चीए पर नहीं हम नहीं करेंगे एक चोटा सा एक्जामपल ले हमारे यहां पर अंदर यार इंडियन एजूकेशन सिस्टम आप देखो आप सभी सब स्कूल में एटली स्कूल में सब पढ़ाते तो हैं आप जब कॉलेज में जाते हो आप क्या मैं बोल सकता ह कॉलेज में प्राइवेट सेक्टर में आप 25-25 लाख रुपे तक फीस देते हैं इंजिनेरिंग के अंदर और अगर अगर मेडिकल की बात करें तो यार यह नंबर और वी उपर चले जाते हैं अगर आप प्राइवेट के अंदर हो मैंने का येस हम 25 लाख अपने चार साल की कॉलेज में लगा देंगो और इंजिनेरिंग में तो यार पढ़ाई भी नहीं होती तो गलत बात तो नहीं कर रहा है अगर कोई फर्स सेकंड येर का बच्चा है तो वजड़ा बता दो ओनलाइन में तुम्हारी कितनी पढ़ाई हो रही है आप सारी चीज़े इंटरनेट स में रहो आईस वाईस बनो ये क्या अकफाल तु कामों में तुम पढ़ गए हो राइट ऐसा ही होता है ना पढ़ाई के नाम पे घर से कितने ही पैसे मांग लो दे देंगे पर वहीं पे कुछ साइट की चीज़ बोलो कि बेटा वह एक्सेप्शन था उसका हो गया तुम मेर बेटे हो मैंने तुमें पिछले 15 साल से देखा है मैं तुमारी अउकात जानता हूं तुम कितना काम करोगे कितने आलसी हो मैं तुमारा पूरा चट यह आपको हमेशा सुसाइटी में मिलेगा यह मिलेगा यह मेरी ममी मुझा आज बोलती है तुम तो मतलब यह बोलना बंद डिसकस कर लेता हो हम क्या क्या चीज़े डिसकस करेंगे हम इंडेप्थ में जाएंगे रियल स्टेट के उपर हम इंडेप्थ में जाएंगे और किस चीज़ के उपर मैंने का स्टॉक के उपर जाएंगे स्टॉक मार्केट क्या होता है हम इंडेप्थ में जाएंगे फाइन आपके पास अगर कोई दुकान है, कोई प्रॉपर्टी है, कोई प्लॉट है, उसको बोलते थे ना, एसेट्स, आज के दिन एसेट्स आपकी soft हो गई है, soft in the sense, क्या आपने देखा है, कुछ-कुछ एप हैं जो कि 700-700 करोड में अक्वायर हो रही है, ऐसी ऐसी आप जिनको 3 साल पहले कोई जानता नहीं था, कुछ-कुछ एप हैं जो कि 2000 करोड में अक्वायर हो रही है, यार 2000 करोड तो कोई रियल स्टेट की प्रॉपर्टी देई नहीं पाती, मतलब पता है कितना बड़ा लेना पड़ेगा, तो यह कौन से बंदे हैं, जो zero से start करते हैं और इतनी heavy, त उसके बाद में कुछ और चीज़े हैं, जैसे की, सबसे पहले तो यार मैं बात करूँगा, एक mindset के बारे में, mindset बहुत जादा important होता है, किसी भी चीज़ को acquire करने के लिए, entrepreneur में पहले चीज़ जो चीज़ जो चीज़ वो होती है, mindset, mindset का मतलब कि आप ये नहीं सोचते कि या आप बोलते हैं, मैं एक करोड का target ले सकता हूं क्या, आप बोलोगे भाईया, एक करोड पर मत, दिमाग ठीक जगा पर है आपका, मैं बोलूगा, ऐसे बंदे हैं, आज की दिन जो इस नंबर को break कर रहे हैं, ऐसे बंदे हैं, जो आज की दिन इस नंबर को break कर रहे हैं, क्या एक चीज़ आपको समझनी पड़ेगी मैं कोई प्रो बंदा नहीं हूं फिल आ रही है आप सभी लोगों से किसी से तीन साल बड़ा किसी से चार साल बड़ा किसी से पांस साल बड़ा हूं मेरे पास कुछ चीज़े हैं जो कि आपके साथ शेयर कर रहा हूंगा काफी इस होंगी जो कि हो सकता है तीन गंटे बाद ड्रॉफ लॉइंड बात करें आपको छोठा वाइव इच्में डिस्टर्व ना करें आक ममी के पास ना जाओ आप वीच में और कोई दिस्ट्राक्शन और कोई थॉट्ट आपके माइंड के पास ना हूँ दिनर स्किप कर दो यार उंतर और नहीं सोते तीन तीन दिन क्या हो जाएगा मैं भी तो तुमारे साथ बैठाओ मैं करूंगा क्या दिनर वो चीज चल ना हाँ मैंड्सेट के बारे में यार हम चीज़ें डिसकस कर रहे होंगे यह सबसे इंपोर्टेंट है हम इसके उपर ध्यान ही नहीं देते हैं इन फाक्ट मैं जब छोटा होता था मुझे लगता था यार यह ना बोलने वाली बात है किताबों में अच्छे लगती है ऑथर अपनी किताब छाप लेते हैं यह चीज़ लिखके मोटिवेशनल स्पीकर मोटिवेशनल स्पीकर बन जाते हैं और यह रियल लाइफ में इससे कुछ होता नहीं है बट फाक्ट यह है कि माइंडसेट इस वेरी इंपोर्टेंट सॉफ्ट एसेट्स के बाद सारे बाद आज हम बात करेंगे उसके बाद विल आफ टॉक अबाट रिलेशनशिप्स देख रहे हो कुछ है इस चीज़ के बारे में अपने आप कलर बदल आप त्रस्ट मी मैंने कदल कलर नहीं बदल आप याद भी नहीं कलर बदलना था विल स्टेंस दुद्ध के बारे में निश्काई जाता इंफाक्लेज्स में नहीं सिखाए जाता है अंपनी एडवाइस लेते हिससे बॉलिवोड से हम एडवाइस लेते ह actor अंपने सिंगल दोस्ते जिसे खुदी कोई ही आईडिया नहीं है आया नहीं हम देते टीवी सीरीज से जो कि या टोटली फ्रॉड है आप आपको पढ़ना पढ़ेगा इन चीजों के बारे में आप अपने लाइफ के सबसे important decisions ऐसे हवा में नहीं ले सकते हो जेके अगर कोई दसवी ग्यारवी बारवी क्लास का कोई बच्चा है यहाँ पर जिसके मन में अनंत प्यार है किसी के प्रति या फिर किसी का छोटा सा दिल टूटा है जनाब ये इस वीडियो को ज़रूर देखे मैं एक प्राक्टिकल अप्रोच दूँगा आपको लाइफ में इसके प्रति लाइफ ने यार बड़ी रूड है और जब हम रिलेशन्शिप पाएंगे उस बात पाएंगे सब प्यार महबबत की बात करते हैं पर यार जब मुझे बता हूँ अगर आपके घर में कोई बड़ा भाई बहन छोटी या बड़ी बहन रही हूँ जब अरेंज मारिज होती है जब से पहले क्या देखते हैं घर वाले जो आपका सबसे भला चाते हैं क्या मैं बोल सकता हूँ ऐसा पर अगले की पार्टी देखते हैं क्या हम दोनों पे काश्ट नहीं होता यार क्या कैसी कहा की बात लिया वो तो मत देखना उस पे तो लड़ जाना आप सबसे पहले दे कि इसमें किसी ने कहरा है, पचास अजार आपके हाथ में पकड़ाएंगे, फिर इस टेबलिटी, किसी को यार मैं यहां पर डिस्रिस्पेक्ट नहीं कर रहा हूं, मेरे पापा सरकारी आफिसर है, मेरे दस भाई हैं ठीक है, जो कि सरकारी आफिसर में घर में पहला में को किा है chair मुझे यह बताओ इस समाज में कभी आपके दिमाग में ऐसा थौट नहीं आता यायर यह बंदा कि आ हैं यह बंदा औड़ी में गूम रहा है यह बंदा या जब में घुम रहा है इसे French, देखी है गाड़ी रोज देखते हैं पर अंग यह वंदा ओडी में गूम रहा है यह वंदा यार वहां पर गूम रहा है इस वंदेनी फलाना बाइक ले रखी है कभी हमारे मन में नहीं आता कि यार अपन क्यों नहीं ले पाते आप अब अभी बच्पन में हो आपके इंदर जाते हो फ गया तो कोई नहा वगेरा पढ़ जाएगी ऐसा सोचते हो ना मैं एकदम आज अपने कॉलेज वाले बच्चे की लेवल पर गिरके सोच रहा हो तोमारे साथ आया ना सोचता है बच्चा हो कि यार कॉलेज जाओंगा सब रंग रंग की पैंटे पैंटे हैं वहाँ पर स्कूल में तो यूनिफार्म थी उदर जाके मैं खुलूंगा रात को घूमूंगा सड़कों के उपर और कॉलेज मैंने तो सुनाय यार यूट्यूब बगएरा प किसी नहा को गुमाते हैं सुचते हैं ना आदमी फिर आदमी थोड़ा बड़ा होता है वो सेकंट थर्ड येर में जाता है जब सेकंट थर्ड येर में जाता है तो वो सुचते यार बाइक तो ठीक है पर यार अगर एक गाड़ी हो जाए चाए चोटी गाड़ी हो ऑल्टो ह ले सकते हैं, यार ये मिल जाए मज़ा, SUV की यार अपनी ही एक बात है, फिर आप SUV ले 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 तो एक दिन, SUV लेने के बाद एक दिन आपको दिखता है, और साइड में तो BM खड़ी है, BMW खड़ी है, और इसमें तो और मज़ा आता होगा, पर अब क्या है या कि BMW और वाले डारे मैं recently अभी किसी से बात कर रहा था, जिसने Rolls-Royce ले थी, पता है आपको सबसे महेंगे गाड़ी है, लगबग, depending upon आप कौन सा मॉडल लेते हो, साथ एक करोड की आती है, मैंने कहा यार आपको किसले लेनी है, वो एक प्रापर्टी डीलरी था व्यक्ति, मैंने कहा यार और आपकी Fortuner खड़ी है, मतलब जादा भी नहीं तो 8-10 गाड़िया खड़िया है, और घर में चलाने वाले से 2 लोग है, वो और उसके बेटे, मैंने कहा यार आपने Rolls-Royce लेनी किसले मतलब, इतना पैसा क्यों हो खर्च कर रहे हो, है तो आपके पास, बोले यार मैं तो सोच रहा हूँ, एक क्यों सतरंगी Rolls-Royce होनी चीए, 7 rungs, 7 colored, मैंने का यार ये कौन सी वाइब है, ये मेर कोई जान नहीं है, बोले यार मेरा काम है रियल स्टेट का है, रियल स्टेट में हम ये तो दिखाते हैं नहीं कि मैं कहां का पढ़ा हूँ, मैं IIT का पढ़ा हूँ या मैं Harvard का पढ़ा हूँ, हम कोई भी dealer, कोई भी जब हमारी यार deal हो रही होती है, तो अगला व्यक्ति हमारे पास आता है, या हम उसके पास अपनी गाड़ी में जातने हैं, तो गाड़ी एक statement देती है, यार अगर जो व्यक्ति 57 करोड की गाड़ी खरीच सकता है, वो 50-70 कर तो वो एक तरह से हमरा statement होता है, अगले को हम कर रहे होते हैं, यार आपके सपने हैं, कभी भी confine नहीं होगी, आप गाड़ी ले लोगे, उसके बाद आपका मन करेगा, यार अपने पास एक private jet भी होना चीए, और करना भी चीए, yes or no, मैंने का तुम्हारे पास private jet होगा, से अकेला छोड़ दो, ये लोजी बैठ जाओ, और मैंने आपको बहुत सारा पैसा दे दिया, लोजी बहुत सारा पैसा दे दिया, आप किसके साथ celebrate करोगे, भया मुझे कमरे के बाहर भेज़ो, फिर बताता हूँ, आपको कमरे के बाहर भेज दिया, पर भारी दुनिया में आप जादा लोगों को नहीं जानते, आपके पास सारी लक्जरी है, आपने वही PlayStation खेल लिया, आपने घूम लिया, आपने सारी चीज़े करी, एक पॉइंट के बाद आप बोर हो जाते हो, आदमी कमाता अपनी family के लिए, yes or no, आपके मम्मी हो गए, आपके पापा हो गए, आपके बच्चे हो गए, आप उनके लिए कमारे होते हो, आया न, या फिर आपने कोई बहुत बड़ा एक cause ले लिया हो, ऐसे व्यक्ति भी तो है, जो शादिश होता नहीं हो और life में बहुत ज़्यादा फोड़ रहे हैं, आपने बहुत बड़ा reason ले लिया हो, कि यार मैं कर रहा था, जो कि 50-60 साल की ओबर वे हैं, काफी लोग इस देश को चला भी रहे हैं, बर सबके पास अपना बक्षद है, वैतों कि, हाँ या न, काफी उनने कुछ entrepreneur के नाम भी ले लिया है, बहुत बड़ी है, तो, आज आप 10 वी क्लास में हो, आज आप 11 वी क्लास में हो, आज आप 12 वी क्लास में हो, आप चालेज के फर्स्ट टियर में हो, जनाब, इस चीज़ पर हमने बात करी, क्या आप कुछ पैसा कमा रहे हो, 54 कमा रहे हो, 10 रुपे, 20 रुपे, 50 रुपे, 5000, 10 रुपे, जनाब, अगर नहीं कमा रहे हो, तो, हम भूल के भी relationship के बारे में नह सोचेंगे, अब यह मेरको वो मत सोचना कि भाईया, यार आप भी मम्मी पापा की तरह lecture मत दो, आपको नहीं पता, नहा से बात करने में मन करता है, मेरा दिल करता है, कि बात करता हो, बढ़िया, आप मम्मी से 200 रुपे मांगा करो, समोसे के, चाय पट्टी के, और उसको है important phase बरबाद कर दोगे, हाँ या न, क्या आपकी पास अभी आपने कोई उकात बनाई हैं भी, क्या हाँ कुछ पैसा कमाते हैं, student life में उकात नहीं होती है, या तो आप कोई NTSC वगरा क्लियर करते हो, आप कोई JEE क्लियर करते हो, तो आप IIT में जाते हो, तब थोड़ी थोड देख लिया कि नेहा मुझसे पट गई, कल को नेहा ने ओनलाइन मिली किसी और के साथ, तो आप insecure, same for gave goes for Rahul, नेहा सोचे कि यार मैं तो इतनी, हुई नहीं मेरे से सुन्दर तो पांच लड़किया ओर हैं, वाइजी ओनली टॉकिंग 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 ये बक्वास है य है या ना, मतलब ऐसे बड़िया बड़िया स्टेटिस लगते हैं, मैं अपने कॉंटाक्ट लिस्ट में, बच्चों के मेरे को दिखते रहते हैं, तुम चली गई तो यू मत समझना मैं, कमजोर पड़िद हैं, अबे हो, अठारा का हो जा, मतलब, क्या चल रहा है ये जिंद में कुछ कर रख है, मैं 21-22 साल का हूँ, मेरे बैंक बैलेंस में कुछ है, मैं अपने दम के ऊपर खड़ा हूँ, और तब तुमारे घरवाले भी नहीं रोकें, मम्मी से मलाना, कोई दिक्कत नहीं है, आया न, अलग लग होते हैं, जैसे कि for example, मैं अपने college का example लेता हूँ, अगर आपका admission top IITs के अंदर हुआ है, NITs के अंदर हुआ है, ट्रिपल IITs के अंदर हुआ है, ऐसे colleges के अंदर हुआ है, जहाँ पर on campus placement guaranteed होती है, yes or no, वहाँ पर आप afford कर सकते हो, क्यों क्योंकि आपको पता है, चार-पाच महीने placement के लिए पढ़ना है, जॉब तो मिली जा है, नहीं है, yes, तो ये एक आपको अपनी, एक तो हम हमेशा यार copy-paste करते हैं, आप हर जगा से सुनो, 25 जगा sources है, वहाँ से आप चीज़े सुनो, पर चलाओ अपनी, पीला रही है, मालू मैं आपको अपनी एक story बता हुआ, उसमें 50 चीज़े हो सकती है, हो सकता है, आपको सेम आप copy-paste नहीं कर सकते हैं, जो मैंने किया, शायद आपके लिए work ना करें, शायद आप बहुत अच्छा कर सकते हो मेरे से, तब क्या लगले हैं, मैंने का, कुछ-कुछ चीज़े समझ मारी हैं, कब से पहले हम mindset के बारे में कुछ चीज़े discuss करेंगे, और पहली चीज़ हैं कुछ ऐसी mistake, जो कि आपको अपनी early teenage या 20s के अंदर नहीं करनी है, जितने भी आर नए बच्चे आए हैं, इस सेमिनार में हम यह discuss करेंगे, कि आप शुरुवात के 15 साल में, 20-35 साल की उमर में, पांच मिलियन डॉलर की valuation तक कैसे पहुंच सकते हो, 35 करोड कैसे कमा सकते ह सबसे पहली बात यार आपको यह याद रखना है, जो व्यक्ति आपको negative vibe देता है, उसे आप अपने dictionary से हटाओ, अब अपना white page आप भाहर निकालो या जो भी आप copy वोपी निकाली, क्योंकि white page तो एक कम पढ़ेगा, एक list बनाते हैं, अपने life में वो list बना लो, वो individuals जो की आपको negative vibe देते हैं, आप जब बात करते हो, आपक अपकुल गंदे लगते हैं मेरे को, alt, control, delete, block, समझ रहे हैं मतलब उसका नाम लिखो यहां पर, कोई पड़ोस की अंटी है, जो कि तुम्हें बहुत की, अरे बेटा, क्या चल रहा है college में, सब कुछ समझ में आ रहा है, जॉब अब लग जाएगी, alt, control, delete, block, इसी समझ में आ हो गया, एक तो यार, friend एक ऐसी चीज हो गई ना, आजकल, बहुत, बहुत commonly use होने लग जैसे, भाईया use होता है, अरे भाईया इधर आओ, अरे दीदी इधर आओ, उस प्रकार से किसी को भी भाईया दीदी बना लेते हैं, वैसे friend use हो गया, friend एक ऐसा symbol है, आपको याद रख मैं समझ रहे हो, मतलब एक आदा दोस्त है, और ये fact है, इसका मतलब ये नहीं कि मैं बाकियों से बात नहीं करता हूँ, मेरा यार, friend की ये definition है, वो व्यक्ती, जो की आपके लिए अपनी limit exceed कर दे, समझ पा रहे हो, क्या आपके parents आपके limit succeed करेंगे, definitely करेंगे, तुम बिमार ह करेंगे, ये एक second में खून देंगे, अगर तुमारा same blood group है, मतलब आगे से गोली आएगी, तो सामने खुद खड़े हो जाएंगे, ये है ना तुमारे parents की, यार, हमारे बच्चे जिन्दा रह जाएं, वो होती है limit push करना, क्या ऐसा कोई friend है आपके पास, मुझे बताओ, अ आपके friends लगते हैं, अगर उन्हें same amount दिया जाए और बोले की, ओ हो, तुम्हें मार दो, अब मुझे बताओ, कितने लोग तुम्हें मार देंगे, 100 crore amount समझ पा रहे हो, बहुत heavy amount होता है, heavy amount होता है, अपने जिन्दगी के सारे shock पूरे कर सकता है वो, और कल को ये अपने आ लोग हैं, जो कि सब मार देंगे न, शायद एका, दो दुख्ये दोस्त होंगे, जो कि शायद आपको बचा रहे हों, बच्पन से कोई हूँ, आपके साथ बहुत बहुत हो, तो एक तो अपनी हम friend की definition ठीक करते हैं, कोई friend नहीं है, आप मौका दो, दबा लेंगे आपको, आ आप जब भी है न, कभी सोचे, यार ये बंदा friend है क्या, 100 करोड दो, इसको मारेगा क्या तुम्हे, मार देगा, क्या आगा friend, मेरा तो in fact यार ये मांगना है, आपके family का हमेशा एक structure होना चाहिए, और ये family structure अगर आप follow करते हो, तो आप successful हो, successful यार एक ऐसा terminology आ गया है, इस को लिख लेते हैं, इसकी definition क्या है आपके मन में, एक परने के उपर में चाहता हूँ कि आप successful लिखो, what do you mean by successful, कुछ बच्चे लिख देंगे 10 करोड, कुछ बच्चे लिख देंगे 50 करोड, 40 करोड, 30 करोड, कोई health लिख सकता है, कोई लिख सकता है, मेरे को यार अपना नाम बदाना है, कोई company लिख सकता है, सारी चीज़ें लिखो, at least लिखो, आज लिखना है हमें, देखो मत कि मैं क्या लिखूँगा, जो भी आपने लिखा है, all definitions are right, all definitions are right, पर जब भी हम successful की यार बात करते हैं, कोई ऐसा व्यक्ति हो सकता है, जिसके लिए healthy successful हो, कि यार मेरे six pack आ जाए, वो success है, किसी के लिए हो सकता है, कि यार मैं millionaire बन जाओं, वो success है, किसी के लिए हो सकता है, इज़त एक बच्चे ने लिखा है, satisfaction एक बच्चे ने लिखा है, मैं बता देता हूं तीन चीज, satisfaction वगेरा, ये सारे चीज़े हमें बॉलिवोड ने गलत सिखा दिये, ये सारे चीज़े हटा दो, हटा दो ये सारे चीज़े, गलत चीज़े सीख रखी है, satisfaction किस चीज़े मिलेगा, आप जब बाकी दोगों की service करते हो, हाँ या ना, आप society को जब कुछ give back करते हो, society को कुछ give back करने के लिए पहले आपके पास खुद होना चीज़े, एक जलता हुआ दिये से ही आप एक बुझे हुए दिये को जला सकते हो, ना, चीज समझ मारी, आपके पास पैसे हैं, आपके पास 100 रुपे हैं, अब आपकी मर्जी है यार, आप 20 र और फामिली में मैंने एक structure define कर रखा है, आपको सबसे ज़्यादा साल के लिए कौन जानता है, उस हिसाब से priority देना स्टार्ट कर दो, क्या मैं बोल सकता हो, आपकी मम्मी पापा जानती हैं, तो मैंने कहा, आपकी मम्मी पापा पैरेंट सबसे first priority पर आ गए, दूसरे नमबर तो friend इससे तो कमी जानते होंगे, तो तीसरे नमबर पे कोई एक आधा friend आएगा, वो भी वो जो कि हमारे पुराने criteria को fulfill करें कि यार, आपके लिए वो अपनी limit exceed कर रहा हो, limit exceed करना ये नहीं होता कि आपकी practical file लिख दी उसने, limit exceed करना ये नहीं होता कि कि किसी दिन मुमोज मे extra आपको pieces दे दिये, ये नहीं होता कि आपके साथ bank करने चला गया, वो तो कोई भी कर देगा, ना या ना, मज़े आरे हैं सब कर देगा, और fourth क्या होता है यार, मतलब अभी आपकी शादी की उमर नहीं होई, नहीं तो वो third level पर आ जाते हैं, वो होते हैं आपके की, जिन के शादी की दस साल होगे, तो फिर आपके लिए wife जादे important हो जाते हैं, अब आप उसके साथ जादा रहते हैं, ये structure maintain करना बहुत जरूरी है, और ये एक priority order मैंने बताया है, अभी भी आप अपने parents के against नहीं जाओगे, इस पूरे ब्रह्मान में, इस पूरे संसार में, आप अ में पापा को बहुत कोस्ता था, पर वो मेरा था छोटी क्लास में, ठाड़ फॉर्स में, मेरे पिटा ये बहुत होती थी, ऐसे यूँ बेलन उड़ते हुरते, कभी चपले उड़ती वी आ रही है, छोटी क्लास में इतना पिटा होना, और मैं तो बहुत शरीफ बच्चा थ मैं तो आज में में इसे पूछता हूं, यार मैं इतना शरीफ था, मुझे क्यों मारा, और मेरे पिटने के रीजन होते थे, थोड़ा टीवी कभी जादा देख लिया, ठीक है, मैं को आज भी याद है, बच्पन में मैंने एक रुप्या चुराया था, एक रुप्या, मैं से वो पफ वाले चिप्स आते थे, लोकल चिप्स, और मेरे जो दोलाई हुई थी, बेल्टों से, तो उस टाइम में एक बर मुझे याद है, थर्ड या फोर्थ क्लास में टीचर ने कहा था, अपने पेरेंट्स के उपर ऐसे लिखो, वो आपको क्यों पसंद है, और मुझे ट परकार से यार आप 10th में हो सकते हो, 11th में हो सकते हो, हो सकता है आपके पेरेंट्स की कुछ एक्सपेक्टेशन्स थी, यार ये बच्चा 95 लाएगा, ये बच्चा UPSC क्राक करेगा, पर शायद हम 80 प्रतीशती लाँ पारे हो, और जब उनकी वो माच नहीं होती न, क्योंकि वो अपने आपको ऐसा इंवेस्टर देखते है, अरे मैंने अपने बच्चे में इतना पैसा इन्वेस्ट किया, ये रिटर्न क्यों नहीं दे रहा मुझे, तो कभी-कभी वो डाठना स्टार्ट कर देंगी, कभी कुः-को 95 पर भी डाँटना स्टार्ट कर देंगी, तक हमे यार बहुत हाई बिलीव है energies के ओपर कि कुछ positive energies होते हैं, कुछ negative energies होते हैं और parents के अंदर से positive energy निकलती है, आपके प्रती, अगर आप अच्छे से रहते हो, अगर आप उन्हें दुख ही करते हो, तो उनके मन में से negative energy निकलती है, उरे घर में एक negative महौल होता है, यह फैक्ट है बगवान में मानों ना मानों वो एक अलग बात है पर एनर्जीज होती हैं यहां पर जबरजश्थी पता नहीं किसी बच्चे को पुश किया जा रहा है पर मेजॉरिटी 99% केसे में आपके माबाप आपके फर्स्ट होते हैं और वो आपकी 99.99 कह सकते हो कभी कभ को आप भी पेरिंट बन जाओगे हां या ना आपके अंदर भी कुछ गल्तिया होंगी और क्या आप अपने बच्चे का कभी बुरा चाओगे नहीं तो आपको वो फैक्ट हमेशा ध्यान में रखना है कभी कभी समझ में नहीं आता है तो दो कान दियें एक कान से सुनों के अंदर मैं बाइक लेली मैंने मतलो सेकेंड समेश्टर के अंदर घर में पड़ी थी बाइक ली क्या मैंने बापा को बोला पापा पापा बाइक दे दो मम्मी मना कर रही थी उसके बावजूद भी एक दिन पापा को मना के छुटके से मैं निकल गया मम्मी रोज मना करती थी बेटा बाइक मच चलाना स्कूल में, कॉलेज में बाइक मच चलाना, बेटा बाइक मच चलाना, और मैं रहे मम्मी रहन दो यार आपको, धोनी बाइक चलाता है यार, धोनी बाइक चलाता है, मेरे को तो चलाने दो, मैं धोनी का एक्जामपल लेता है, मैं बड़े आदमे सब्सक्राइब कर दो दो दिन बात पता चलता है रात को मेरा यार मैं कर नहीं पा रहा हूं मुझे पहला का छोड़ी सी ऐसी सूजने दो दिन बात घर पर पता ही चला तो फिर पापा ने एक बार का बेटा बाइक छोड़ दो मैंने बिना आर्गुमेंट के छोड़ दी ये चीज़ें आपको हमेंशा दियान रखनी पड़ेंगे मेरे लाइफ में कुछ डिसीजन्स थे और जब मुझे लगता था कि शायद पापा ने गलत लिए पता नहीं गलत क्लास से लॉन टैनिस खेल रहा हूं यार साथ साल दिन के पांच-पांच गंटे समझ रहो आप किसी चीज से कितना जुड़ जाते हो आप स्कूल से ज़्यादा टैनिस से जुड़े हुए हो पर टैन्थ क्लास में पापा ने का बेटा नहीं तुमें टैनिस खेलना या एड्मिशन मिल रहा था एक था आपका आज का एनस यूटी जो की पुराने समाने में एनसाइटी से जाना जाता था और एक था हिंदू अब मेरी यार आज तक की फेवरेट मुवी है रॉक स्टार एक है बॉलिवूड है पर बॉलिवूड में मेरे को अच्छी लगती है प एक साल फालतों में वेश्ट होगा वो एक साल बैठके मैं अपना त्यारी करूँगा पापने का ठीक है बेटा हिंदू नहीं आप नसाइटी जाओगे और मैं दुबरा दिमाखरा मैंने का यह पूछते क्यों जब मेरी माननी नहीं होती है पर मैं मतलब बहुत शरीफ गाय ही जले थे पर सही हो जाता है यार आप मैनत करते जातों किसी बीडाएक्शन से आप चीज़ए हो सकता है पता नी ही ह glare चैनुग क्लिक हो जाता है पता नहीं पर इस रास्ते भी आये तो बहुत बढ़िया लगा कि आया ना तो आपको कभी-कभी अपनी जर्णी पर ट्रस्ट करना होता है कि यार हम मेभी आप जाए भगवान में भरोसा करो ना करो पर आपको अपने आपको बिलीव दिलाना है कि अगर कोई अपॉर्चुनिटी मुझे नहीं मिलती है मतलब देर बेटर अपॉर्चुनिटी वेटिंग फॉर मी जश्ट हाव टो वी ओर्निस्ट विद यॉर्सेल्फ कि यार मैं काम करता रहो हूँ कि हमने पहली चीज जो थी वह यार यहां पर मैंने आपको यह दिखाई नेगेटिव वाले आपने सारे लोग रख लिए कुछ लोग होंगे जो कि आपको पॉजिटिव वाइब देते हैं किसी ने नेगेटिव वाइब में पैरेंट्स को तो नहीं डाल दिया ना कुछ नि को कभी नहीं हो सकते आप एंडियान है वेस्टन वरने की जुरत नहीं है यहां पर एक चीज हमारे में बहुत अच्छी और उस चीज को मैंटेन करके रखेंगे और कभी-कभी क्या होता है आपको बोलते हैं मेरे यहां पर ऐसे अंडिवेज्वेज्वेज्वेल्स हैं जिन है आउन्-धडी प्थे और अपने पर एणी अअवर में धॉस्ट को मैं खकी अचयओ वार्य और किया है आप मैंध्र drin गी वहां बोलते हैं दोखनाए जिकुकत है अद्य प्रिचलिवेजवेज्वत नहीं इक दिल्ट का he नहीं शायद हांग हो गया मेरे साइट से कमेंट सेक्शन तो बस अब एक अंदाजा लगा रहा हूं कुछ कुछ हा रहा होगा येस जब हम अपने पैरेंट्स को यार ऐसे फोर्स नहीं करते तो एक पॉइंट के बाद चीज़े ठीक नहीं होती बाकि यहां पे भी उनको आपका भलाई चाह रहे होते हैं हमारे यहां पर रिस्पेक्ट उसकी ज़्यादा है पावर आपके पास ज़्यादा होती है अपने लाइफ के तीन-चार साल और पढ़ना चाहते हूं तो वह एक एक चीज है जो की में दिमाग में है थोड़ी आई आपको अगर पसंद नहीं आते हैं तो अपने कांद से निकाल दो पॉजिटिव वाई वाले यार जितनी भी लोग हैं उन्हें आप अपने पास रखो यह चीज क्लियर है ग्रेट दूसरी चीज की उपर आते ह अब आप सारी स्टूडेंट हो तो हम स्टडी एंवायमेंट में यूं बोलते हैं यार कि हमेशा ना टेबल कुरसी के ऊपर बैठके पड़ो कभी बैठके ऊपर मत बैठो और मैंने यार ऐसी रैंडमली अपने यहां पर अपनी कख्षा टीम पर सबसे पूचा सारे यहां प श्का श्कांद मेंट से कितने लोग हैं जो लेट Audrey अंपर सकती अ उन में से कोई बेडके न हब बड़ता था बड़ी अजीब से सीचीज नहीं लग रही है को लेटके निफड़ता था है ऑख मैं अपने कशह ऐसा था हर् Luigi यहीज। मैंने का यह चीज मेरे समझने और यह सिमिलर्ली एना जब आप अपने कॉलेज में होते हो आप अपने अर्ली ट्वेंटी में वो एक एम्वायमेंट चीए एन्वायमेंट यह चीए कि आपके पांच लोग जिन से आप मिल रहे हो वह हाई-ली-इंफुलेंशल होने चीए है थ आप अपने college के first year में हो, तो आपके लिए highly influential वंदा वो हो सकता है, जो कि fourth year में बैठा हो और उसने बहुत अच्छा placement crack कर रहा है, अरे हाँ या ना, क्या मैं बोल सकता हूं, बजाए आप first year के लोगों के साथ घुमो, मस्ती एकरो सारी चीज़े जरूरी है, पर fourth year का वो व्यक आपको मिल जाएंगे, कभी-कभी है नहीं, आपको free value addition भी करना पड़ेगा, मुझे आज भी याद है, I guess first year में था, या first year का end था शायद, उस दौरान मैं एक शादी में गया था, शादी में मुझे कोई एक व्यक्ति मिले, जो कि मेरे पापा नहीं मुझे मिलवाया था, कि यह रहा मेरा बेटा, तो उन्होंने रैंडबली पूश लिए बेटा क्या करता है, मैंने का मैं तो social media पे यह कुछ कुछ कर रहा हूँ, और engineering कर रहा हूँ, तो तो मेरा handle कर लेगा, Facebook, Twitter वगएरा, मैं का, इसमें handle करने में होता क्या, account बनाना होता, post करना होता, मैंने का, बाद तक मैं उनका account handle करता था, सारे post करता था, उनके बीच मीच में election campaign भी आते थी, तो मैं वहाँ पे बैट बैट के वही Facebook पे आड लगा रहा हूँ, सारे फालतु काम किये हैं मैंने, और मैंने आज तक उस चीज के लिए कोई पैसे नहीं मांगी उनसे, उनका अमन कर दे म पर आज की दिन ये है कि यार, वो कभी भी इंडिया आते हैं, उनके साथ बैठता हूँ, और जब बैठता हूँ, तो मैं देख रहा होता हूँ, कि यार, उनके आगे पीछे IS घुम रहे हैं, उनके आगे पीछे बड़े-बड़े company के बंदे घुम रहे हैं, और आप इतने high inflation बंदे के साथ जब बैठते हो, तो आपको पता चलता है, यार, ये एक अलग ही, लेवल पे जी रहे है, ये एक अलग ही, सौरी यार, आएगे, पता नहीं कैसे D&D, ये कॉल बज़ गया, मैं को airplane mode और डालने है, तो wifi, whatsapp कॉल कर रहा है कोई, चेक है, तो मैंने का, वहाँ स मुझे एक यार, आपको एक अलग perspective मिलता है, मैं ऐसे ऐसे individuals की साथ, यार, मिलता हूँ, जो की ऐसा बोलते हैं, अमन, तुम यार, इतना कर सकते हो, अमन, मैं इतना करता हूँ आज कल, अमन, मैं life में तब retire हो जाऊँगा, जब 1000-2000 करोड कमाल हूँगा, सोचो, जब तुमार विजन यहां पर होता है, तुम अगले आदमी से बोलते हो, अरे यार, थोड़े देर और बैठके बाते करते हैं, ठेके है, और उसके बाद अगला आदमी यहूँ और बोले, यार, मैं ये चीज 35 साल की उमर में कर लोगा, तो फिर तुम बोलते हो, चलो यार, थोड़े दे लोगों के साथ कॉंटाक्ट में हो, चाहिए उनके लिए आपको काफी बार यार, आप ये कर सकते हो, आप यूं सोचो, आप एक सेलिबरेटी हो, या जो भी एक हाईली इंफ्रेंशल बन दे हो, ताप लाइफ में बहुत बिजी होगे ना, काफी काफी बार यार, मैं भी कि की हेल्प करना चाहता हूँ, पर नहीं कर पाता, क्योंकि टाइम नहीं होता, इमेल का रिपलाइ कर पाएं, ये कर पाएं, पर माल लो, मुझे एक ऐसा बच्चा मिलता है, जो की कहता है कि भाया, मैं आपके सारे इमेल देख लोगा, आज के दिन हमारे पास खुद की टीम है जो की इमेल देख लेती है, पर माल लो, मेरे पास कोई नहीं है, वो कहता है, मैं आपके सारे इमेल देखूंगा, जो इंपोर्टेंट होंगे, वो आपको शॉर्ट लिस्ट करके देदूगा, और वो विक्ति मेरे लिए 4-5 महीने काम करता है, और 5 महीने बाद हो मुझसे ए अरे हाँ या ना, ऐसी एक लड़की थी, मैं एक बर सेमिनार गिलेने गया था, उसने का था, मैं आपका इमेल करना जाती हूँ, मैंने का कर लो यार, ठीक है, टाइम पास है, ये भी एक महीने करेगी और ठक जाएगी, उस लड़की ने ज्यादा भी नहीं तो आएकि 6-7 मह मेने बाद मैंने डिसाइड गया था, अपने कक्षा कि प्रॉपर एक टीम बनाते हैं, मैंने सबसे पहले उसे हायर किया, कि यार, इस लड़की को ले क्या हो, फुल टाइम, अब लगब पांच महीने हो गया है, वो हमारे साथ ही जोड़े हुई है, क्योंकि मेरे दिमाग मे ये है, गिव, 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 टेक, आप किसी भी व्यक्ति से मिलते हो, कभी आपने देखा है, कुछ लोग आएंगे सीधा काम बोलेंगे पहले, यार, ये कर देगा, और इतने इरिटेटिंग लगते हैं ना, ऐसे लोग, कभी दोस्त देखें, यार, ये देदेगा, मतलब आपको पहले वैल्यो अडिशन करनी पड़ेगी, उसके बाद लोग आपको सुन रहे होंगे, आया ना, वैल्यो अडिशन से कभी नहीं बोलना, जितने भी आप मिल्योनेर्स जानते हो, सब वैल्यो अडिशन में ओंदा बंदे हैं, जितना आप सेल्फिश रहोगे यार, आ अपने लिए कमा पाऊगे, आपकी वैल्यो कब बनेगी, मालो आप लाइफ में पांच रुपे कमाते हो, आपकी वकात पांच रुपे की है, मतलब आप सायद पांच रुपे का प्रोड़क्ट ये सर्विस दे रहे होगे, जीडीपी पता है सबको, जीडीपी क्या होता है, डेफिनेशन एकोनामिक्स वाले बच्चे बताओ, कि पूरा देश की टोटल जो प्रोड़क्टिविटी एंड सर्विसेज हैं, उसकी मैं वैल्यूवेशन निकालूं, उसको जीडीपी बोलते हैं न, एक तरह से देश की वकात हो गई न, वो, आया न, तो आपकी वकात क्य है, बेसिकली आपने जो प्रोड़क्ट बनाया या आपने जो सर्विस डिलीवर करी, उसकी वैल्यू क्या है, आप अगर खुद के लिए सिर्फ काम करोगे, आप पांच रुपे कमाऊगे, पर मान लो, आप ऐसा काम कर रहे हो, जहां पर आप हजारों लोगों की लाइफ मे वैल्यू अडिशन कर रहे हो, आप सो लोगों की लाइफ में वैल्यू अडिशन कर रहे हो, क्या मैं बोल सकता हूँ, आपकी वैल्यू बढ़ेगी ही बढ़ेगी, पॉसिबल ही नहीं है कि आपकी ना बढ़े, यह बहुत एक इंपोर्टन चीज मैंने बताई है, और मैं इस एक साल पहले कुछ वैल्यू अडिशन किया होगा, इसलिए आज शायद मैं आप सभी लोगों को बुला पाया हूँ, तो वैल्यू अडिशन ज्यान बांटने से बढ़ता है, माब आपने बच्पन में बोला होगा, वैल्यू अडिशन करोगे, तो आप कभी भी डिक्रीज नहीं होगे यार, आप अपने नॉलेज शेर करोगे, आपका एक नेटवर्क बढ़ता है, हमेशा यार यह चीज वैल्यू अडिशन में कम नहीं होना, ठीक है, यह चीज हमेशा ध्यान रखनी है, यह सारी चीज़े अड़ अड़ अप होती जाएंगे, आप लिखो, नोट क यार, पहले तो यह था कि रौ ही बनवा लेते हैं, क्यों किसी ठेकेदार वगएरा को कॉल करें, वरना वो जादा महेंगा लेंगे, मैंने कॉल किया, मैंने किसी को बुलाया, तुम मानोगे नहीं, आप कारपेंटर को कैसे विजुलाइज करते हो, मैं तो ऐसे विजुलाइ वो वेक्ति उत्रा, उसके साथ एक और वेक्ति उत्रा, मैजर्मेंट न आपने वाला, वो आय ऊपर, उसने कुचन देखी पुरी, उसने का शाइज-पैदस की किचन का साइज अच्छा है, हम अच्छे से बर्ज कर सकती है, और इसके अंदर हम यह यह चीज़े कर सकते, मैं जो आपके 2D डिजाइन नहीं होते, in fact, 3D डिजाइन भी ऐसे करके भेजा, मुझे दिख रहा था मेरी किचन में क्या-क्या होगा, अलग-अलग color combinations के साथ की white और gray कैसे लग रहा है उसने, बना-बना के मेरे को भेजे, और अभी तक उसने एक चवणनी भी नहीं मांगी है मुझसे, फिर मैं satisfied हुआ कि यार, अच्छा, ये तो वड़िया किचन लग रही है, उसने का, अरे यार, आप ऐसा करो, आप refrigerator यहां पर मतलगाओ, आप यहां पर लगाओ, और in fact, ये मतलगाओ, आप ये करो, अच्छा, आजकल ये भी चल रहाए, आप ये जरूर और लगाओ, अच्छा, यार, आप soft touch closing जरूर रखो, मैंने का, और अभी तक उसने एक चवणनी नहीं लिया, और उसने मेरे पर काफी घंटे इन्वेस्ट कर दिये, ग्रेट, उसके बाद मैंने का, यार, अच्छा, मेरे को ये वाला मॉडल पसंद आ गया, तो उसके बाद उसने मुझे इन्वेस्ट काफी महंगा था, पर मेरा यार काफी मन था कि, अगर मैं एक नॉर्मल बंदा होता, जिसे सिर्फ किचन बनानी होती, मैं उससे बनवा ले पर मैं सारे काम खुदी कर रहा था, सारे के सारे, मैं को सस्ते में वनवाने थी वो पूरी, फिर बाद में खेर मैंने अपने अलग कार्पेंटर से बनवाई थी, एक अब नई किचन बन रही है, वो आपकी टोटल उसी ओर्डर से बन रही होगे, किसी ठेकेतार को हम दे रह जाओंगा, और आटो के आने जाने का खर्चा आप दोगे, वो पहले आपको प्राइसिंग बताएगा, क्या तुम देख रहे हो, एक विक्ति कैसे वैल्य अडिशन कर रहे है, क्योंकि जब आप यार वो एक दो घंटे लगा के, या फिर दो तीन मॉडल, यह तीन चार इन टुड़ेज वर्ड, और वे गटिंग दिस, ग्रेट, नेक्स्ट चीज के ऊपर हम थोड़ा चलते हैं, अब आप में से यार काफी बच्चे डाउट पूछते हैं, भाईया मैं रियल स्टेट में कैसे जा सकता हूं, स्टॉक मार्केट का क्या रोल है, आमेजान वगेरा पर यह जो अफिलेट मार्केटिंग होती है, इसका क्या रोल है, आपका ड्रॉप शिपिंग होता है, यह क्या होता है, भाईया इन्फुलेंसर मार्केटिंग होती है, इसका क्या रोल है, यह स्वार नो, ग्रीट, भाईया डिजिटल मार्केटिंग होती है, यह क्या है, एन इफ्लेंसर मार्केटिंग के उपर आप कितनी देर बात करा सकते हैं मुझे लगबख पांस साल हो गए इस डोमेन में और दो कुछ जादा मार्केटिंग किये नहीं है पर मेरे पास ओफर्स आते हैं तो इसके बारे में हम लगबख 20-25 मिनट बात कर सकते हैं दिजिटल मार्केटिंग के बारे में आपके साथ में 20-25 मिनट बात कर रहा हूंगा और इनके अंदर में सीधी सीधी आपको कहानी बता दूँगा कि यार यह चीजें हैं क्या इसके अंदर यार मैं आपको यह नहीं बताऊंगा जाओ रियल स्टेट में जाओ और पैसे कमालो ट्रस्ट मी यह मेरा एंड गोल नहीं होगा पर एंड चीज तो मैं पांच घंटे बाद ही बताऊंगा और इस प्रकार से बताएंगे कि यार वो बिखरी बिखरी होंगी ऐस तो शुरुबात करते हैं सबसे पहले एक तो यह मेरे को यह बताओ कि सिर्फ रियल स्टेट से पैसा कमाएं या फिर सबसे थोड़ा-थोड़ा कमा सकते हैं मैं कहूं अगर आज की दिन मेरी सारी की सारी funnel है तो मेरे पास तो ये सारी funnel है आपको सारी funnel रखनी पड़ेंगी तो भाईया क्या मैं सब पर पारलल काम स्टार्ट कर दू मैंने का बिलकुल भी नहीं तो अब स्टार्ट होते हैं कि आप अपनी multiple sources of income कैसे बनाते हो multiple sources of income कैसे बनाते हो और ये यार आप गांट बान दो अगर आपको life में उपर अमीर बनना है आपको multiple sources of income रखने पड़ेंगी ये चीज मेरे को 12th class में पता चली थी एक बार एक incident हुआ था मैं एक cafe में गया था मैं टेंट लगाता हूँ मैं luxury गाड़ियां शादी में देता हूँ जो out of state आपकी गाड़ी जाती है टैक्सी वाली में वो काम करवाता हूँ मैं अपने ये जो इनमें बाउंसर वगएरा भेजता हूँ ये जो club अगेरा होते हैं इसके अंदर ये वाला काम भी है ऐसे करकर आके उसने मेरा rent का है यहां से rent आता है ये सारी चीज़े बता बता के उसने मुझे कुछ 13-15 काम बताए थी और मैंने का बाई साब ये बंदा 13 काम करता है मैं लाइफ में एक जॉब के बीचे भाग रहा हूँ ये बंदा तेरा काम कैसे कर रहा है उसने का आपके पास आज के दिन multiple sources of income जरूरी है हर जगा से कुछ-कुछ आता रहता है इसमें से काफी चीज़ें passive हैं काफी जगा मैं रोज काम कर रहा होता हूँ तो मैंने का यार यह तो मस्ट चीज़ है और आज के दिन अच्छी बात पता है क्या है इन में से काफी आप देख रहे हो ऑनलाइन है आमजान हो गया ड्रॉप शिपिंग हो गया इंफ्लेंसर मार्केटिंग डिजिटल मार्केटिंग और इमने काफी तो मैंने डाली यह नहीं आप वगयरा से आप पैसे कमा सकते हो सारी चीज़ें हम डिस्क्स करेंगे अब मल्टिपल सूर्सेज ओफ इंकम कैसे बनाएं अच्छा आपने ये कहावत भी सुनी होगी ना एक बार में एक काम करो मल्टिपल नाव में अगर आप पैसे अपने पैर रखो के तो पैर फट जाएंगे क्योंकि दो टांगे दो नाव में रखो के पैर फट जाएंगे सही है दोनों बाते सही है हो तक या आप शुरुवात के जो आपके तीन से चार साल है आप एक चीज़ पर फोकस करते हो या एक से जाद एक के साथ साथ में आप एक साइड हसल रख सकते हो माक्स तो माक्स इससे जाद आप नहीं जाते इस एक चीज़ के उपर यह आप फोकस करोगे जैसे कि फॉर एक्जामपल ले ले यह यार मेरा थम रूल है इसे भी फिल्ड में आपको मास्टर बनना है तीन साल तो लगाने पड़ेंगे आपको इंजिनियर बनना है दो साल आप जैई में लगाते हो और एक साल फिर आप कॉले में जॉब के लिए लगा देते हो हाँ या ना तीन साल की महनत यूप सी हुआ तो वहां पे भी आप तीन से चार साल बैठके कोई भी सबसे पहले आप अपना एक में सोर्स ऑफ इंकम बना होगे तीन से चार साल में वह दीरे-दीरे फनल स्ट्रॉंग होगी चाहे माल लो आपने कहीं पर जॉब ली आज इंजिनियर भही है यह इसमें मैं जॉब क्या लोंगा जब मैं यह सेमिनार देख रहा हूं जो आपने capital earn करी है वह आप दुबारा reinvest करते हो और आपनी छोटी-छोटी funnels और बनाते हो चीज समझ मारी है छोटी-छोटी funnels और बनाते हो और ऐसा एक point आता है जब लगबग 5-6 साल बाद आप देखते हो अरे यार मेरी तो 3-4 funnel बनी हुई है यह चीज समझ मारी है मेरी जादा कुछ फरक नहीं पड़ रहा होता आगे चले मेरा comment section फिर से freeze हो गया है ग्रेट तो मुझे नहीं पता class चल रही है नहीं चल रही मुझे कुछ भी नहीं दिख रही है मुझे मुझे screen दिख रही है पर मुझे आपका कोई reaction नहीं दिख रहा है ना मुझे हाथ बात कु पार्लल खुद के देख सकते हैं में दिख रहा हूं है इस पदा चले कि शर्वर डाउन हो क्या है कि शर्वर डाउन तो नहीं कराना चीह हम एतनी जल्दी कि अ अ अ अ अ अ ट्रश्वर हो उैंуса हम लिए मरे दिख रहा हूं है कि एक सेकंदि या 2-4 मिनट्राह से नहींज दिख रहा है तो वैल एंड को घंगे कुर्जा नहीं लग्रट यह वह दिख रहा है acquired मैं इतने में पीम कोई भी कर दिता हूं आपने कोई निया है झाल झाल बच्चे टेलेग्राम पर भेज रहे हैं, all code. invite code is Aman Jai. देखा, मैं कह रहा था, invite code पूछते हैं, में को बच्चे कह रहे थे, नहीं पूछते हैं. अरे, मेरी क्लास क्यों नहीं? invite code में डाल, AMA and GW. दिख रहा हूं मैं? अब बस इसको चलते रहने दे. मैंने यह टिक मारा, यह चल दिखा? ओ प्रभू, सॉरी. अज भी चेक. तो. सॉरी यार, आप लोगों को वेटिंग में रखा इतनी दे. तो इस प्रकार से हम multiple sources of income बना सकते हैं. मैं कमेंट्स नहीं दिख रहे, पर हमारी class चलती है, यह बस दिखने रहना कहीं class रुखना रहे हैं. तो यह हमने बात करी, कुछ multiple sources of income. सारे बनाने जरूरी हैं, पर शुरुवात में सबसे पहले हम एक funnel के उपर काम कर रहे होते हैं. अब किसके उपर से यार सबसे पहले बताओ, हम start करें. Should we start with real state? Real state के कुछ basics हैं, जो मैंने को पहले आपको discuss करने हैं. यार मैं यह नहीं बता रहा हूँगा, आप में से यार काफी बच्चे होंगे जो सोचेंगे वही मेरे को real state में जाना ही नहीं पर जनाब आज के दिन आपका aware होना बहुत जरूरी है. आज का दिन एक ऐसा जमाना है कि आप opportunity grab करते हूँ, वह आदमे लखी होता है, और opportunity grab करने के लिए आपको पहले aware होना चाहिए, आपको वह व्यक्ति नहीं होना चाहिए, जिसी यह नहीं पता कि ओके जनाब real state कैसे work करता है, stock का मतलब तो मुझे पता ही नहीं है, अच्छा वही online marketing क्या होती है, Amazon क्या होता है, affiliates क्या होते हैं, ये सारे domains की कुछ knowledge ही नहीं है, तो आप चीजें फिर link नहीं कर सकते हैं, आप यू नहीं सोच सकते हैं कि मैं 4-5 साल बाद क्या कर रहा हूँगा, किस प्रकार से मैं किस direction से revenue ला सकता हूँ, जब हमें multiple sources में जाना है कलको तो आज के दिन कुछ idea तो हो, फिर बाद में जाके आप कलको चाहिए खोते रहना घर में, सब के बार में मैं ब्रीफ आइडिंग दे दूँगा, start करते हैं real state की साथ, मैंने का, okay, when we are talking about real state, क्या समझती है हम इससे, क्या समझती हम इससे, मैंने का, यार, देखू, माल लो, कहानी सुनाता हूं, मेरी एक दोस्त है, चीक है, तो उसने का, यार, मेरे पास लगबग एक करोड की saving है, और मैं उससे एक apartment लेना चाहता हूं, मैंने का, ठीक है, तो हमारे यहाँ पर apartment होगे, cost का once, यार, उसने का, यार, मैं लून नहीं लूँ, या, या, सेम अमांट मैं लगा दूँ, या, rent पर ही रहती रहूं, मेरे समझ में नहीं आना, मैंने का, ओके, वारी property का एक करोड है, मैंने का, rent कितना दे देती है, तो उन्होंने का, या, rent जो है, वो लगबग, लगबग, उसका आ जाता है, 20,000 रुपे पर मन्त, मैंने का, 20,000 आ जाता है, अच्छा जो मेरा cost upon earning ratio है, इसको आप जब करोगे, कितना निकल के आ रहा है, जड़ा चेक करना, यह आपका somewhere आएगा, 1CR divided by 2.4 lakhs, which is nothing but 42 बटा 1, 42 बटा 1 का मतलब क्या मैं यह समझ सकता हूं, कि जब आपने 41, 42 रुपीज इन्वेस्ट किये, वो 42 रुपीज ने एक साल में आपको ए एक एक्ष्टा रुपीया कमा के दिया, क्या मैं यह समझ पार हूं, 42 रुपीज ने एक साल में आपको एक रुपीया कमा के दिया, मैंने का, वेल इंगोड, इससे अच्छा तो बैंक में नहीं रखनू, भई यह बैंक में क्या होता है, मैंने का, बैंक में अगर आप 100 रु लेते हैं मैंने का वो 6 रुपेज आपकी वहां पर बैंक से अर्निंग होती है तो अगर आप इसको देखो कि यह रेश्यो लगबग आपका सम्वेर अराउंड आ रहा है 16 बटावन 16 बटावन का मतलब क्या है कि आपके पास 16 रुपे हैं तो वो 16 रुपे आपको एक कमा के दे रहे हैं इसका मतलब मैं बिलकुल भी नहीं बोलना चाहरा है कि रियल स्टेट खराब है आपको ऐसी ऐसी प्रॉपर्टी भी मिल जाएंगी जो 20,000 से जादा रेंट देती हैं मैं ज अधर लोकेशन इस वेरी इंपर्टन और उससे भी इंपर्टन आज के दिन ये है मुझे मुझे एक ऐसी मुर्गी चीए जो की सोने का अण्दा दे सके बीच बीच में यार मैं लेफ्ट राइट जम्प करूँगा मैं चाहता हूँ आप एक फ्लोचार्ट बनाओ सबसे पह मेरे पास 35 करोड हैं, तो मैं financially free हूँ, मेरे को ये नहीं सोचना पड़ेगा, कि यार मैं अगली 54 कैसे कमाओ, मैं ये नहीं कह रहा, 35 साल के उमर में retire हो जाओ, मैं कह रहा हूँ कि आपको सोचना नहीं पड़ेगा पैसे के बारे में, आप चाहो तो उसको आपको सेव करना है, 40 to 50 परसेंट आपको सेव करना है, और इसके पीछे यार एक रीजन है, ये बहुत मुश्किल आपको लग रहा होगा, मैं 50 परसेंट आपना खर्चा निकाल लूँगा, 50 परसेंट बचा लूँगा, ऐसा नहीं है, माल लो आजके दिन, एक व्यक्ति, एक करोड कमाता है, बया करोड से कम में बात नहीं करोगेगा, और गलती से अगर वो व्यक्ति GST वगरा लिलेटेग बिजनस में है, तो प्लस 18% ताक्स और लगेगा, क्या मैं बोल सकता हूँ, इस व्यक्ति पे 48% टाक्स लगा है मजाक से अट के बात हो रही है 48% टाक्स वैसे काफी सेनरियोज में अगर आपका नॉर्मल है तो आप 30% पे भी हो जाते हो तो मैंने का यार एक आवरिज लेने के लिए हर टाइप का क्या मैं इसको 40% लिख दू ब्राकेट 30% का है पर यार जिएस्टी वेस्टी सेमला के 40 लिख दू लगभग 40 लाख आपने टाक्स में दे दिया अब मुझे बताओ एक करोड का 50% कितना होता है 50% आपको बचाना है मैंने का 50 लाख तो 50 लाख आपने सेव कर लिया अब आप मुझे ये बताओ आपके बैंक में कितना पड़ा है आपकी खर्चे के लिए मैंने का आप सिर्फ 10 लाख में आपको अपना पूरे साल का खर्चा निकालने है अगर 10 लाख में आपको पूरे साल का खर्चा निकालने है मुझे बताओ क्या आप गाड़ी अफॉर्ड कर सकते हो मैंने का नहीं आप गाड़ी अफॉर्ड नहीं कर सकते क्या आप शोवफ के लिए महेंगी गाड़ी अफॉर्ड कर सकते हो मैंने का आप नहीं कर सकते क्या आपको आईफोन और वड़ाफोड करना चाहिए मैंने का अगर 10 लाक में एड़िश्ट कर सकते हो वेलेंड गुड वरना मत करो पर यह चीज यार हमें नहीं समझ में आती हैं हम गया करेंगे हम तो भाई खर्च करेंगे हमें आपने ऐसे ऐसे इंडिविजुल देखें च चाहिए तीन लाक के करीब आपका टैक साता है और आप चाहो तो इसको भी कम कर सकते हो कुछ प्रैक्टिसेस का इस्तेमाल करके हमारे पास कितना बच गया राउंड फिगर 16 लाक ले लेते हैं 16 लाक के करीब मेरे पास बच गया। 20 लाक का आधा क्या होता है क्या मैं बोल सक बिजली का बिल भी देखना है और गलती से अगर आपके कोई एकाद expenditure हैं वो भी देखने हैं, क्या चीज समझ में आ गई मुझे, आपको at least 50% अपना बचाना है, इस 50% का क्या करेंगे वो अभी मैं थोड़ी दिर में बताऊंगा, अब यार काफी आपने individual अपनी society में ऐसे भ अब नहीं किया, अब दिखरें कमेंट्स तो बस मुझे नहीं दिखरेंगे, यह अच्छी बात है, हाना क्योंकि बच्छी आपके, अब तुमें को टीम अनकेड़ी में भी बता रहे हैं, यह से टिजमर्किंग, अट माइ कमेंट्स आर नोट वरकिंग, आ कांट सी स्टूट कमेंट्स कमेंट्स वो बस एक दिखकत है, बाके चलो ठीक है, कोई नहीं, मैं बोलता जाता हूं अपने एंड से, अच्छा, हाँ मैं बाके उस लैप्टॉप में तो देखी सकता हूं, अब काफी आ रहे हैं आप इंडिविजवल ऐसे भी वेखते हूं कि शुरुवात के द काफी लोग क्या करेंगे, डाउन पेमेंट पे ले लेते हैं, डेट ले लेंगे अपने उपर, 20% डाउन पेमेंट करेंगे और बाकी EMI से बढ़ते रहेंगी, मुझे क्या बताओ, क्या ये व्यक्ती एक अच्छा डिसीजन ले रहा है, बिलकुल ये ब्लंडर है, आपने अ आपको बांद के रख लिया उस विश्य साइकल में, आपको यार शुरूरात में अपना इतना सेविंग करना है, भई ये सेविंग का मैं करूंगा, क्या, लाइफ इंजॉय भी तो करनी होती है, क्या करूंगा, मैंने का, लाइफ इंजॉय करूँ आप 10 लाक में, लाइफ पर मंत के end पर समझ पारे हो आप एक ऐसी property में इंवेश्ट कर सकते हो जहां से 20-25-30,000 रुपे निकल के आए चीज क्लियर हो रही है भाइया कितना amount save करें आज के दिन आपके पास 50 लाख रुपे हैं 70 लाख रुपे हैं वो भी आप इंवेश्ट कर सकते हो रियल स्टेट के अंदर रियल स्टेट को मैं जस्टेक एक एक्जामपल कर रहा हूँ आप चाहिए अपने बिजनस में भी कर सकते हैं बहुत सारी चीज़े करेंगे तो वो आपकी एक asset बन जाती है कैसी asset में यार हम इंवेश्ट करेंगे क्या यह हमारा hard and money है बहुत hard and money है इस वैसे वैसी तो इन्वेस्ट नहीं कर देंगे मैंने का हम ऐसी प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट करते हैं जो कि एक में भी ना हो वो एक must हो एक hot property वह या what do you mean by hot property hot property का मेरा मतलब यार यह है एक चोटा example लेते हैं जो कि कभी भी बिक जाए जो कभी भी रेंट पर चड़ जाए जिसमें ऐसा ना हो कि कल को सड़क जाएगी तब इसकी कीमत बहुत बढ़ने वाली है आज मैं चड़ा सकता हूं इसको आज इसमें से अंडे निकाल सकता हूं म समझ में आ रही है मैंने का येस जो रियल स्टेट के अंदर होते हैं मैं आपको बता दो जब आप इस डोमेन के अंदर गुशते हो आप शुरुवात में एक साल में एक बिल्डिंग लेती हो क्योंकि क्यापिटल बहुत इंवाल्ड है ना तो आप बहुत होंवक करते हों अ होंवक करते हो एक ऐसी प्रॉपर्टी डोनने के लिए जिसमें आपके मार्जिन सच्छी अभी आप मार्जिन समझ नहीं पा रहे होगे रियल स्टेट को कंटिन्यू करते हैं वापस जब करते हैं एरिया लोकेशन इस वेरी इंपॉर्टेंट इन फाक्ट इट इस दा ओनली क्या सास्त्रों के हिसाब से सही बना रखिया आपने क्या वह इस्ट साइड फेसिंग है सारी चीज़ें मैटर करने लग जाती है आज की दिन हर इंडिविज्वल को अपना बात्रूम चीए तो क्या सेपरेट बात्रूम बना रखें किचन टुडे इस वेरी इंपॉर्टें अलग लग बहुत सारी चीज़ें काउंट होने लग जाती है अब मैं एक छोटा सा एरिया जिसके आपको कुछ बताने वाला हूं गुरगाओं के वारे में हम सब जाते हैं हर लोकेशन अलग है हर जगा आपके अलग हिसाब से प्रॉपर निचे जाती है पर एक आपको एक आप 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 आपको देख पार है हो यहां पर तीन गुना हो गई ओ भाई साब इतना बढ़िया return स्वाद आ गया देखके फिर 2003-2004 में लगबग सेम रहा उसके बाद 2007 से लेके 2009 तक जो property हमारी पहले 300 की थी वो लगबग लगबग 1200 रुपे की हो गई क्या आप देख रहे हो लगबग 4 टाइम्स ग्रूथ हो गई मैंने का यार स्वाद आ गया तो बहुत ही प्यारे चीज़ है भाईया लग रहा है सबसे अच्छा investment option ही real state है मैंने का ओक्या और आगे चालते हैं पर बाद 2009 से 2014 तक जो चीज मेरी 1200 की थी वो लगबग 1400 की ये fact है ये fact है commercial area के पुरे गड़गाओं के जो मैंने निकाल ले थे 2014 से 2019 तक करोना से ज़स्ट पहले तक ये 1400 रुपे लगबग 1500 रुपे हुए अब मैं चाहता हूँ कि आप इसकी पुरी case study करें क्या मैं बोल सकता हूँ शुरुवात के 9 साल 2001 से लेके 2009 तक जो मेरे 100 रुपे थी वह 1200 रुपे होगे लगबग 12 गुना बढ़ गए हम तो अगर आप इसको निकालोगे 12 टाइम्स ये लगबग आपको 32 परशंट का रिटर्न दे रहा है जो बैंक आपको 6 प्रतीशत का रिटर्न देता था 32 परशंट का रिटर्न आप समझ रहे हो यार क्या आपने 100 रुपे लगा है और आप 32 रुपे कमा रहे हैं ओ भाई साब एक बटा तीन बटा एक आपने तीन रुपे रखे और वो तीन रुपे आपको एक रुपिया कमा के दे रहे हैं तो बहुत अच्छा हो गया ना कहां हम 42 बटा वन कहां हम 16 बटा वन पढ़ रहे थे अब एक बच्छा आप फिर ऐसा क्या हुआ कि एक दम से सारी चीज़े हैं अब स्टड़ी करो 2009 से लेके 2015 तक कितना हुआ 2009 से लेके 2015 तक कितना हुआ क्या मैं बोल सकता हूँ यार पहले जहां पे 33 गुना बढ़ रहे थे अब 12 से 1400 हुआ अब यह तो डबल भी नहीं हुआ यह तो वन पॉइंट वाइफ टाइमस भी नहीं हुआ इन फाक्ट 2009 से आप 2019 अगले 10-11 साल देखो क्या आप देख रहे हूँ 1200 से सिर्फ 1500 बढ़ा और इन फाक्ट इसका आप रेट निकाल क्या होगे यहां पे आपको 3% गुरूद दिखेगी तो मैंने का अगर मैं इस पूरे का एक आवरेज ले लूँ 2001 से लेके 2019 तक तो मेरा नंबर आ रहे है 15% रिटर्न क्या रियल स्टेट 15% रिटर्न देता है यहां पे मैंने कितने साल की स्टड़ी करी है 20 साल की स्टड़ी करी है न मैंने का ओकी अब आप गूगल पे करके देखो कि कि दो हजार चौबिश तक भी जादा नहीं बढ़ेगा ऐसा क्यों है क्योंकि जनाब बबल क्रियेट कर दिया था इन्होंने 2001 जैसे स्टॉक मार्केट के अंदर बुल रन होता है न स्कैम नाइंटीन नाइंटीन सारे लोग देखके आए हैं पुल रहन बड़न मतलब बोल अपने सिंग से उपर उचाता है तो आपके स्टॉक के प्राइसे एकदम से जैसे उच रहे हैं यूश क्या करता है आपको पंजय से नीचे लाता है मतलब आपके एकदम से श्टॉक के माहौल बना देते हैं यार क्यों हो करोना आ गया, मार्केट क्रैश होने वाला है तो एकदम से श्टॉक मार्केट ड्रॉप कर जाएगा सब लोग अपना पैसा निकाल लेते हैं उसी प्रकार से 2001 से 2009 के बीच में एक लहर आ गए थी आप एक प्रॉपर्टी देखने जाते हो आप एक हफ़ते बाद दुबारा जाते हो आप देखते हो वैल्यू चेंज होगी है महंगी हो चुकी है प्रॉपर्टी तो सब के था यार ओ हो 100 रुपे की चीज वो जबर जस्ती 1500 रुपे में ले रहे हैं थोड़े दिनों बाद 200 रुपे में ले रहे हैं वो है 100 रुपे की पर उसके 300 रुपे दे रहे हैं बाद में उसके 1200 रुपे तक दी अब यार इसके पीछ आपको reason समझने पड़ेगा कि यार ये बाद में तीन फ्रतिशत क्यों आया मुझे बताओ किसी भी चीज की जो cost होती है वो आप कैसे justify करते हूँ क्या मैं बोल सकता हूँ that is directly proportional to earning it is directly proportional to earning अब यमें एक जगा का rent वो तभी दूँगा न जो cost है चलो एक और इसमें face डाल देते हैं क्या मैं बोलता हूँ cost is directly proportional to rent कितना rent है उस property का क्या मैं बोल सकता हूँ rent is directly proportional to earning अब एक individual की earning किस हिसाब से बढ़ती है आप किसी भी corporate में चले जाओ सरकारी में तो in fact और कम है आपका लगबग 10% salary बढ़ता है क्या मैं गलत तो नहीं कह रहा लगबग 10% salary बढ़ता है क्या मैं बोल सकता हूँ मेरा rent भी तो accordingly ही बढ़ना चीए अब ए 32% थोड़ी ना बढ़ा देंगे rent को तो अगर rent सिर्फ 10% से बढ़ रहा है तो costing भी तो लगबग 10% से ही बढ़नी चीए तो अगर आप real state के game को 40 साल के span पर देखोगे तो आप देखोगे यार कि लगबग लगबग 10-12% का आपको growth rate मिला है जो भी मतलब बीच में उपर नीचे गया है उपर नीचे गया है अगर मैं end point को पकड़ूं और starting point को पकड़ूं तो आप देखोगे 10-12% का आपको growth rate मिला है चीज समझ में आई तो हमें कुछ कुछ आइडिया लग रहे है तो आगे चलते हैं अब थोड़ा सा आगे चलते हैं कि सारे जंदे लिख रहे हो यह चीज है अब अरे वाह मेरे कमेंट्स मेरे को दुबारा थोड़े से दिख रहे हैं स्वाद आगे वह हूँ कि इतना मिस्किया नहीं हो अब लोग जिन्द है कि ब्लांक पढ़ा रहा था मुझे लग रहा था लैप्टॉप से बाते कर रहा हूं है कि आधी नहीं आता बिना कमेंट्स के हम 40,000 बच्चे हो गए क्या कह रहे हो सही में ओ भाई साहब रिकॉर्ड वे 12,000 से ब्रेक कर दिया हमने अपना खुद गा ओ भाई साहब ओ हो आगे चलते हैं अब वह क्या है यार आप्सें डाउन आते हैं और अप्सें डाउन के हमेशा रीजन होते हैं सेंटिमेंट्स चाह सब्सक्राइब करोना हुआ है अब इन फैक्ट अभी भी चल रहे हैं पर जैसी जब लॉक्डाउन स्टार्ट हुआ था क्या आपको याद है काफी लोग जौब वगए पर नहीं जा पाए थी तो हुआ क्या था माल एक प्रॉपर्टी है मैं अभी आपको बताऊंगा कि आप रियल स्टेट में पैसा कैसे कमा सकते हो यह नहीं बताया ना मैंने अभी आपको लंबे लंबे यह सारे कोई भी प्रॉपर्टी है वो माल नहीं सो रुपे की है अब जैसी सेंटिमेंट्स हुए यार करोना हो क्या मैं बोल सकता हूँ कर पार्केट में पैसा नहीं है जो लोगों के बिजनसे चल रहे थे और वो पैसा नहीं कमा पा रहे हैं एसे में ज्यादा इन से क्यों है कि मैं हेवी इंवेश्टमेंट करूं या नहीं करूं तो जो लोग पहले इसके 100 उपए दे रहे थे आज की दिन वो आके बोल लोग भी होंगे जिनने शायद capital ची होगा वो चाहता है कि मैं इसे बेच के पैसे लूँ हो सकता है घर में emergency हो गई हो वो सकता है शादी करानी हो कोई हो सकता है बच्चे को भार foreign में पढ़ाने भेजना हो किसी भी मजबूरी की वज़े से उसे पैसे चीए तो आप इस प्रकार की hot property देखते हो अब यार क्या करोना हमेशा रहा lockdown हमेशा रहेगा करोना तो अभी भी है पर क्या lockdown खुल गया आप ऐसे में क्या कर सकते हो आपने जो यह 90 लाग की खरीदी इसमें आप 3-4 लाग का और expenditure लगा दो किस चीज के उपर expenditure लगाओ sales point के उपर kitchen सबको अच्छी लगती है न मम्में decide करती है सबसे पहले घर में आके अरे यार kitchen बहुत अच्छा लगा हमें तो मज़ा आ गया bathroom देख कैंगी दूसरे नंबर पर bathroom बहुत अच्छा लगा हम तो बहुत है न तो आप किचन bathroom थोड़े अच्छे कर देते हो अलमारी को दुबारा थोड़ा अच्छा कर देते हो paint रवेंट नहीं और रखा paint लगा देते हो एका जगा lighting थोड़ी बेटर कर देते हो यह 3-4 ला क्या मैं बोल सकता हूं आप 6 महिने में एक property भी बेचते हो तो आपका 20 लाग का package हो गया 15-20 लाग का package हो गया आपको बहुत energy लगानी पड़ती है आपको धूणना पड़ता है पहले तो एक ऐसी property होट होट जो कि एक desperate आपको seller मिले और desperate seller के बाद आप उसमें काम कराते और उसके बाद उसको बेचते हो तो एक तरह से 6 महिने में आप एक property भी बेचते हो तो आपने काफी अच्छा कर लिया काफी सारे builders क्या करते हैं वो एक plot ले लेंगे और plot के ओपर वो पूरी की पूरी building ही बना देंगे वो building बनाने में उन् building बनाई और काम खतम यहाँ बीच फ्लोर की बात नहीं कर रहा है चार फ्लोर के building बनाई काम खतम आगे तो पूरे साल में उसने सिर्फ एक single project लिया पर उसी से और निंग निकाल ली अपने पचास लाग एक करोड का उसने कट मार लिया जीस समझ मारी एक तरीका तो यह होता है पैसे कमाने का ठीक है अब इसमें यार काफी सारे variation है जैसे कि फॉर एक्जामपल हम सब के parents middle class है majority बंदे हम middle class है तुम तो नहीं होगे एटलिस यार यह तो बोलना पड़ेगा अपने आपको middle class नहीं रहेंगे वैसे मेडियोकर का मतलब पता है यार आपको मेरे को भी recently पता चला मेडियोकर का मतलब मेडियोकर का मतलब यह नहीं होता कि आप life में average हो क्या उसका आपके bank balance से कुछ लेना देना नहीं है उसका मतलब यह होता है कि आप अपने life के उस stage पर आ जाओ जहां पर और growth नहीं करना चाहते समझ पारे हो कुछ लोग होते हैं जो कि बारवी के बाद हिम्मत छोड़ देत कोई हो सकता है दस करोड़ पर सेटल हो जाए जिस पॉइंट पर आप सेटल होते हैं उसको हम बोलते हैं कि आप मेडियोकर हो गए हो इसका मतलब यह नहीं है आपके bank balance में कितने है तो आपको life में कभी मेडियोकर नहीं होना है भाई अभी तो बोल रहे थे 35 में रिटायर हो आ रही है अब थोड़ा और डाइव करते हैं मेरा यार मैंने एक नाम लिया था होट प्रॉपर्टी होट प्रॉपर्टी का मतलब क्या होता है वो जो एक दिन में बिख जाए कुछ एक्जामपल लूँ जैसे कि यार गुरुग्राम है हमारा या गुड़गाम भी बोल दो पुराना नाम उसका क्या मैं बोल सकता हूं यह एक आईटी हब है बड़ी बड़ी कंपनिया यहां पे हैं गूगल माइक्रोसौफ सबके ऑफिस हैं कभी जाओगे न आप दिल्ली से अर्याना कभी गई हो लेफ्ट राइट में देखो कि बिल्डिंग है बिल्डिंग है बि सबकी सालरी भी अच्छी होती है तो पैसा भी अच्छा देंगे क्या मैं बोल सकता हूं इस इस होट प्रॉपर्टी किसी कॉर्परेट ऑफिस विल्डिंग के पास आपके एक रिजिदेंशल विल्डिंग हो फिर मैंने का और जीख चीजे देखो मुखरजी नगर देखा है अगर इट इस नोन फॉर यूपियस सी देन वी टॉक अबाट महीपालपूर महीपालपूर क्या आपका एरपोर्ट के पास है तो यह एरपोर्ट रिजन हो गया तो एरपोर्ट में जितने भी लोग काम करते हैं या एरो सिटी सुने है आपने वहाँ पर सारे फाइफ स्टा क्या मैं बोल सकता हूं यहां पर नीचे दुकान खोल सकते हैं अब जैसे कि फॉर एग्जामपल स्टूडेंट्स हैं क्या स्टूडेंट्स के स्टैंडर्ड बड़े होते हैं नहीं आप एक सड़ी से सड़ी बिल्डिंग बना के दे दो उन्हें पीजी में रहने हैं वैसे वह पांसात हजार रुपे किराया देंगे आपको ज्यादा कुछ डालने की स्टरत नहीं है पर वहीं पर आप आप बगएरा में जाओगे गुडगाउं नौइडा में जाना वहां पर रेसिदेंशल फिल्डिंग पता है कितने कितने फ्लोर की मिलेंगे आपको 14-14 फ्लोर क सब्सक्राइब पस एक्जाम्पल लेके एक वेसिक आइडिया देना चाहे रहा हूँ अब रियर स्टेट में पैसा लोग कमाते कैसे हैं कुछ पांच शे चीज़ नहीं हम डिसकस कर लेते हैं तरीके पहला तरीका तो मैं आपको अल्रडी बता चुक हूँ क्या होता है कि आपकी 100 रुपे की प्रॉपर्टी होती है आप एक ऐसा डेस्परेट सेलर देखते हो जो कि उसे 90 रुपे में बेच सके उस 90 रुपे में आप 3-4 लाग का मोडिफिकेशन करते हो मानलो 3-4 रुपे का आप आपने मोडिफिकेशन कर दिया और आप फिर देखते हो यार कि कोई ऐसा बंदा मिल जाए जो कि 105-110 में खरीद दे तो क्या आपको यहां पर अपने मार्जिन्स मिल गए मैंने का एक चीज तो यह हो गई दूसरा होता है यार कि एक बंदा कहता है यार वो ढूंडता है काफी दिन और वो 100 रुपे की जो प्रॉपर्टी है वो 90 रुपे में खरीद लेता और उसे अपना घर बना लेता और कहता है मैं जिन्दकी भरी से रहूंगा क्या मैं बोल सकता हूं अपना घर लेना भी तो हमारे इंडियन सुसाइटी में बहुत बहुत चीज माने जाती है अरे यार बच्चे ने अपनी गाड़ी ले ली अरे यार बच्चे ने अपना घर ले लिया अब ये स्टेबल हो गया लाई आया न हमारे लिए बहुत अपन को दे रहे हो रिंट के मैंने का थार्ड चीज के उपर चलते हैं थार्ड होता है कि यार आपके पास सौ रुपे हैं ठीक है आप समहाओ एक ऐसी प्रॉपर्टी ढूंडते हो जो इस पे अठारा लाग की डाउन पेयमेंट करते हो और जो बचा हुआ जितना भी अमाउंट है उसका क्या करेंगे हम जो बचा हुआ सेवेंटी टू लाक्स है उसको आप लोन पे चड़ा दे तो बैसिकली आप येमाई दे रहे हो गया लिए बीस तीस साल चीज क्लियर हो रही है Yes तो काफी लोग क्या करते हैं इसको खुद रख लेते हैं खुद का घर बना लेते हैं और वो येमाई पेय करते रहते हैं एक और सिनrecht होता है कि वो खुद नहीं रखेंगे इसको रेंट पे चड़ा देंगे क्या मैं बोल सकता हूँ इससे कुछ रेंट आएगा 20-25,000 जो 20-25,000 रेंट होगा पता चला 20,000 ही EMI थी तो अब वो रेंट अपने आप EMI निकालता जाएगा तो 20 साल बाद आपको क्या पता चलते हैं after 20 years, depending upon आपने कितने की रखी है चिस साल की EMI रखी है, तीस साल की EMI रखी है आप देखते हो, आपने 18,00,000 एक तरह से प्रॉपर्टी ले ली क्योंकि जो बंदा उसमें रह रहा है, उसका रेंट ही आपका किस्त भरता जा रहा है तो आपको on the spot तो प्रॉपर्टी नहीं मिली पर क्या मैं बूल सकता हूँ, आपके पॉर्टफोलियो में अब एक करोड की प्रॉपर्टी है तो आपको 20 साल बाद आपको पता भी नहीं चलेगा पर इसके लिए यार इसका होट होना बहुत जरूरी है होट मतलब कभी भी वो रेंट फ्री ना रहे एसा ना हो कि बीच में लोग चलेगे और 6 महिने के लिए उसमें यार कोई किराया देने वाला नहीं मिल रहा है क्योंकि उस सिनारियो में फिर आप EMI भर रहे होगे तो आप साल में सिर्फ एक प्रॉपर्टी पकड़ो चाहे पर यार वह आपकी होट प्रॉपर्टी हो नीचे क्या चीज समझमा रही है मैं कमेंट्स दूसरे लाप्टॉप में देख रहा हूं ठीक है मैंने का हाँ ग्रेट आपका फोर्ट यह चार तरीके हो गए और चौत्वा मेरे को मेरा फेवरेट वह होता है कंस्ट्रक्शन के केस में होता है मुझे बता हम सब मिडल क्लास घर से आते हैं काफी बार आपने अपने को सुना होगा ना बिटा हमने एक प्लॉट ले लिया है कि लॉट आपके पास सब उतना पैसा नहीं है कि इस लॉट के ऊपर हमें बिल्डिंग बना सके यार लो इसके उपर में चार फ्लोर खड़े कर दूं अभी-कभी उतना पैसा नहीं होता तो ऐसे में बिल्डर्स आ जाएंगे आपके पास बिल्डर आके आपको क्या बोलेगा जनाब हम आपका फ्री कंस्ट्रक्शन कर देंगे आप बोलो यारे वास्वाद आगे तुम तो बहुत अच्छा दिनी हो बस जो चार फ्लोर बनाएंगे उसके ऊपर का थार्ड और फॉर्थ फ्लो की खुश्ट हो जाती है मैं योजिवली लोग दो फ्लोर के घर में काफी शंतुष्ट होते हैं तो भी कहते हैं चलो यार हमें अपना फिस समझ माई किया आप अकेला मत करो आप पार्टनर्शिप पे ले लो पार्टनर्शिप इन दसेंस आपने दो लोगों के साथ और कर लिए उन्होंने भी लगबग 30-30 रुपे लगया और आपने प्लॉट एक वायर कर लिया यह एक hot plot है आपको पता है इस पर मैं कुछ भी बनाऊंगा उसको मैं on the spot बेच सकता हूँ आपने वो homework पहले से कर रख है homework में time लगता है दो मेने लगेंगे तीन मेने लगेंगे पर कुछ भी free नहीं आता इस समझ में आरी अपने आप में एक package बन जाता है वो एक property भी बेशते हो तो 20-25 लाग 15-20 लाग depending upon कितना बढ़ा आपने शुरुवात में हर नंबर कम लगेगा यार पर फिर एक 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 बिल्डिंग पर करोड़ों कमाते हूँ तो मैंने का ओके उसके बाद आपने कहा कि यार एक point पर आप पर capital है अब हम इसको बना भी देते हैं आपने इसको बनाया पता चले यार इसमें आपके डेड़ करोड़ और खर्च हुए अब यार आप डेड़ क्या आप चार करोड़ भी खर्च कर सकते हूँ पर एजियूम अब आप में यार अगर हिम्मत है तो धीरे धीरे आप पूरी एक्वायर भी कर सकते हूँ अब पूरी एक्वायर तब होगी यार जब इन तीन में से एक आद बंदा दूसरा भी एक property dealer हो जैसे हर आदमी का एरिया होता है जानवरों का एरिया होता है अगर आप उन्हें पार्टनर बना ले तो कुछ चीज़ें असान हो जाती है जैसे कि पुलिस के साथ बाकि जो डेपार्टमेंट्स होते हैं विजली विजली उन्होंने उन्हें चीज़ों के साथ दोस्ती वोस्ती कर रखी होती है तो वह असान हो जाता है प्लस एक property dealer की चौड़ वड़ती है वो कहता है यार यह जो बन रहा है यह भी तो अपना ही है और कल को वो आपको बेच भी देगा तो आप चाहो तो फिर कल को वो पूरी building acquire कर सकते हो अब इसमें क्या है यार यह building जब construct हो रही हो तो आप खुद करो भया मैं क्या सिमेंट लेके बैठ जाओं नहीं खुद करो क मतलब आप कभी किसी और से building बनवाते हो यार तो उसमें क्या होता है आप सबसे पहले एक builder के पास जाते हो वह builder एक ठेकेदार को आपकी building के उपर लगा देगा ठेकेदार को ज्यादा प्रोफेशनल बंदा नहीं होता एक तरह से एक लेबर ही होता है पर एक बूड़ा ले जाते हैं especially आपका builder major margin ले जाते हैं पैसा रखते हैं आप क्या करो इनके नीचे 15 लोग काम करते हैं उनको पकड़ लो सीधा 15 लोग भीया कौन से वही होगा जो कि लकड़ी का काम करेगा एक होंगे जो कि glass का काम करेंगे एक होंगे जो कि cement और बदरी का काम करेंगे एक होंगे जो कि लिंटर दाबने का काम करेंगे एक होंगे कि यार जो कि आपका tiles का का काम कर रहा है एक होगा है जो कि आपका bathroom वग करा बनाते हैं तो इस प्रकार से चोटे मुटे करके चौदा फंद्रा डोमेंस होते हैं आप एक एक इंडिविजवल को पकड़ लो भया कहां से पकड़ोगे डूंडोगे सब मिलेगा पहले विल्डिंग बनाने में जान निकलती है दूसरी में आपको बने-बनाए मिलते हैं कोई व्यक्ति आपको बोलेगा यार मैं तो एक लाक में करदूगा फिर आप गयते हो अच्छा बेड़ लाक वाले व्यक्ति तो मुझे कोई एसी पिछली चार विल्डिंग जिसमें आपने अलुरेडी काम कर रखा हूर आप उसका काम देखके आता हो आपको वो काम पसंद आता है तो आप उस बंदे को रख ले तो चीज समझ मारी इस प्रकार से हम आगे और जा रहे होते हैं मैं नेका ठीक है यह कुछ वाइब आ रही है आप इन बंदों से कराते हो तो यार आपके कुछ सेविंग्स बचते हैं आप कुछ पैसा अपने जमीन खरीद रहे होते हो त आपका मार्जिन शानदार निकल आएगा वह मार्जिन आप ऐसा देख रहे होगे कि यार ओहो यार जितने बनाने में हमें लगा नगब लगे धाय तीन करोड़ पर पूरी बिल्डिंग चार सी आर में बिकरी है तो आपको पूरा एक करोड़ का मार्जिन देख गया क्या मै तो यह एक तरीका होता है अभी सब में एक तीज़ आ रही होगी और वह पहले पैसा ची यह ना लगाने के लिए मैंने का येस पैसा ची है आया ना पर तभी तो यह सेशन पांच घंटे चलेगा पहले मैं सारे आपको फनल्स बताऊंगा उसके बाद में उल्टा चलूँगा ठीक है आगे चलें एक चीज है यार अगर आपने वह बुक पड़ी हो जिए पूँँआड पूँआड फीमस कोट है वह यह है नेवर टेक अप पेचेक जो इसका अच्छा पापा होता है जो उसका रिच्टाड होता है उसे बोलता है कि नेवर टेक अप पेचेक इनफाक्ट वह से काम भी करा आपको 50,000 रुपए दे और आप गुलाम हो गए आप उससे बड़ा सोचो इसलिए नेवर टेक पेचेक नेवर टेक पेचेक का मतलब आप इस चीज को मैं थोड़ा और एक्स्प्लेइन कर देता हूं आप एक्स्प्लेइन से अलग लग टाइब से कर सकते हो पर जैसे की एक छोटा सा एक्जामपल मैं अभी मैं नहीं ले रहा है इसलिए मैंने आपको यहां पर लेख दिया नेवर टेक पेचेक एक छोटी सी जर्नी बताओं चलो आप में से कितने लोग हैं जो कि डॉली सिंग को जानते हैं उसी की एक पॉड़कास्ट है जो कि हम बहुत जल्दी हस्लर्स वे पर डाल भी रहोंगे नहीं जानते हैं इक अब तीन साल व्लॉग लखे थ्री यह उस व्यक्ति ने ब्लॉग लिखे कौन से फैशन ब्लॉग जिसके उसके पैसे बेनी मिलते थे चीज समझ में आरी पैसे बेनी मिलते थे घरवालों से लड़के वह व्यक्ति अपना दिल्ली में आके सेटल हुई जिल्ली में उसने अपनी पढ हाई करी अने अपने चालन में जाके उसने अडमिशन लिया वहां से अपनी पढ़ाही भी करी निस्ट से छीर उस व्लड़की को दो पैकेज मिले हैं YouTube ने तो पैकेज कश ता बक हंवा अचन चईAGन का मुझे बताओ illustrate से कौन सा विक्ति हम 25,000 में ऐसा काम था जो कि उन्हें लगता था कि यार शायद मेरे को पसंद आएगा डिजाइनिंग वगरा से लिटर था 42,000 में ऐसा काम था जो की थोड़ा वह से नहीं पता था कि किस परकार का है यह दिख रहा था पैसे जाता है उस व्यक्ति ने यार ल ऐसा माउंट है जिसमें से आप यार बचा सकते हो 10-15,000 हाँ या ना मैंने का येस उस व्यक्ति ने इसको काट दिया उस व्यक्ति ने इस चीज़ को फॉलो किया लगबग 2 साल और काम किया यहां पे इनका कुछ था किया इन्हें किसी कंपनी में किसी चीज के लिए वीडिय यह काफी अच्छी स्टेज पर हैं अपनी लाइफ के क्या मैं बोल सकता हूं इसने पेचेक को कैंसल किया करना पड़ता है पर मैजॉर्टी जनता क्या करेगी 42,000 मिल रही है यह आपने दोस्तों को पैसे देखते हूं अरे यह 40 देरा यह 35 देरा चालिस वाले जाओ काम से फ बोर क्यर में हमारा कॉलेज एनसाइट है आयटी जितना बड़ा नाम नहीं है पर आयटी स्ट्रीम में 17-18 लाग का अवरेज पाकिज था मेरी क्लास में 40 लाग की माइक्रोफ लग रही थी 50 लाग की अटलेशन लग रही थी उस टाइम मैंने पेचेक छोड़ा था क्योंकि म मत करो कुछ ऐसे डोमेंज भी आना यार लॉयर वगएरा बहुत पैसा कमाते हैं ऐसे ऐसे लॉयर अच्छे लॉयर तो काफी अच्छा पैसा कमाते हैं राज के दिन आपका और अगर आप थाइस ठीक जगह से पढ़े हुए हो तो आपके सीधे ऑन दसपॉट पाकेजिज भ आपके चार-चार लुखे चार-चार लाख रुपे चार्ज करते हैं डिट डिट दो-दो लाख रुपे चार्ज करते हैं एक घंडे के वो जॉब्स बहुत अच्छी है चीज समझ मारी है मैं करने का यह सब्सक्राइब करते हैं लोगों को एक होते हैं जो कि कहीं पर इंप्लॉइमेंट कर रहे होते हैं ठीक है वह बंदे कहीं पर इंप्लॉइमेंट कर रहे हैं एक बंदे हैं जनका कुछ स्मॉल बिजनस हैं एक बंदे हैं जिनके कुछ बड़े बिजनस हैं ठीक है फिर एक बंदे होते हैं जो कि इन्वेस्टर्स होते हैं यह क्या चार काटेगरी में डिवाइड कर सकता हूं स्मॉल बिजनस बिग बिज इस प्रकार से कुछ है यार रिवाइज हो गए हूंगे तो में को आडिया नहीं मैंने 6-8 महीने पहले लाश्ट देखे रहे हैं स्मॉल बिजनस इसकी बात करते हैं स्मॉल बिजनस वो जिनके अंदर यार आपने 15-20 बंदे इंप्लॉई कर रखें 30-40 बंदें इंप्लॉई कर रखें यह व्यक्ति वह होते हैं जो कि लगबग आपका 30% टाक्स दे रहे होते हैं प्लस साथ में और कुछ जीएश्टी वगरह का सौदा है तो वह और उपर से लगता है इंप्लॉई करते हैं यह व्यक्ति दे रहे होते हैं लगबग 20 प्रतिशत टाक्स तुम देख रहे हैं और इन्वेस्टर दे रहा होते हैं 0% टाक्स यह लोग जब डेट लेते हैं डेट समझते हो ना सब लोग करजा यह लेते हैं पर्सनल कार के लिए यह हो मेरे को गाड़ी लेनी है ऐसा डेट होता है इसको हम बोलते हैं बाड डेट जो चीज लेने की आकात मा हो उसे मत खरीदू शौक के लिए हम अपना खरीदा नहीं करेंगे पर वही पर मानलो एक व्यक्ति है यह जो की एक कमर्शिल कार लेता है कमर्शिल कार का मतलब समझ रहे हूं कमर्शिल कार का मतलब यह है कि वह व्यक्ति बाद में उबर चलाना चाता है क्या मैं कह सकता हूं वह टाक्सी से पैसा कमाएगा बाद में So this is a good debt. This is a good debt. यह कोई खराब बात नहीं है. उसने अपनी luxury के लिए पैसा नहीं लगाया. कर्दा नहीं लिया. उसनने लिया. क्योंकि को पैसा कमाना कातते है. तुँस समझ मारी है. गुड. बिग बिग बिजनससे क्या करते हैं? आप लोन लेते हैं. पूरा का पूरा का खर्च कर देते हैं माले अब यह सो क्रोड में से कल को मालो आप किसी को एक लाग की सालरी देते हो तो वो तो किसी इंडिविज्वल को दिया ना अपने सालरी अब यह आया ना माले को इंजिनियर है उसको आपने एक लाग सालरी दे दी अब यह इंडिविज्वल जरूर टैक्स दे रहा होगा मज़े की बाद देख रहे हो तुम मतलब इनको सौक रोड मिले उस पर टैक्स नहीं हु और यह लाग वाला पूर नहीं होता है कि यह स्टेट में काफी बंदे होते हैं जो कि डेट पर आपकी प्रॉपर्टी उठाते हैं वह उता है गुट डेट यार हम अमने बैंक से लोन लिया और हमने एक प्रॉपर्टी उठा दियो उसको लिश्ट पर लगा दिबीस परसें जरूर होना पड़ता है और विश्ली इसमें भी रिस फैक्टर है मालो आपने गाड़े खरेद लिए टैक्सी कल को नहीं चली पैसा डूब गया या फिर मालो आपने पर यह ऐसी चीज़ आप गाड़े को वापस बेचके कुछ पार्ट अपना कॉंपोनेंट वापस ला सकत हो सिमिलर्ली रियल स्टेट में आपने 18% में डाउन पैमेंट में लिए अब आपने इतनी गंदी प्रॉपटली कोई रेंट ही नहीं ले तो सारी यह मैं आप दे रहे होगे राइट तो इसमें भी रिस्क हैं पर यह स्टिल कॉल्ड गुड़ डेट चीज समझ में आई अब यार कुछ और फंडे हैं जो कि मैं आपके साथ बीच पीच में डिसकस करना चाहता हूं इन्हें आप हॉट्स बोल सकते हो हमेशा जो भी काम करो वो स्केलेबल होना चाहिए Scalable in the sense for example एक जिम का एक्जामपल ले लेते हैं आज कि दिन काफी लोगों ने जिम खोल रखा है एक जिम के अंदर कितने लोग काम कर सकते हैं कितने लोग मतलब किसी में हो सकता है 50 आते हों किसी में हो सकता है 100 किसी में हो सकता है 500 बंदे आते हों किसी में हो सकता है 200 बंदे लेके चला जाओं तो क्या आप आज के दिन काफी ऐसे बॉड़ी बिल्डर को नहीं जानते हैं जो कि ऑनलाइन एक ब्रैंड बन रखें इंस्टेग्राम वगेरा के उपर कि सोशल मीडिया पर उन्होंने और उन्होंने अपनी जिम फ्रेंचाइजी खोड़ रखी हैं हां उनके प्रॉपर जिम फ्रेंचाइजी हैं इस्टेट में इस्टेट में इस्टेट में इस्टेट में इस्टेट में इस्टेट में इन्फाक्ट काफी हैं जो कि अपने ऑनलाइन ही बच्चों को कोच कर देते हैं ओनलाइन ट्रेनिंग देते हैं, तो क्या आप देख रहे हो, ये चीज एकदम से स्केलेबल हो गई, तो आपका डोमेन नहीं होता, स्केलेबल या अन्सकेलेबल, आपने माध्यम कौन सा यूज किया, अगर आप ओफलाइन से हो, तो आप स्केल नहीं कर सकते हैं, चीज समझ मे होगा, आया ना, मुझे बताओ, आज तक किसी भी बड़े इंस्टिटूट का IPO हुआ, ऐसे ऐसे कोचिंग इंस्टिट हैं, तो कि दो-दो-हजार करोड का टर्न ओवर करते हैं एक साल में, 22,000 CR तर्न ओवर, पर मुझे बताओ, क्या उनका IPO हुआ, IPO का मतलब समझ रहो, लिस प्लाटफॉर्म पे आप अभी हो, यह अपने आप में उस रास्ते में कि इसे अगले आने वाले 3-4-5 सालों में IPO मिल सकता है, पांस साल इसे होएं, 3-4-5 सालों में IPO उठा लेगी, हो सकता है, क्यों क्योंकि यह स्केलेबल है, आया ना, तो वो चीज आपको ध्यान रखनी ह चीज हमेशा बहुत फास्ट जा रही होगी, यह एक छोटा से एक्जामपल ले लो, मैं आप से भी बात कर रहा हूँ, अगर मैं चाहिए कितने भी सेमिनार ले ले लेता, इंडिया में घूम घूम के, ऑफलाइन के माध्यम से, क्या आज हम 40,000 बच्चों से बात कर सकते थे मतलब ही नहीं है, किसी हॉल में फिट नहीं आते हैं, फुटबाल ग्राउंड बुक करना पड़ता हैं, और वहाँ पे भी लोग नहीं आते हैं, पर ऑनलाइन है तो आप अपने घर के कमफर्ट तक मुझसे पहुंच सकते हो, मैं आप तक पहुंच सकता हूँ, तो हमेशा का शुरुबात में कैसे फंडिंग होती है, फंडिंग राउंड के बारे में कुछ पता है, पहला तो होता है, आपका खुद का पैसा लगाते हो, आप शुरुबात के कुछ टायम के लिए, भया मेर पास जीरो पैसा है, आप किसी भी कॉलेज के अंदर जाओगे, अगर वो सबसे पहले सो पोटेंशल कस्टमर्स को आपको इंटरव्यू करना है, यह क्या बोल रहे हो, काफी बार आपको यह लगेगा यार कि इस चीज की तो मार्केट में बहुत हैवी डिमांड है, पर जब आप सो पोटेंशल कस्टमर्स से वन टू वन फेस टू फेस जाके मिलोग इसका यार मैं चाहूं तो एक एक एग्जांपल भी दे सकता हूं, पर वहाँ पर फिर बहुत सारा समय लग रहा होगा, एक बार यार कुछ, चलो मैं दो मिनट में राप करने की कोशिश करता हूं, दिल्ली में एक बार लड़की को लेके कुछ कंसर्न हुए थे, कैंडल मार कर सकते हो, जो भी फिट्वनेस से रिलेटेड होते हैं, वो सब आएंगे, सेमिनार्स लेंगे, न्यूस पेपर वगेरा, हर जगा ये चीज दिखाई जाती है, पर मेरे को लगता है, यूट्यूब वीडियो में देखके, आप पाइटिंग नहीं सीख सकते हैं, आप कराटे स्कूल्स, जहां पर आपको लड़ना नहीं, पर आपकी स्टेंथ पर काम कराया जाए, चार लोग हैं तो आप उनसे लड़ नहीं सकते हैं, पर आप अपने आपको छुठा के भाग जाओ बहुत अच्छी स्पीड से, इस प्रकार के हो, जहां पर लड़कियां इसी लड़क कर सके हैं, तो इस प्रकार का महौल था है, मुझे लगा था कि हर घर का हर पेरेंट्स चाहता है कि उसकी जो बेटी हो, वो उतनी स्टेंथ हो उसके अंदर हाँ या ना, बहुत अच्छा लग रहा है, तो मैंने कहा था है, ऐसे अपन निकाल सकते हैं, जैसे जिम होते हैं, ऐ उनको पिक करेंगे उनके घर से वैंस में, जिससे परेंट्स को यूना लगे कि वो अकेली जा रही है, उनको ड्रॉप कर देंगे उनके घर के उपर, वहां पर फीमेल ट्रेनर्स होंगी, मेल ट्रेनर्स भी नी रखेंगे, सारी चीज़ें हमने अच्छे से रखी, मैं मैंने का क्यूं बूलें नहीं हमारे यहाम लड़कियों को नई बेज टें चीजों में रिजन तो बता दो लोंग स्टोरिय शॉट मैंने पांच्छे गरों में देखा काफी योगा मानना यह होता है कि बॉडी बन जाती है उससे मसल वसल बन जाती है काफी लोग इंट्रेस्टेड है नहीं है कि हम अपने घर में ऐसे लड़ाई वड़ाई नहीं करवाते लड़कियों से जो पहला घर था ना जब मैं मुड़के वापस जा रहा था तो उसकी मम्मी पता है क्या बोली अरे लड़कों के लिए भी कराते हो क्या कराते वो आ जायेगा मैंने का पैसे तो पूछलो पहले बोले नहीं आ जायेगा मतलब पैसे भी नहीं पूछा और हां कर दिया लड़के के लिए तो फिर पता चलता है अब यार काफी बार हो सकता है कि आपको कोई चीज में बहुत ज़्यादा पोटेंशल लगे पर आप जिब स अच्छे महीने होते हैं उसमें आप अपना पैसा लगाते हो भाया मेरे पास पैसे नहीं है आप कॉलेज में इंक्यूबेटर शेल से पैसा उठा सकते हो इंक्यूबेटर शेल क्या होते हैं यार यह बेसिकली आपको 5-7 लाख रुपे की फंडिंग तक देतेंगे अगर को आपको थीन अधयर का चिंता नहीं करना साथ में आपको दो-3 मेंटर देंगे जो कि आपको बीच-बीच में काइट कर देंगे इनको बोलते हैं इनक्यूबेटर इंक्यूबेटर इनदर है यार उपजिस इतनी जदा है में जिस सारी IITs के अंदर मिलेगा, सारी NITs के अंदर मिलेगा, NSIT, DTU, मेरे साथ से Delhi University के अंदर भी, I'm not sure, DU के अंदर था, पर मैं एक बार SRCC में गया था और उनके शायद मेरे को उसी Society ने as a speaker invite किया था, तो मेरे हिसाब से, I'm not sure, point आप समझ गये, वहां से आप पैसा उठा सकते हो, या फिर आपको कभी कोई खुद का लगाना पड़ेगा, भाया मेरे पास जिरो रुपीज है, start with social media, start giving tuition, tuition दे सकते हो, पढ़के बैठे हो ना, ग्यार भी बार भी में, दो tuition, कमाओ थोड़ा पैसा, कमालो यार, tuition दे दो, जो आता है वो ही तो करोगे न, किसे को dance व थोड़ा बहुत, थोड़ा बहुत करना, क्या भी या, roast कर सकता हूँ, क्यों नहीं कर सकते हो, जरूर कर सकते हो, कोई काम खराब नहीं है, यार, काम है न, roast, roast में टाइम लगता है, ऐसा थोड़ना, और यह आया कि मज़ा आता है, काम करने में, हाँ, करो, ठीक है, देखी, अब उसके बाद यार, आपको एक पॉइंट आता है, जब आपको first round of investments ही होता है, first round of investment आपको हमेशा मिलेगा आपकी team पे, यह मतलब कि आपकी team कितनी strong है, किस बंदे की क्या-क्या responsibility है, ठीक है, कॉन टेक्स समाल रहा है, कॉन management समाल रहा है, कॉन business समाल रहा है, main द पड़िया बनाया, अगर आपका product अच्छा होगा, तो आपको third round of funding मिल रही होती है, और यह third round of funding किस चीज़ के लिए होती है, कि क्या आप sales लेके आपाए हो, और अगर आप sales लेके आपाते हो, तो तब आपको fourth round of funding मिलती है, ठीक है, usually first round of funding कितनी होती है, पचास लाग से ल second round of funding और बड़ी होती है, फिर बाद में तो ऐसे ऐसे funding होने लग जाती है, कि पता चला है, आपको 50 करोड की funding मिल गई, आपको 300 करोड की funding मिल गई, तो फिर आपका series A, B, C, D आ जाते हैं, तो इस प्रकार से आप funded हो जाते हो, that is the reason, आप काफी बार देखोगे, काफी नए start- startups हैं, जो कि 5 साल पहले जिनका नाम भी नहीं था, आज की दिन वो 1000 करोड की कंपनी बने बैठें, यह सोर नो, यह इस प्रकार से आपका investment चल रहा होता है, जब, हाँ, food industry में भी बहुत है, आगे चले, भही आप पूरा note नहीं किया, कर लो, अब टीम में एक चीज जरूर ध यहां पर आप खुदी start हो जाते हो, और अखिला आदमी बहुत तेज भागता है, क्योंकि टीम में bottle ने को सकता है, custom PC बनाया, मालो तुमारा CPU बहुत तेज अपर RAM बहुत कमज़ोर है, laptop की, तो क्या चलेगा वो अच्छे से, sorry, computer चलेगा, मैंने कर ले, load नहीं उठा इसले करी थी, employment, small business, big business और investor वाली, rich dad, poor dad आपने अरगर किताब पढ़ी हो, उस व्यक्ति, वो व्यक्ति author जो है, वो बोलता है कि काफी लोग है न, employment करेंगे, small business करेंगे, क्योंकि उन्हें वो अच्छा लगता है, या फिर stability देता है, समझ मारू, small business जो कर रहा है, वो अपन काफी बार ऐसे काम किये, यह author अपने शब्द बोल रहा है, मैंने काफी बार ऐसे काम किये, जो कि इन दोनों field से related थे, मेरे को अच्छे नहीं थे, rich dad, poor dad बोलता है, मेरे को किताब लिखना ही अच्छा नहीं लगा था, मैंने किताब इसलिए लिखी थी, क्योंकि मुझे पै अच्छा कोट है, अगर वो कुछ ऐसा ऐसा है, मैंने को एक बार याद करना पड़ेगा वो कोट, यह good assets related कुछ था, कि sometimes you have to do what you hate for buying things, यह buying assets that you love, दुबारा बोलू, something, sometimes, you have to do what you hate, what you hate for buying assets that you love, चीज समझ में आगे, या इस मतलब सबको समझ में आगे हो, कभी-कभी आपको ऐसे काम भी करने पड़ेंगे, जिसमें आपका बिलकुल मन नहीं है, पर वो आपको ऐसी assets दिलवारे होंगे, जो आपको पसंद होंगी, आपकी मन पसंद कार, आपकी मन पसंद घर, आपके मन शौक पूरे हो रहे होंगे, तो वो author उसमें कहता है कि यार, मेरा भी मन है, मैं employment करूं, काफी बार आपको अच्छी जॉब मिलती है, काफी बार आपका small business करने का मन होता है, पर मैं अपना ये चीज़ें करता हूँ, as an investor, investor मतलब आप real estate वगरा चीज़ें खरीद रहे, वो यार, आपका portfolio building होता है, portfolio building in the sense, जब आप first round लेने जाओगे, आप काफी बार देखो कि बड़े-बड़े startups होते हैं, जो कि बड़े लोगों का नाम अपने अंदर रखना चाहते हैं, जैसे कि for example, रतन टाटा हो गये, अरे वाँ, 45,000 great, रतन टाटा जी हो गये, तो आपके क् काफी बार लोग उन्हें अपने portfolio में लेने आना जाएंगे, portfolio मतलब चाहिए वो 2,00,000 रुपे invest करें आपके business में, पर उन्होंने अगर invest किया है, तो उसका मतलब आपके business में दम है, तो जब आप second round of funding के लिए जाते हो ना, ज़रूरी नहीं है, आपको पुराने investory पैसे द funding, तो वो देखते हैं, अरे रतन टाटा ने दे रखा है, मतलब कुछ सोचके दिया होगा, तो अगले का trust बनता है और वो दुबारा देता है, तो काफी बार आप ये देखोगे, लोग अपने first round में portfolio building के लिए अलग लग जगा से पैसे उठा लेंगे, दो-दो लाग, तीन portfolio strong होता है, अगले round में और असानी होती है, तो से अगले round में और असानी होती है, तो कि आपकी brand बन जाती है कि इतने लोगों नहीं इस पे उपर trust किया, इस business के उपर, तेक है, मैं का आगे चले, आगे चले, कॉपी कर रहे हो, जल्दी लिख लो, इस वे क्या कॉपी कर रहे आगे चले, अगर पैसे नहीं हो, कुछ भी करो, प्यूशन पढ़ाओ, social media platform बनाओ, कुछ भी करना पड़े, वो करो, freelancing करो, पर आप पैसे जरूर कमाओ, आप अपने खुट वाले को फ्यूल करो, आज के दिन आप भाना नहीं ले सकते, पापा ने पैसे नहीं दिये, पच पार्ट्विनिटी नहीं थी, राइट, वरना मैं यूपियसी निकाल लेता, हमारे टाइम में पता ही नहीं था, हमें यूपियसी जैसा एक्जाम होता है, मेरे को कमेंट्स नहीं दिख रहे हैं, पर हाई है न, काफी होगे, तुछ बोलते होंगे, बेटा मेरे पास राइट स्टॉक मार्केट के बारे में थोड़ी बहुत बात कर लें, मैंने का कितने बेसिक से उठाऊं यार, इस टॉपिक को, मतलब हम, एकदम बेसिक से उठाते हैं, माले, स्टॉक मार्केट पूरा आता कहां से, एक कंपनी होती है, माले, आज वो स्टार्ट हुई है, उसके खुद वो काम कर रहे है, थोड़े दिनों बाद में उसमें एक टीम हो जाती है, पंदरा से बीस लोगों की, यह उसकी इनिशल स्टेज होती है, इसके बाद यार, आपको इन्वेस्टमेंट ची होती है, काफी लोग इसमें भी इन्वेस्टमेंट ले लेते हैं, फिर आप A funding लेते हो, Series B funding लेते हो, C लेते हो, D लेते हो, E ले लेते हो, आपकी company काफी बड़ी हो गई है, आपकी company के अंदर 1000 लोग काम कर रहे हैं, 2000 लोग काम कर रहे हैं, चीज समझ में आ रही है, अब एक ऐसा point आ जाता है, दस साल के बाद जब आपको और पैसा उठाना पड़ता है, पर यार investor की भी एक limit होती है, आप investor से कितना पैसा उठा हो गया, आपको और पैसा चीए, तब यार आप IPO के लिए जाते हो, IPO का मतलब पते हैं, आप अपनी company के जो shares हैं, वो list कर देते हो, market में डाल देते हो, कि ये लो भई, लोगों खरीद लो, लोग उस पैसे को डाल देते हैं, कि ये लो भई, हमने साड़े 300 रुपे में इसका share खरीद लिया, या 20 रुपे में इसका share खरीद लिया, 80 रुपे में इसका share खरीद लिया, समझ में आ रहे हैं, मैंने का yes, इस प्रकार से वो चीज IPO के अंदर जाती है, और अब वो listed हो जाती है, अब ये IPO वाली जो company ने पैसा चीए, और जो आम आदमी है, वो अपना पैसा बढ़ाना चाता है, एक middle class person या चाहिए किस भी वायर का विक्ती, अपना पैसा बढ़ाना चाता है, तो आपके यार investment options देख लेते हैं पहले तो उससे, पहले कि हम stock में जाते भी क्यों, आपने 100 रुपे कमाएं क्या मैंने आपको कहा था 50 रुपे बचा लेना, अब यह जो 50 रुपे आपने बचाएं इसका क्या करें, कभी भी आप cash नहीं रखते bank में, वो तो खतम हो जाएगा, inflation है, 6% के rate से हर दिन उसकी value कम होती जारी है, तो हम कहीं तो उसे अच्छी जगा रखें, सिर्फ bank में भी कहा पर अपर कमोडिटेज में डाल सकते हैं, कमोड़िते का मतलब क्या है, सोना, चांदी, आप गूड में इनवेस्ट कर सकते हो, आप सिलवर में इन्वेस्ट कर सकते हो, यह चीज़ समझ में आई, भइया,結果, फट्स यह आपका stock ही हो गया, इसी कांदर आता है, आपका mutual funds, अटी समय लाइक कि हमारा है इसी आंतरया तो में में हमने रियल स्टेट्थ के बारे में बात कर लिए क्ट आप अब इस हम इस ने बात करी थी कि कमपनी काफी बड़ी हो गयी है कि मैं दो आपना पैसासा बढ़ाना है तो आप देखते हो, अरे यार, एक company ज़्यादा तफास्ट ग्रो करीगी न, मतलब company के target होते हैं कि यार, आज हम 100 करोड के थे, अगले साल हम देखो 200 करोड के हो गए, तो क्या मैं बोल सकता हूँ, भाई, उसकी growth हो गई, तो मान लो, आज आपने उसका share 100 रुपे में खरीदा और कल को उसका एक share 200 रुपे का हो गया, तो आपने कमाया न, यह margin, आपने कमाया न, यह पैसा, तो this is called stock market, अब यार, जब भी आप stock market में जाओगे, हमेशा बीच में एक broker होता है, यह SEBI का rule है, broker होता है, आप सीधा जा कैसी, बीच में आपका एक broker होता है, और आगे आपकी यह सारी companies होती है, अब क्या आपको इस देश की सारी company उसके बारे में knowledge है, अच्छा यार, मैं ऐसे व्यों पढ़ा रहा हूँ, इसके उपर तो मेरी पूरी slide बन रखी है, मेरे को बस एक second दो, मैं एक file upload कर देता हूँ, मैं वही सोचों में, हाथ से इतना है, भूल गया मेरे पास है, just give me, ok, file upload ओर यह, 40% uploaded, 80% uploaded, 100% uploaded, done, बहुत बढ़ी है, यह दिख रही है सबको, water stock market, मैंने का बहुत है, मज़ा आ गया, इसमें अब और अच्छे से बता पाऊँगा, सबसे पहले मैंने वही बताए, seed मतलब, वही आपके investment rounds हैं, यह early stage of business, series A, series C, फिर उसके बाद आप IPO में चले जाते हैं, आप public market के अंदर आ बढ़ी हो रही है, अब यहाँ पर आपके पास 1000 employee हैं, अब आपके पास बहुत बड़ी company हो गई, तो आप IPO के अंदर चले गए, चीज समझ माई, great, जितनी भी company यार लिष्टेड होती हैं IPO के अंदर, आप ओनी के share खरीच सकते हो, आप जाके एक इस company के share नहीं खरीच सकते टेसला का आप share खरीच सकते हो, समझ बहार है हमें, share का मतलब मैंने का good, उस company का एक छोटा सा हिस्सा, मालो मैंने एक लाग shares बना दियो उस company के, तो मैंने एक लाग छोटे छोटे हिस्सों में divide कर दिया, तो अगर मुझे company की valuation निकालनी है, तो मैं क्या करूँगा, अच्छा एक share शाड़े 300 रुपे का है, multiplied by एक लाग उस पूरे company की valuation आ गई, चीज समझ मैं आ गई, बीच में यार हमें ये broker ची होता है, अगर हम अपना पैसा लगाना चाते हैं, आगे चलू, बहुत basic बेसिक है, मैं ज़्यादा समयनी लगाना चाता है, इसमें, great, अब यार आप मे future में grow करेगी नहीं करेगी, market इसके favor में है नहीं है, पर यार ये सारी चीज़ें देखने के लिए आपके पास जिंदगी में समय ची है न, हो सकता आप एक engineer हो, हो सकता आप एक doctor हो, हो सकता आप एक lawyer हो, आपके पास दिन में आधा एक गंटा बचता है, खुद के लिए वो भी family को देना होता है, तो क्या आप इसको समय दे सकते हो, से भी यार यहाँ पे आपकी ruling body होती है, जो की govern करती है, सारी चीज़ें अच्छी चल रही है नहीं, से भी के according, एक साल के दोसुए हिस्से में भी transaction होती है, stock की, पूरे दिन trading चलती है, क्या आप हर company को track कर सकते हो, नहीं कर सकते, it's not possible, that's why कुछ लोग बीच में आ जाएंगे, जिन्हें हम बोलते है mutual funds, mutual funds क्या होते हैं, यह houses होते हैं, mutual fund houses बोलते हैं, यह क्या कहते हैं, अरे यार, रमेश, तुम्हारे पास 100 रुपे हैं, तुम 100 रुपे मुझे दे दो, जो तुम stock market में डालना चाहते हो, यह 100 रुपे में company number A में 50 रुपे invest कर दूँगा, company number B में 10 रुपे invest कर दूँगा, company number is में 5 रुपे invest कर दूँगा, इस company में 10 रुपे invest कर दूँगा, और आपके सारे पैसे को वो अलग-लग जगा पे invest कर देगा, क्या मैं बोल सकता हूँ, इन fund houses के अंदर पढ़े लिखे व्यक्ति बैठे हैं, जिनके पास शायद आपसे better knowledge है, तो वह कहते हैं, आप हमें अपना पैसा दो, हमने market study कर रख है, हम आपका पैसा अच्छी जिगह पे लगाएंगे, बदले में क्या लेंगे हम, वो बोलेंगे, मान लो कल को आपको इन में से 15% return मिलता है, इसको हम बोलते हैं, mutual fund, mutual fund, देखने से तो अच्छी चीज लग रही है ना यार, पर मुझे ये बताओ, आप में से काफी relatives होंगे न, जिन्होंने बोला होगा, हमारा तो पैसा डूब गया भी, stock market में, बेटा stock market से दूर रहे ना, ये बहुत गंदी चीज है, क्यों डूबता है, Warren Buffett ना नाम सुना यार सबने, stock market का बादशा बोला जाता है, जैसे हमारे इंडिया में जुन-जुन वाले हैं, वो वर्ल्ड के हैं, उन व्यक्ति ने एक कोट गिया, क्यार, stock market में, कोई भी व्यक्ति पैसा नहीं डूबा सकता, वो इतना पढ़ा लिखा, आदे में ऐसे कैसे बोल सकता है, जब आपके पड़ोसी या आपके घर में, किसी के stock market में पैसे डूबे हूँ, इसलिए बोला है यार उस व्यक्ति ने, एक है Bombay Stock Exchange, इसके अंदर जो Index होता है, उसका हम नाम बोलते हैं Sensex, सुना है News के अंदर, Sensex आज इतने से बढ़ गया, इसके अंदर जो होता है, उसका हम बोलते है Nifty, यहर आप देश की हालत कैसे बताओगे, कि आप अच्छा कर रहे हूँ या बूरा कर रहे हूँ, कोई Index होना चीए न, जैसे करोना के अंदर अगर, हमारे शारे के सारे जो Company थे, उनके Shares की Value कम गई, हम बोलते थी न, Sensex नीचे चला गया, तो देश की जो Top 30 Companies होती हैं, उनको हम Track करते हैं, जो Top 30 Companies हैं, और Nifty के अंदर आप Top 50 Companies को Track करते हो, और इनकी जिस हिसाब से, Valuation Market Cap उपर नीचे जाती है, हम बोलते हैं, अरे इसका Price भढ़ गया, या Sensex आज 2% नीचे गया, आज ये 2 Points समझ पारे हैं, हम क्या बोल रहे हैं, भाईया, Decide कौन करता है, Top 30 Companies में कौन आएगा, मैंने कहा, उसकी Valuation Decide करती है, क्या मैं बोल सकता हूँ, एक Company के एक Share की कुछ Value होती है, One Share has some Value, येस, तो इस Company का Market Cap क्या होता है यार, Market Cap होता है, उसका Total Value, कि Total Number of Shares कितने थे उसमें, Number of Shares into Value of One Shares, समझ मैं आगया, कोई Basic, वही जो मैंने बताया था, जितने भी एक Share की Value into Total Number of Shares, तो जिसका सबसे बड़ा निकल के आता है, वो Top 30 Company में आ जाता है, जैसे First Number पे मालनो Reliance आ गया, Ambani जी का, समझ में आया है, इसी प्रकार से सारे के सारे Listed हो जाते हैं उसमें, अब इसका अच्छा बात बता है क्या है, सब Yes Bank की कहानी जानते हैं, Yes Bank पहले Top 50 के अंदर आता था, पर जैसी Yes Bank bankrupt हुआ, वो Top 50 में से हट गया, उसकी जगा कोई और आ गया, तो एक तरह से यह हमिशा आपको Top 50 Dynamic Companies की बताएंगे, कि आज भाई Top 50 में कौन है, उनका क्या Index वोगेरा चल रहा है, चीज़ समझ में आ गई, मैंने का, ओके यह चीज़ भी क्लियर है, मैं आपको एक कुछ फाक्ट बताता हूँ, हमारे पूरे देश की GDP पता है आपको, अट इस थ्री ट्रिलियन डॉलर, तीन ट्रिलियन डॉलर कितना होता है यार, यह होता है 210 लाख करोड, 210 लाख करोड, इतने रुपे होता है, 210 लाख करोड सुणने में बहुत बड़ा माउंट लगता है न, एक सेकंड गूगल करना, आपकल की वैलवेशन किया है, इसके अंदर जो पहली है रिलाइन्स, रिलाइन्स की पता है, खुद की वैलवेशन कितनी है, 10 लाख करोड, मुझे बताओ, 10 लाख करोड इसका कितना प्रतीशत है, पूरे कंट्री का, क्या मैं बोल सकता हूँ, 5 प्रतीशत है, इसी प्रकार से जो सेकंड नमबर पर है, क्या मैं बोल सकता हूँ, उपर की जो टॉप 50 कंपनी है, वो देश का मेजर पैसा निकाल रही है, अबे हाँ या ना, जब एक रिलाइन्स, पूरे देश जो कमाता है, उसका 5 प्रतीशत कमा रही है, हम उपर के टॉप 50 जब पकड़ेंगे, तो एक तरह से वो पूरी GDP हो गई, क्या मैं इस प्रकार से कुछ बोल सकता हूँ, क्या मैं एक चीज ये भी कह सकता हूँ, यार हमारा इंडेक्स होते हैं, चाहे सेंसेक्स हो या निफ्टी हो, वो डाइरेक्ली प्रपोर्शनल टू होते हैं हमारी देश की जो हालत है, येस, पर इसमें यार एक चीज का थोड़ा फरक है, फरक ये है, जैसी करोना हुआ था, करोना पता है सबको, आपका स्टॉक मार्केट का इंडेक्स एक दिन में ड्रॉप हो सकता है, पर महीं पर GDP है, क्या वो एकदम से गिरती है, नहीं ये थोड़ी ग्राजुवल प्रोसेस होता है, अब यार आपको मैं कुछ हैना स्टार्ट्स बताना चाहूँगा, जैसे आपको कासी मज़ा सहा जाएगा, ठीक है? जो Bombay Stock Exchange है, ये 40 साल से ज़ादा बुड़ा है यार, National Stock Exchange बाद में बना था, जब 1979 में इसकी शुरुवात हुई थी, तो सबसे पहले हमें कुछ base value रखनी थी, तो हमने 100 रुपे रखी थी, 1989 में ये value 760 रुपे हो गई, रुपे नहीं हो गई, 760 बोलते हैं इसको, मैंने एक bag में रख दिया, माल ले वो 100 रुपे है, ठीक है, तो कल अगर ये 101 रुपे बढ़ा, 101 रुपे हो गया, तो क्या मैं बोल सकता हूँ, यार हमारा पूरा जो index है, वो 1 से बढ़ गया है, चीज clear हो रही है, तो हमने 100 को अपना शुरुवात, एक तरह से reference point माना, इसका मतलब ये नहीं है, कि 100 रुपे थे, ये चीज समझ में आ गई, उसके बाद जैसे हम 1999 में आया, ये 760 बन गया, 3686, फिर जैसे ही मैं 2009 में आया, यही बन गया 10348, जैसे ही मैं 2019 में आया, यही बन गया 39140, और फिर जैसे ही करोना आया था, 2020 में ये ड्रॉप हो गया, कैसे, 32424 पे, अब यहाँ पर आप एक चीज नोटिस कर रहे हूं, मान ले जो मैंने 100 रुपे इन्वेस्ट किये थे, अगर मैं करोना का lowest point भी पकड़ू हूं एक तरह से, 32 के भी नीचे वो गया था थोड़ा सा, क्या मैं बोल सकता हूं, मेरा पैसा कितने गुना हो गया होता, how many times, 324 times, कितना गुना मेरा पैसा बढ़ गया भाई साब, 40 साल के अंदर, क्या तो मैं यहाँ पर फाइदा दिख रहे हैं, जैसे मैं एक छोटा से एक्जाम्पल ले लेता हूं, CAGR होता है, अगर हम stock market का CAGR देखें, stock market में भी मैं Sensex का देख रहा हूं सिर्फ, जो उपर की top 30 कंपनिया है, उपर की top 30 कंपनियों का सबसे कम होता है, बताओ क्यों, मुझे बताओ क्यों, क्योंकि यार उनमें growth रहने का ज़्यादा potential नहीं है, चीज समझ पारे हो, अब जिस बच्चे के 98% आ रहे हैं already, वो 98.5 ही ला पाता है न, पर वहीं पर मान लो एक startup है, जो कि अभी जश्ट बच्चा है, पर उसमें grow होने का बहुत heavy potential है, जो बच्चा जिसके अभी 70% आ रहे हैं, जना वो तो 90% पर जंप मार सकता है न, तो होता क्या है, जो आपकी नीचे की company हैं, वो आपको पता चल रहा है 17% return भी दे रही हैं, 20% return भी दे रही हैं, पर जो उपर की 20-30-50 company होंगी, वो आपको सबसे कम return देंगी, पर क्या मैं बोल सकता हूँ, वहाँ पर आपका पैसा सबसे ज़्यादा safe है और stable है, क्योंकि बड़ी company एकदम से निगरती, पर छोटा startup एकदम से गिर सकता है, तो छोटे startups में risk ज़्यादा होता है, तो return ज़्यादा होता है, इदर risk थोड़ा कम होता है, तो return भी कम होता है, क्या यह हमें basic vibe समझ में आ गई? मैंने का okay, अब मैं जो चीज बता रहा था, उस पे हम वापस आ जाते हैं, sensex जो है यार, पिछले 40 साल का अगर मैं average देखूं, तो इसका जो CAGR है, ठीक है, CAGR का मतलब क्या होता है, compound annual growth rate, वो लगबग 15 प्रतीशत का आता है, 15 प्रतीशत का मतलब आप समझते हो, 15 प्रतीशत की शक्ती बताऊं आपको, अगर आज आप 1 रुप्या लगाते हो, तो आज से 40 साल बाद ये कितना रुप्य हो जाएंगे, I'm not sure, लगबग 260 रुप्य के करीब हो जाएंगे, after 40 years, जेक है, अब मुझे इसमें एक चीज़ और बताओ, 60 रुप्य तर ठीक है, क्या मेरा पैसा 260 को ने बढ़ गया, मैंने का बिलकुल नहीं, क्या मैं बोल सकता हूं जनाब महिंगाई भी बढ़ी है, महिंगाई की हिसाब से बढ़ी है, लगबग 6 परसेंट का यार अगर मैं इंफलेशन मान हूं, तो जो चीज़ पहले 1 रुपे की मिलती थी, आज के दिन 40 साल बाद वो चीज़ 10 रुपे की बढ़ती है, तो क्या मैं बोल सकता हूं, अगर महिंगाई को भी मैं अकाउंट में रखों, डिवाइड करना, एक तरह से मेरा 26 टाइम्स पैसा हो गया, इस इस दा पावर अफ टॉक मार्केट, पर यार यहां पर आपको एक चीज़ और समझनी पड़ेगी, अगर यहां पर चालिस की जगा आप सिर्फ दस साल रखते हो, तो यह एक रुपया सिर्फ चार रुपय होता है, बहिया कैसे, इंट्रेस्ट पढ़ा है बच्पन में, छोटी क्लास के अंदर आया था, कोई बात नहीं, अगर भूल गए हो, आप गूगल कर सकते हो, गूगल नहीं तो आप उपर सिधा गूगल पर जाके कंपाउंड इंट्रेस्ट कैलकूलेटर लगा सकते हो, आपको सारी कैलकूलेशन अपने आप पता चल जाएंगी, सेंटिंग भी सेम है, अगर आप अपना पैसा, इनफाक्ट सेंसेक्स का मैं आपको कर्व दिखाना चाहूंगा, शुरुवात सौ से हुआ था वो 1979 में, यह मैंने आपको यहाँ पर चार्ट बना की दिखाया था, अगर डूबता है तो, दो से तीन साल का मतलब यह समझो, कि मान लो एक व्यक्ति है जिसने इस टाइम पे पैसा खरीदा, पैसा मतलब आपने एक शेर खरीदा, एक शेर की वैल्यू दो सो रुपे मान लो, फॉर एग्सामपल यहाँ पे, कि दो सो रुपे में उसने एक कंपनी का शेर खरीदा, उसने अपने पास रखा और वो देख रहे हैं कि यार ओहो यह तो कि अगर मैं यहां पर अपना पैसा डालता हूं और यहां पर लाश्ट पॉइंट चेक करता हूं और इन दोनों के बीच में स्ट्रेट लाइन बनाता हूं कुछ साइंस के बच्चे समझ पा रहे हैं इसका जो स्लोप है वह आपका पंदरा प्रतीशत है कि अगर मैं आज के दिन अपना पैसा डाल दो अच्छा मेरे को एक यह चीज़ बताओ आप अपने मम्मी पापस से बैटर लाइफ जी रहे हैं नहीं इनका इन टम्स ऑफ रिसोर्स जो उनका बच्पन था आपका बच्पन बैटर है क्या मैं बोल सकता हूं आपकी जो नेक्स ट्रेडिंग भी चैसी कुछ चीज़ें होती हैं काफी सारी चीज़ें जो मैं कवर करना चाहता हूं अभी मैंने थोड़ी देर पहले एक समझाया था मार्केट का याद आ रहे तुम्हें कांपर लिखा था मैं खुद बूल गया जहां पर मैंने दिखाया था कि ओके यार प टॉप निफ्टी कंपनीज हैं ये एक तरह से पूरे देश का बता रही हैं कच्चा पिटा कर्चा चिटा कच्चा चिटा येस मैंने का ओकी क्या मेरा इंडिया गुरो करेगा मैंने का डेफिनेटली करेगा हम यूथ नेशन हैं हमारी नेक्स जनरेशन हमसे बेटर लाइफ जी रही होगी डेफिनेटली करेगा इस चीज़ पर तो हम बैट कर सकते हैं मैंने का करेगा पका करेगा आप पिछले 20-30 साल देखलो हम ग्रो कर रहे हैं मागी भी ग्रो करेंगे अंटिन अनलेस कोई बड़ा न्यूक्लियर वाम हमारे उपर ना फट जाए पर उस पर्टिक धर भंगये या कोई डिंजीज हो गई क्योंकि उस क्या होता है production करने वाले लोग्वाग पर कंजंप्षन करने वाले लोग दोनों रिडिउस हो जाते हैं अधो प्रोडाक्शन नी ओर八 । तभ आप loss करे होते हूं पर उसLaughter में अर कहीं भी पैसा safe नहीं या बेंक मेवी पैसा सेफ नहीं है फिर तो इंफलेशन चड़ जाता है हिस्ट्री चाप्टर तुम पढ़के आई हो ना इन फिलास में तो यू का तो यू का तो फॉर्टी येर्स ऑफ स्टॉक मार्केट वेरी सेफ बाकी अपने खुद की इच्छा क्या नुसार रहे हैं मैं किसी को अगर आप एक नौलेज इंवेश्टर हो नौलेज इन धासेंट वह वेकती आप जिसके स्टॉक मार्केट को लेके थोड़ा बहुत उछने पढ़ रख़ा है और दो कुछ किताबें जिन्हेकर काफी किताबे बतायाती है मैं प्रोमोशन नहीं कर सकता है यहां पर शायर किसी और के प्लाटफॉर्म पर नहीं तुम्हें बताविए काफी किताब है है तो कमेंट्स में नहीं दिख रहे किसी के है तो चलो मैं आगे चलता जाता हूँ तो यह सारी चीजे मैंने आपको बताई तो अगर आप स्टॉक में जाते हो तो लंबे टाइम के लिए पैसा लागा हो और आप डेफिनेटली बहुत अर्न कर रहे होगे अभी मैंने आपको दिखाया चालिश साल में आपका पैसा 26 टाइम्स हो गया अगर मैं हिस्ट्री के फै अपनिया रिलाइंस है तो इस प्राक्टिस के थोड़ान काफी लोग है जो कि 25-25 परशेंट से उपर रिटर्न भी लेके आ जाते हो 25 परशेंट रिटर्न ने बहुत बड़ी वाल्यू होती है compound interest calculator में जाना और एक homework करके आना आप 14% interest लेना और उस पे 40 साल की compounding लगाना किसी भी capital वैल्यू पर और एक आप लेना 25% की value और उस पे 40 साल की compounding लगाना आप देखो कि जमीन आसमान का difference दिखेगा आपको चीज़ समझ में रही पर यार इसमें एक drawback है पहला ये एक full time job होत है कि और दूसरा कि ना पैसा डूबता भी है इसमें इनसेंस आप कभी या तो आप एकदम प्रो बंदे हो यार कि जिन्दगी में आपके पास एक यह priority कामों में से है तब आप इसे करो और यह चीज मेरे गुरु जीने मेरे को बहुत परफेक्ट बता दे थी पर पास लाइफ में इतना समय नहीं होता कि मैं इंडिविज्वल स्टॉक को ट्रैक कर रहा हूं तो मैं अपना पैसा दे देता हूं यह लगाने जहां लगाओ क्योंकि मेरे पढ़ने से पहले मेरे पापा ने पढ़ा था और ऐसा नहीं कि हमारा कोई पापा को सारी चीज़ें पढ़नी अच्छी लगती है अर्थ साश्तर भी पढ़ लिए उन्होंने सरकारी ऑफिसरें पर जबर्जिस्ती लॉयर की डिगरी भी रखी है मतलब यह पामिस्ट्री होती है हाथ देखना यह भी पढ़ रखा है उनको बस शौक है बच्पन में ट कापिटल देता हूं मैं खुद इन्वेस्ट करता हूं अपना मेजर इन अब इसमें आपको पैसे का मिलते हैं जैसे अभी करोना था करोना के अंदर कुछ लोगों ने दबा के पैसे कम आया उनमें से एक हम भी है किस प्रकार से यह एक कापिटलिस्ट वर्ल्ड की खराब व कि मतलब कंपनी का नया सीओ कौन है कोई मेजर डिसीजन तो नहीं लिए क्या एक और यह अपना में हेड़कॉर्टर वगरा जैसे होते हैं फिर उसके साथ में साइड़ वरांचे वगरा खोल रहे हैं क्या कोई मेजर स्ट्रेट स्ट्राटजी में बदला हवारा है क्या पिर अभी बेच दो अभी आपका शेर 600 रुपे का है पांच दिन बाद हो सकता है dangerous बेचने लग जातें सारे लोग बेचने लग जाते हैं एक दम से इसको हम बोलते हैं बियर ओहो सब सब पढ़के वैठें आज के आम एकदम से आपका मार्केट में ड्रॉप आता है जब यह ड्रॉप आता है यही आपके लिए सबसे लुक्रेटिव डॉमेन है तो हुआ क्या यार आपका जो स्टॉक मार्केट है निफ्टी में मैंने पैसे डाल रखे थे एकदम से डाउन गया तो जो गरीब विखती होता है जिसके पास अभी खाने के भी वांदे हो रखे है मतलब उसको सैलरी नहीं मिल रही है तीन-चार महीने रुक गया है तो वह ऐसे में अपने स्टॉक्स बेजता है और वहां से अपना पैसा निकालता है तो हो सकता है यार जो ची है एक कैपिटलिस्ट क्या करता है जिसके पास सेविंग्स होती है वो खरीद लेगा दुनिया भर का इन फाक्ट जब मैंने अपना कोर्स करा था श्टॉक मार्केट का तो उसमें यूं बोलते थे कि भई जितना है पूरी जान लगा दो पूरी जान मतलब उन्हीं भी का था है वो बागी चीज़े बेचनी पड़ें पर यहां पर खरच करूही तो इसमें क्या होता है आप सबको पता था हम सबको पता था करोना एक टेंपरेरी करोना तहबी है अप्रेट यू क्योंटीमार था है वude आ७ टेंपररी बेसिस के लिए आया उस टाम हमने बहुत-ज्भ बादब बलकिंग मिली हम हर दिन बॉल ज हम हर दिन चैना फो जाना चल रहा था यह यह लाजका हो सब दोड़ यह ना पूनेटियोगा पूर्चेस आई थी 2008 में जब रिण सेश्टन हाए था भी करोना में मिलिया 2020 के पुхा डृत सब्सक्राइब देखो कि लगबग एक डेकट में आपको एक ऐसी अपॉर्चुनिटी मिलती है अब कैपिटलिस्ट देखो कैसा आदमी है अपॉर्चुनिटी बोल रहा है करो ना को काफी लोगों ने तो इसको यूं बोलाओगा जी पैसे बरबाद हो गया तो वी आर लेवि अब यह अब यह रेक वाट चीज के बार में बात करते हैं जो कि हमारा डूमेन होता है इंफ्लॉएंसर साइड जिसे आप सोशल मीडिया बोलते हो तीधा सीधा दिरे तीधा अब हम डाबात करते हैं इंफ्लॉएंसर डूमेन इंफ्लॉएंसर आज की दिन मेरे हिसाब से काफी जाधा ओर यूज शब्द भी हो गया है इसके अंदर है आपके सारे प्लाटफॉर्म साते हैं चाहे आपका इंस्टेग्राम हो गया चाहे आपका फेस्बुक हो गया चाहे आपका पुरान टांग का टिक टॉक हो गया यह स आपके इंफ्लेंसर फ्लाटफर्म होते हैं अंदर आप किसी में भी ग्रोव कर सकते हो एक प्रोटिप यह है ऐसे डोमेन के अंदर जाओ जिसे हर एज का आदमी देख सके जैसे कि फॉर एक्जामपल यह मुझे चीज काफी लगती है कि इनको पांस साल हो गए उसके बाद भी मेरे उपर हमेशा एक लिमिटेशन होता है गुरूत करने का क्योंकि आपके एजुकेशन सेक्टर में बच्चे ही उतने हैं मालो अगर मैं जही के सेक्टर को पढ़ाता हूं तो आप 20 लाग बच्चे पर वहीं पर आपने कुछ काफी ऐसे कौमेडियंस देखें जिनके पूरे चैनल पर सिर्फ तीन या चार वीडियो होते हैं और उनके सब्सक्राइबर बहुत जादा होते हैं तीन मिलियन चार मिलियन होते हैं मैंने का भाई साब हम यहां पर कभी कभी दिन के तीन-चार वी तो यहां पर उन्हें लोग जाते हैं काफी सारे लोग उनके बारे में अरे यार यार पलाना बोला जैसे अभी शेक उप्मन्नी हो गए जाकिर खान हो गए यह आपके सारे बड़े-बड़े नाम है मेरा एकदम से थोड़ा मेरे को दिख रहा है बच्चे बढ़ते हुए सबसे पहले आम टॉकिंग अबाउट इसके अंदर सारे आते हैं हमारा इंस्टेग्राम आता है यूट्यूब आता है फेस्बूप ट्रिटर लिंक्डेन प्रोटिप उस डोमेन में जाओ जिसमें लोग जाद हैं अगर आप एक इंफ्लेंसर ही बनना चाहते हो तो वो डोमेंस पकड़े पहले उनको प्राइटी दें जिसमें बहुत सारे लोग है बहुत सारे लोग मतलब आपको एक 10 साल का आदमी भी देख सकता है आपको एक 20 सा हैंसर पांव पचास साल का भी देख सकता है इससे फाइदा क्या होता है आप यहार काफी ज़ादा आई बाल्स को कर पाते हो चीज़ समझमारी हैं जैसे मुझे अपना ब्रैकेट पता है मेरे पच्छे जो जब्रेखते हैं वो زाथा से जादा 16 लेके 21 यह उसके बाद एक वो तीन-चार वीडियो डालते हैं, उसके बाद भी उनके तीन-चार मिलियन सब्सक्राइबर हो जाते हैं, और एक्जामपल मालो हम अभी शेक उपमन्या कोई बात करें, या फिर आज के दिन एक बसी करके भी चल रहे हैं, ये एक फैक्ट है, प्रियार ये चीज़ काफी सेजणफे सासं कटेंगे, वफ़व unload कोमेडियों माद पारो ये पैसा कमाते हैं, और यह प्यसा कमाते हैं, या आपका पैसे कमाती हैं, आपके शोज से सेम चीज़ हो रही होती है यार सिंगर्स के साथ अगर आपको यहां पर स्टेबल रहना है आपको बहुत डाइनमिक रहना पड़ता है आपके स्टेडी कर लो जैसे फॉर एक्जाम पर जाकिर खान की जाकिर खान यार इस विक्ति को लगबग 5-6 साल हो गए है सोशल मीडिया क आपको पता है सिंगर्स को पैसा नहीं मिलता गाना गाने के लिए यह क्या बोल रही हूँ अगर आज आप किसे संगर्स का गाना सुन रहे होते हो तो उन्हें पैसा नहीं मिलता कमा'll गाने और अरे यार आप हमारे क्वयों बुक्नेंगे डेंगी आप हम बंदा आता है वो तीन घंटे गाना गा के जाता है और वो एक-एक नाइट का ठीक है? कि वो तीन घंटे के लिए आए, दो घंटे के लिए आए और इतना पैसा लेके चलेगे तो ये इस प्रकार से पैसा कमाते हैं, तो हर सिंगर का यार काफी बार वो लंबे सीजन के लिए पे चल जाते हैं, कभी-कभी उनका स्पैंसिफ दो से तीन साल के लिए होता है, हाँ या ना? तो उस दोरान वो काफी जादा शोज करते हैं, काफी जादा अपने पैसे वैसे अर्न कर रहे होते हैं, ये एक इन्फुलेंसर साइड की हम बात कर रहे हैं, तो इसी प्रकार से बागे डोमेन होते हैं, आप टेकनिकल साइड में जा सकते हो, टेकनिकल साइड मतलब जैसे की मोबाइल है, मोबाइल एक 15 साल का बच्चा भी देखता है, एक 60 साल का आदमी भी देख रहा होते हैं, ये एक ऐसा डोमेन है, जिसमें काफी सारे आइबॉल्स हैं, तो आपको डोमेन है, साथ में इसमें फिर ब्रैंड डील्स का भी एक स्ट्रॉंग ऑप्शन होता है, योट्यूब आपका एक स्ट्रॉंग इंकम हो जाता है, इंस्टेग्राम हो गया, बेसिकली पूरा सोचल मेडिया की आप बात कर सकते हो, फिर आपके बाकी सारे कितने होल गए यार आपका खुद का एक प्रोडक्शन हाउस कॉमेडियन हो आप, प्रोडक्शन हाउस कॉमेडियन मैं उनको बोलता हूँ जैसी कि आपके हर्श बेनिवाल हो गए, ये खुद की निकाल देते हैं, फिर आपके अमित बढ़ाना हो गए, ये सारे बहुत बढ़िया-बढ़िया व्यक्ति हैं, काफी अच्छे दोस्त हैं, मेरे को तो यार काफी हिल्प करी थी एक टाइम पर, तो ये वो व्यक्ति हैं जो की सोशल मीडिया से पैसे कमाते हैं, इनके में भी ब्रांड डिल्स होती हैं, इनके में भी आपका सोशल मीडिया से अर्निंग होता हैं, पर यार आ पापने किसी क्रियाटर को देखा है आप देखते अरे यार उसके आगे तो बारा मिलियन सब्सक्राइबर है माल लो फॉर एक्जामपल मैंने एक रैंडम ले लिए और उन्हें जो वीडियो बनाया वो आपको लगा कि यार यह तो मैं भी बना सकता हूं ऐसा होता है ना काफे प्रश्ण है मैं भी बना सकता हूं और इसने बनाय और मैंने निए बनाया में जमीन आस्मान का डिफरेंस है समझ रहे हो बैठे बैठे कमरे में बना सकते हो आपको पता चलेगा कि इसके अंदर क्या क्या चीज़े जाती है आपके यार, हम कोटा फैक्टरी की तरह एक तीन एपिसोड का बहुत है अभी सीजन शूट करने की सोच रहा हूँ, जो मैं मतलब तीन सीजन बोल रहा हूं, तीन एपिसोड होंगे आपके एक छोटी टीवी सीरीज होगी, कोटा फैक्टरी की सीम, लगबग दो महीने में हम ट डिपेंडिंग अगर आप 20 मिनट का वीडियो बना रहे हो उतने पेजेज होते हैं उसके बाद में आपकी पूरी टीम लगती है टीम इन दे सेंस आप कास्टिंग कैसे करते हो कौन उसके अंदर रोल करेगा आपके कैमरा कहां से आएंगे कैमरा का मदल यह नहीं आपने दो मो उनका ट्रांस्पोर्टेशन का खर्चा यह सारे यार एक एक डोमेन है और अगर आप देखें तो लमसम लमसम 10-15 लोगों की एक टीम लगती है सारी चीजें शूट करने में अक्टरस के अलावा तो जब आप किसी क्रिएटर को देखते हैं कि अरे यार इसने तो छोटा सा पर बनाकर दे दिया वह 10-15 लोगों की टीम आपको दिखी नहीं आपको यह भी नहीं दिखा कि उसने पीछे कितने पांच लाख रुपे लगाए इसके उपर 10 लाख रुपे लगाए 15 लाख रुपे लगाए एक सिंगल वेडियो के उपर तब जाके उन्हें वह ग्रोथ मि करता है दस मिनट के लिए आपको किसी दूसरी की दुनिया में ले जाता है येस तो आपके दिमाग में स्ट्रेस वगरा होता है वेक्ती देखता है फिल गुड करता है व्लॉगिंग एक ऐसा डूमीन है यार इंडिया के आज की दिन अगर सबसे बड़े व्लॉगर हम देखे हैं वो अपने मोबाइल से शूट करते हैं पते हैं यप कोई गलत बात तो नहीं कह रहा है तो आज सच आपको एक्विपमेंट्स नहीं चीह है मेरे जब तक यार एक लाप स्क्राइबर नहीं हुए थे मेर मैं तो अपने मोबाइल से करता था और मेरा मोबाइल भी था कुछ एमाय का नोट 3 किसी जमाने में जो हता था वह गिर गिरा गया था एक टाइम पर तो कैमरा भी ब्लड हो गया उसका इन फैक्ट आज भी अब हमारे पास टीम है क्योंकि हमें बहुत सारे बंदे होते हैं इ लगा सकते हैं माइक ले रखें सामने भी माइक है बस ठीक है वह आदत हो रखें पुरानी इस ऑफ कन्वीनियन से आपके कभी भी डिवाइसे गैजट्स डिसाइड नहीं कर रहे होंगे कि आप एक इंफ्लेंसर बन सकते हैं आज की दिनियार आपको एक चीज का ध्यान रख जाओ अगर आप उपर के वो दो-चार व्यक्तिव में होना तभी आप कैपिटल अर्न कर रहे होगे अच्छा कैपिटल जिसकी मैं बात कर रहा हूं तो आज के दिन आप अच्छा पैसा कमा सकते हो चाहे व्लॉगिंग हो आप टेकनिकल की बात करो प्रोडक्शन की बात करो कोमेडियन की बात करो सिंगर्स की बात करो फैशन की बात करो कोई भी एक ऐसी चीज जो की बहुत जादा आईबॉल्स अट्रैक्ट कर सकती है को एक अच्छी चीज जैसे कि मेरा हाइस्ट जो वीडियो टाइप जाते हैं वह होता है कि पांच लाख लोगों ने देखा आठ हो यह ब्रैंड डिल्स और यह ब्रैंड डिल्स की जब मैं बात करता हूं तो जनाब आपके सामने शेर करूं तो यह ब्रैंड डील्स अगर आप एक बड़े क्रियेटर हो मतलब आप 10 मिलियन से उपर अब जा रहे हो या फिर आपकी ऐसी व्यूवर्शिप है कि आपको हर व यह एक हैवी अमाउंट होता है तो काफी सारे लोग हैं काफी सारे डोमेंस हैं जहां पर यह चीज़ फंडिंग हो रही होती है यह एक स्ट्रॉंग तो पर यह इस लेवल तक रीच करने के लिए आपको एट लिस्ट तु फूर एर्स लगाने पड़ेंगे मैं इसका बता द आता हूं मैं 300 गाने नहीं गा सकता गाओ किसी और के गाने गाओ खुद नहीं लिख सकते तो वह यह मेर को तो शॉर्ट फिल्म्स बनानी है तो शॉर्ट फिल्म्स बनाओ कुछ भी करो पर आपको इतने डालने पड़ेंगे कि आज के दिन इतना साचुरेशन आ रखा है कि यार आपको मार्केट में राइज करने के लिए अपने फुट्प्रिंट बढ़ाने पड़ेंगे और आपको सारे सोचल मीडिया पर एक साथ काम करना होगा चीज समझ में आ रही है पर आप सेकंड डियर में देखो और यार इसमें यह ध्यान रखो चाया आपको सौ लोग देख रहे हैं फरक नहीं पड़ता हो शुरुआत में नहीं देखते मेरे को शुरुआत के आठ महीने किसी नहीं नहीं देखा था बहुत कम व्यूवर्शप थे यह होता था देड़ कि मैं सिर्फ सौ वीडियो बना पा रहा हूं पर मेरे प्रोडक्शन लेवल अच्छा है मेरे का आज के दिन ओडियन्स जाद है और फिर में आप और अपने क्वालिटी बढ़ा रहे होगे शायद आप मल्टिपल चैनल कर लो तो आप अकॉर्डिंगली आगे चलते जा सकते चीज समझ मारी है तो फिर यार आपको अपने आपसे पूछने हैं आप उस पर्टिकलर सेक्टर में क्यों आना चाहते हो आज के दिन हमारे कितने मेरे पांच यूट्यूप चानल है उन पांच में से मैंने तीन को मॉनेटाइज भी नहीं कर रखा आज के दिन कर्यां करें में तेरा पैसा कमाना है वहां से टॉप प्रै ंपनी कक्षा में अपना जो कॉलेज कि्या नाम है है ज traumat अटना कॉलेज अपना कॉलेज चानल मॉनेटाइज हुआ निया है यह अपने सारे फर्सट डे पर इन्होंने अपने क्राइटीरिया फुल्फिल कर दिये थे मॉनेटाइजेशन के, मॉनेटाइज नहीं है तो हमारे और ना कर रखे हैं मैंने तो आपको देख यार एक लाइफ में एक शब्द होता है पैशन बहुत ज़्यादा ओवरेटेड है, सुपर ओवरेटेड इसका मतलब होता है, तो सफर दो तीन बार वीडियो में मैं अल्टाड़ी बता चुका हूँ आज फिर से रिपीट करता हूँ इसका मतलब होता है to suffer बट तो सफर फॉर वॉर्ट इसका मतलब यह नहीं होता तो सफर फॉर वर्थवाइल कॉज आपके फ्रीडम फाइटर्स थे यार एक किताब पड़ी थी मैंने उसके अंदर लिखी थी है लाइन की फ्रीडम फाइटर्स थे उनको ते यार कोई मजा नहीं आता था किसी और के लिए अजादी के लिए लड़ना जेल वगेरा में जाना पर उसके बावजूद भी वो काम करते थे काफी लोग आप देखते हो कुछ एंजियोज में काम करते हैं कुछ जादा पैसा वैसा नहीं मिल रहा हुता पर फिर भी कर रहे होते है कुछ लोग कम पैसा मिलेगा तब भी एक काम कर रहे है क्योंकि उन्हें अच्छा लग रहा है वो काम करना वो इसलिए करते हैं क्योंकि उन्हें वो लगता है कि यार उनकी जिंदगी के पाइम के वर्थ वाइल है वो समझ में आ रहा हूँ आज से तीस साल बाद जब आप अपनी जर्णी पर मुड़के देखो तो आप कुछ लगे वाइयर क्या बंदा था मस्त लाइफ जी मज़ा आ गया आपकी लाइफ की वही वर्थ है कि आपने बाकी लोगों की लाइफ में क्या वैल्यू अडिशन किया मैंने कुछ वैल्यू अडिशन किया आज मैं इतना मेरे को यह प्रिवलेज मिल रखा है और मेरे लिए बहुत बड़ी बात है मेरे लिए एक तरह से ग्राटिफिकेशन वाली चीज हो जाती है यह यार आज 40,000 बच्चे मैंने नहीं सोचा था मैं यार कॉलेज के बाद 40,000 बच्चों को बढ़ा रहा हूं और पढ़ाना भी नहीं सोचा था सोचे तो कुछ और ही थे कि लॉन टैनिस में जाना है उसके बाद में यह सोचा था ओक यार इंजिनियरिंग में यह एक अच्छा पाकेज लेना है फिर सोचा था यूप्यस यह तो कभी लाइन में भी नहीं था आप क्यांघ्र करें ञ़िए और वो फिर आपको लगता है यहां अपन लाइफ में कुछ कर रहे हैं कुछ मीनिक्वल कर रहे कुछ अच्छा कर रहे हैं कुछ अंट्रेस्टिंग करें नया-nया कुछ रोज आपको सोचना पढ़ रहे हैं और आपके साथ चीजें अच्छी ह से एकषे से कवर करना जाओंगा एंफलेंसर मार्केटिंग को और अच्छे से अभी कवर करना जाओंगा को ही अग्टरण फैसीव उंट्स यार वही होते हैं अग्टरण वह होते जिसमें की रिलाइंस कंपनी जैसी यह हैं टॉप फाइफ फिफ्टी की लिस्टिंग है माले फॉर एक्जांपल यह सोला यह आज की निया है यार आज के दिन वन पर रिलाइंस आ रखा है मैंने एक पुराना स्क्रीन शॉट यहां पर डाला है तो माले वन पर जो होगा उसको मेजॉर मैं पता नहीं क्यों लिख रहा हूँ इसको 7.6 रुपीज मिल गया इसको 6.55 इसको 6.45 देख रहे हो जितनी कम उसकी रैंकिंग है उतना कम उसमें पैसा डलता है तो मालनों आपके पास आज के दिन 100 रुपे तो आपके 100 रुपे का 7.6 रुपी सबसे बड़ी कंपनी में जा जाता है तो ऐसे में अब कोई फंड मैनेजर नहीं लग रहा है और आपके जो रिटर्ण थे हैं वो टोटली आपको मिल जाते हैं मैं हमेशा अपना पैसा पैसे फंड में डालता हूं क्योंकि मेरा मानना है मार्केट को कोई प्रडिक नहीं कर सकता आपको पता था करोना आन अपने पैसे फंड में डालते हूं Mैंकिसी फण अक्टिव फंड में नहीं डालता काफी जादा स्टेवल होते हीतै और आप अपना पैसे 2-2 टाइप की चीज होती है ऐक होता है इसमें सिप अमांट एक होता हैeren turns सिप अमाउंट का मतलब यह होता है कि आप मंथली उसमें कुछ डालते रहते ओं या आपने 5000 पर महिने डाल दिया या आपने 15000 पर महिने डाल से आप उसमें उसको हम बोलते हैं एक बार में पैसा डालना इस लंप सम आप अपनी मंथली सिप डाल सकते हूं और यह पांच-पांच हजार रुपए है आपको पता नहीं चलेगा किस प्रकार से बहुत हैवी बल्किंग बन जाएंगे तीस साल चालिस साल बाद एक छोटा सा एक्जामपल मैं आपको बताना कि इसमें चाहूंगा भी मैं यार बस बीच-बीच में ना कुछ चीज़ें भूल जाता हूं फिर बाद में याद आती हूं यह चीज़ भी कवर करनी थी यह भी करनी थी जलो बैठे रहते हैं आज हमारे पास पांच गटते हैं मालो यार 50 लाग की है आज आप उसको नहीं खरीच सकते आपका यूँ है यार मैं 30 साल काम करूंगा और एक्जामपल जो एक नॉर्मल आदमी सोचते हैं और 30 साल बाद मैं इस गाड़ी को लूँगा क्या मैं बोल सकता हूं महिंगाई भी बढ़ेगी 6% inflation से भाया मैं inflation है ना समझ नह गाड़ी 30 साल बाद 2.87 CR की हो जाएगी अब आपको अगर आज से 30 साल बाद एक गाड़ी लेनी है luxury तो 2.87 CR हम कहां से लेका है अगर मैं आपको बोलूं कि जनाब आप 4.33 लाक्स रुपीज एक बार में जमा कर देते हो आज के दिन और उसके बाद निफ्टी में डाल देत हो 15% के return पे 30 साल बाद आपको यह amount मिल जाएगा चीज समझ मारी है आज तुम बैंक में 4 लाक रुपे डाल के आ जाओ 30 साल बाद तुमें 2.87 CR मिल जाएंगे अगर हम history के stats देखें तो निफ्टी इंडेक्स से पर मैंने का ओके आपके पास और कम पैसा है आपके पास जूनियर निफ्टी में डाल दो जूनियर निफ्टी मतलब जो पचास से आपके बाद की companies होती हैं उनको हम सौ तक की बोलते हैं मैंने का 17% return आपको दे रही होंगी जूनियर निफ्टी बैया मेरे पाइटने लाख लाख के बाते नहीं मैं पैसे नहीं में बच्चा हो मैं मैं का ट्यूशन करा सकते हो महिने के 5000 कमा सकते हो ट्यूशन से अगर आप 5000 पर मंद आज डालना स्टार्ट करते हो तो साल के 30 सालवाज आपको 15% return पे वही निफ्टी 2.87 CR दे रहोगा आपको 2.87 करोड़ पती बना रहा होगा चीज क्लियर है इन फैक्ट इसको एक और छोटे एक्जामपल से मैं लेके दिखाना चाहूंगा मालो यार आपके नाना जी ने 1979 में 200 रुपे डाले होते बैंक के अंदर पर मंत डाल सकते हैं चीक है और हर साल वो 10% अपना बढ़ात बेसिकली मैं महिंगाई के हिसाब से जा रहा हूं क्योंकि सालरी बढ़ती है और 10% आपकी सालरी हर महीने हर साल बढ़ती है तो मैंने इन्वेस्टमेंट भी 10% बढ़ा है सालरी के हिसाब से बढ़ता जाएगा इस प्रकार से अगर आप 2019 तक इन्वेस्टमेंट करते रहते वही 200 रुपए पर मंत के हिसाब से जनाब आज आप एक करोड़ पती होते 1.48 सियार कंसिस्टेंट कंपाउंडिंग स्वाद दिलाती है आपको करोड़ पती बनाती है तो इस वेरी इंपॉर्टेंट चीज क्लियर हो रही है आप यार लाइफ में कितना ही कमा हो आप साथ में अपना पैसा बैंक में नहीं रख सकती है आप अपना पॉर्टफोलियो बिल्ट करते हो पॉर्टफोलियो का बलतलब समझ रहे हो यार मातलो आपने 100 रुपया बचाए आप कभी भी अपने सारे अंडे एक जगा नहीं रख रहे हैं क्यांकि अगर आप एक अंत्रोप्रणोर सोलोप्रणोर हो तो आपको पैसा चीए बैंक में कभी भी दुबारा लगाने करोना के अंदर जो चीज हमारी 30,000 की थी वह एकदम से 50,000 पर 10 ग्राम तक पहुंच गई थी वह इसलिए बढ़ी थी यार उसके पीछे का अगर आपको रिजन पता हो गोल्ड एक ऐसी प्रॉपर्टी गोल्ड एक ऐसी कमोडिटी होती है जिसकी प्राइसे तब बढ़ती हैं जब सेंटिमेंट्स फियरफुल होते हैं जब लोगों में डर होता है जब लोगों का करंसी पेसे ट्रस्ट उठ जाता है तो जैसी करोना हुआ यार स्टॉक मार्केट डाउन क्रैश हुआ लोगों का कैश के ऊपर इतना ट्रस्ट नहीं था तो सेकंड सबसे यार बेस करंसी कौनसी होती है आपकी गल्ड पूरी दुनिया में चलती है गल्ड पैसे ले सकती हो आप उसके बदले तो गोल्ड की मांग बढ़ गई लोग गोल्ड को एक्युमिलेट करने लग गए पता नहीं कौन सी महाम आ रही है हो सकता है पता है कितन किसी देश के साथ ना हो भाई ठीक है पर कहीं दूसरे देशों में आपस में न्यूक्स वजगे तो पता चलेगा आपको गोल्ड के रेट वापस उपर चड़ गये तो गोल्ड एक ऐसी कमोड़ेटी अब इसका मतलब यह नहीं आर कि पचास हजार पर बैठी रहेगी अब फि भी सेम रहेगा वह स्टाटिक हो जाएगी क्योंकि अब बबल बन चुक है ना वह गैप आप वापस फिल करोगी यहां पर समझने का प्रयतन कर रहे हैं पकड़ने की कोशिश कर रहे हैं काफी सारे डुमेनियार यहां पर मैं अभी आपसे डिस्कुस कर चुका हूं लंसम ल लोगोपी करें अ हुआ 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 है हुआ है यह आगे चलते हैं कि इतना टाइम हो गया हम लगभग हमें हैं तीन घंटे के करी रहे हैं है ओके अब यहर मैं कुछ और डुमेंस के बारे में बात करना चाहता हूं ऐसी रैंडम कुछ डुमेंस को पकड़ रहे होंगे ऐसी कुछ सेक्टर्स को पकड़ रहे होंगे बस दिमाग खुलने के लिए ठीक है मालो यार आप एक स्पोर्ट्स एंथोसियास्ट बंदे हो हो सकते हो जिम विम जाना आपको अच्छा लगता है क्या आज के दिन आप अपना जिम रिलेटेड सोशल मीडिया हैंडल खोल सकते हो बीट इंस्ट्रग्राम बीट यूट्यूब इट एनिधर थिंग आप अपना दो तिन साल अपना खुद बॉड़ी पर काम करो आप लोगों को सिखाओ वैल्यू एडिशन करो कर सकते हो वैल्यू एडिशन एक पॉइंट के बाद क्या होगा यार आज नहीं पर आज से लगभग चार से पांस साल बाद आप लाइफ के एक ऐसे स्टेज पर ह बॉगे जहां पर आपकी कुछ फनल जो उनमें कुछ फनल हो गी ब्रैंड डील की एक फनल होगी आपके एडेस सिंस की बैसीकली जो आप आड वगेरा से पैसा घाल ठाल रहे हो गूगल अरट से से तीसरी आपकी फनल होगी हो सकता है आप अपना खुद का जिम खोल लो चौथी फनल आपकी होगी कि हो सकता है यार जनाब आप अपनी एक ब्रैंड निकाल दो ब्रैंड इन दे सेंस या तो आप किसी ब्रैंड को स्पॉंसर कर रहे हो या आपने खुद की लेबलिंग अपनी लगाएंगे तो यह कुछ तरीके हो गए यह मैंने एक जिम का एक्जामपल लिया कि समझ मारी है दूसरा एक और लेते हैं जैसे कि रेश्ट्रों हैं काप में से काफी लोग ऐसे हैं ना कि लाइफ में रेश्ट्रों या कैफे तो जरूर खूलना चाहते हैं यार एक टाइम हो जब अपना रेश्ट्रों हो या कैफे हो या कलब हो रेश्ट्रों के यार मैं आपको पोटेंशल बता देता हूँ अगर आप चाय भी बेचते हो ना रेश्टों तो दूर छोड़ो पर आपका ठेला सही जगा पर लगा रखा आपने तो आज के दिन चाय वाले भी दो दो तीन तीन लाख रुपे तक कमा लेते हैं यह समझ मारी है एक महीने का पर वो वक्ति हैं जो कि दिन के हजार कब बेच अगर आप मुमू भी बेचते हो ना मैं कैसे मुमू वाले से मिला था जब मैं अपने कॉलोज के दौरान था यह उसका पर मंत का पाकेज था बोला यार हम लगबग इतना कमा लेते हैं चोटी दुकान नहीं थी एक बड़ी दुकान थी पर इतनी बड़ी दुकान भी नहीं थी ठीक ठाक दुकान थी समझ पार हूं एक समोसे वाले भहिया की जो होती है आगेस उसकी दुकान का साइज था बारा बाए पंदरा फीटिश टाइप का अंदर आपको सारे डिफरेंट टाइप आफ मोमोस मिलते थी एक मोमोस वाला इतना कर लेता है फिर मैं आपको एकद आप देखते हो कि यार मैंने ऐसी एक दिन रैंडमली पूछा तो उन्होंने कि यार जब हमारे लोज होते हैं मतलब जिस दिन बिल्कुल भी लोग नहीं आते उस दिन हम 50,000 पर दिन का कमाते हैं और अगर हमारा अच्छा है तो हम लाग डेड लाग तक कमा रहे होते हैं कु एक वो भी एच़ के घर होता है लगबक उतने में एक नमल 4 वी एच़ के गए उतने में उसका 4 वी एच़के से थोड़ा तो जजादा हो गया इसकी बालकनी भी थी इतना बड़ा आपका वो कैफे था ठीक है तो वहाँ पे आप देख तो यार आपका एक अच्छा रेवेन्यू जनरेट हो रहे हैं आप 30-40 लाग को भी टच कर पा रहे हो यह आपका रेवेन्यू है पर बाकी अब आपको इसमें से खर्चे निकाल लो कि तब भी एक अच्छी आपकी फनल होती है अब यार मुझे यह बताओ आप बोलो कि भाईया चाय बनाने के लिए भी ठेला चीए मेरे पास 10,000 रुपे नहीं है मुझे यह बताओ आप रेश्टों को रिव्यू तो कर सकते हो क्या आज की दिन ऐसे काफी सारे बंदे नहीं हैं जिन्होंने चानल खोल रखें जहां पर वो जाकी यह बताते हैं कि सडक पर ओमलेट बहुत अच्छा बनता है इस फलाना रेश्टों का यह बहुत अच्छा है आप वो काम कर सकते हैं उसमें तो जादा पैसा नहीं लगता मिनिमम कह रहा हूं इससे कम डालोगे देखो यार लग का फैक्टर है फिर मालो हो सकता है आपने कितनी अच्छी चीज़ पकड़े कि आप एकदम से शूट मार गए 50 वीडियो के बादी पर आप टार्गेट लेकर चलो कि मेरे को 200-300 वीडियो डालने और मुझे कोई नहीं हो सकता है मेरे को 500 लोग भी ना देखें पर फिर भी मैं डालोंगा धीट बनना पड़ेगा फिर आपका second year आएगा हो सकता है आज से तीन साल बाद आपको काफी लोग देखने लग जाए अब आप एक नोन नाम हो आप एक वीडियो डालते हो आपको लाख दो लाख या बह मैं बहुत-बड़ा कैफे चलाता हूं मैं ये वाला कैफे चलाता हूं में क्या बोलूंगा अरे रमीश रमीश तुम तो यार रिव्यू करते हो न ऐसा करो तुम मेरे कै disturb ак के अ कैफे के अंदर आओ और मेरा खाना खाके लोगों को बताओ अच्छा या कैसा है और मैं तुम शौत कit एक साल में तो यार आटसेंस भी ज़यदा कुछ नहीं होता आज के दिन आपने यहीं से अपना पैसा थोड़ा बहुत बहुत थोड़ा बहुत कर रहा है शौरात में ऐडसेंस बहुत कम होता है यार पत 110,000 कमा रहे हैं महिने आप 15,000 कमा रहे हैं तो चार साल बाद, तीन साल बाद मैंने एक ये रफ आइडिया बता दिया, आपके पास अब एक revenue होगा, अब मुझे बताओ, अगर आप ये काम चार-पांस साल के लिए करते हो, तो क्या आपके पास savings नहीं बन जाएंगी, क्या उस savings से अब आप अपना खुद का restaurant खोल सकते ह मुझे बताओ, उस restaurant को जानने वाले लोग भी बहुत होंगे ना, क्योंकि आपके खुद की एक branding strong हो चुकी है, मैंने का yes, तो ये कुछ ऐसे domain है, जो कि आज के दिन भी खोले हुई है, आप कोई भी domain पकड़ लो, ये माइक देख रहे हो मेरे सामने, ये माइक है यार लगभग में अलब सेकंड थर्ड येर में था, ये जैसे माइक है यार, इंडिया के अंदर ये माइक आज से पांच-छे महीने पहले नहीं मिलता था, जैसे कि फॉर एक्जामपल ये माइक छोड़ो, यहां पर ये आपको mixer दिख रहा है, क्या audio mixer है, ये जो audio mixer भी है, ये आ आज से चार-पांच महीने पहले इंडिया के अंदर नहीं मिलता था, तो काफी लोग क्या करते हैं, अमजोन पे इस चीज़ को सेल करना स्टार्ट कर देंगे, मतलब वो बल्क करेंगे, कहीं भार यमाले यूनाइटर स्टेट्स में मिलता है, काफी सारे ग्रे मार्केट्स ह आपके, वो बल्क कर लेंगे 50 यूनिट, 100 यूनिट, उसको लिष्ट कर देंगे अमजोन के ऊपर, अब माल लो ये चीज़ असली में 30,000 की थी, वो बेचेंगे इसे 36,000 में, चीज़ समझ मारी है हमें, तो उन्होंने अपना 6,000 का एक मार्जिन निकाल लिया, इसको हम बोल इसे related channel है, उसने आपको एक camera का review करके दिखाया, camera review करा और आपको वो चीज़ पसंद आई, या फिर माल लो mobile का review करके दिखाया, और काफी बार वो बोलते हैं न, अगर आपको Amazon से खरीदना है, तो नीचे description box में लिंक है, आप उसे जाके ले सकते हो, अब आपकी तो एक mobile purchase मत करो, अगले 24 hours में मालो आपने जाके चाकू भी खरीद लिया, नाइफ भी खरीद लिया, तो उसका 1% depending upon product to product depend करता है, 7% से लेके 11-12% सीधा इस creator के पास जाएगा, तो इसको हम बोलते हैं affiliate marketing, यह समझ माई हैं आपको, जैसे कि for example, मैंने अपनी एक jacket बनाई, जैसे हमने merch खा, और वो merch हमने अपने team members के लिए बनाई, और मैंने सोचा कि यार हम 100-200 piece निकालेंगे से, 100-200 में से 30-40 तो मेरे team members ले लेंगे, जो अब जो 500 बच जाएंगी, उनको मैं list कर दूँगा Amazon पे, आप क्योंकि कोई proper merchandise launch नहीं कर रहें, ना मेरी इतनी बड़ी audience, तो मैंने कहा इसको मैं Amazon पे list कर दूँगा, अब Amazon पर जब आप किसी भी चीज को list करते हो, आपका पैसा लगता है, मान ले मेरी एक shirt है, या hoodie है, जो हमने बनाई, उसको जब मैं Amazon पे list करता हूँ, तो Amazon मुझे 280 रुपे चार्ज करता है पर hoodie, आँजी, तो जब अगर आप कल को मान लो दे तो उसमें से लगबग 280 रुपे के करीब यार, आपने already Amazon को दे दिये, तो Amazon जो आपको free delivery करता है, उसके charges वो काट लेता है पहली, अब ये जो 280 रुपे होता है ना यार, इसका कुछ परती, ये लगबग 17 परतीशत होता है, लगबग, 16-17 परतीशत होता है, इस 17 का 7 तो एक तो होगी affiliate marketing, और एक होगी आपने Amazon पर list कर दिया, आपने अपनी खुद की दुकान कोल दी, और ये दोनों बहुत heavy sources of income होते है, specially listing वाला, मान ले मैं तो सिर्फ 500 unit बेच रहा हूं, तुमने mobile cover देखें, कुछ commodities हैं जिनके लिए आप खुद आओगे, mobile charger, mobile cables, yes, आपको पता है काफी सारी चीजें हैं जो कि चाइना के अंदर बहुत सस्ती है, आपका जो mobile cover जो आप 50, 100, 500, 200 या कभी कभी iPhone के case में 400, 500 रुपे तक का लेते हो, वो असलियत में 15 से 20 रुपे का होता है, काफी लोग क्या करते हैं, अलिबाबा पे जाएंगे, वेबसाइट जानते ह उपर, और उसके बाद यही 15 रुपे की चीज़ आपको 150 की बेचेंगे, Amazon के उपर, अब आप देख रहे हूं कितना पैसा कमा रहे हूं, क्योंकि ये चीज़ एक ऐसी है, उसके लिए मार्केटिंग करने की जरुरत नहीं है, अगर एक मार्केट में नया फोन आया है, तो इ पर्टिकलर जिसने लिश्टिंग करा, उसे कुछ फाइदा हो गया, क्या मैं चीज़ क्लियर हो रही है, ये कुछ डोमेंस है, और आपको लगता होगा भाईया, इसमें कितना पैसा कमा पाते हैं, जो कि सिर्फ एफिलियेट, एफिलियेट मार्केटिंग से 20-20 लाग तक कमा आते हैं, स्वारी एफिलियेट बोल रहा हूँ, लिश्टिंग से, लिश्टिंग से कि उन्होंने अपनी एक शॉप खोल रखी Amazon के उपर और वो 20-20 लाग कमा रहे हैं, पर मंत, ये पर मंत है, और आपको कुछ नहीं करना, लिश्टिंग के बाद, आपने एक बार लगाया, अब बस स्टॉक आपको मेंटेन करना है, कि यार हाँ, दूसरी तरफ से स्टॉक आता रहे, Amazon फुल्फिल्ड का उप्शन में क्या होता है, Amazon ही आपका स्टॉक सम्हाल के रखता है, और काम खतम, अब बताओ ये क्या तुमारी साइड फनल नहीं हो सकती, जरूर हो सकती है, प अब एक और चीज़ के उपर आते हैं, आप मैं से काफी बच्चों का एक डाउट होगा भीया, जिस सहाब से आप बता रहे हो क्या पढ़ाई छोड़ें, नहीं पढ़ाई नहीं छोड़नी है, आप पढ़ाई नहीं छोड़नी होते हो, जैसे कि for example, मानले आज के दिन मैंने वही जो सुष्या शुरुवात में पहले example लिया था, तुमारी 20 लाग की salary है, मैं यह नहीं कहरा, तुमारी 20 लाग की salary है, तो यार आपको life में freedom नहीं मिली, मैं आपको एक व्यक्ति का example देता हूँ, Grant Cardone, आप नाम सुना होगा, आपने, ये भी एक influencer है, Grant Cardone, जाके देख सक कमाया था, आज ये लगबख शायद 50 की उमर में है, 34 कोई बड़ी समझे रहो ना, 34 मतलब काफी लेट जाके इसने अपना कमाया, 34 की उमर में तो आप में से जितने भी majority लोग इंजिनियर बन रहे हो, अगर काफी लोग उसके पास पहुंच जाओगे, आज के दिन ये एक billion ने रहे हैं, और इसकी जरनी बता है कितनी दीरे रही, दीरे इस प्रकार की रही है, इसने का मैंने 34 साल की उमर में अपनी पहली प्रापर्टी लीड जो की 75,000 डॉलर किती, 75,000 डॉलर कितना होता है, पचास अजार होता है, वाह, क्या कर रहे हो, लगबग 50,000 के करीब होता है, ठीक, लगबग 50,000 के करीब की इसने अपनी फर्स्ट, फिर उसके बाद 3 साल बाद इसने अपनी दूसरी प्रापर्टी ली थी, समझ रहे हो, तीन साल ही वेटेड, कि यार यहां से जो कैश आ रहा है, रेंट आ रहा है, उसको इसने अक्यूमलेट किया, और उसके बाद 3 साल बाद अपनी सेकंड प्रापर्टी ली, आज की दिन इसके पास हजारों प्रापर्टी है, क्योंकि यार सिर्फ कमपाउंडिंग की बात नही है, जैसे मैंने सोशल मीडिया में भी आपको बोला ना, शुरुवात के एक-दो साल आपको कोई नहीं पूछेगा, अच्छा, पचास हजार लोग देख रहे हैं हैं, ओ भाई साब, पतास हजार का मारका हमने रीच किया आज, यह रिकॉर्ड है, ओ तेरी, ओ भाई साब, इ सबसे पहला रिकॉर्ड था 20,000, जो हमने ब्रेक किया, फिर 28, यह वाला तो मेरे को नहीं लग रहा, मतलब बहुत ज़्यादा है भी है, यह तो बहुत ज़्यादा है भी है, ओ तेरी, ओ, आई साब, तो, कॉंगो सर, धन्यवाद, ओके, ग्रेट, मुझे यार अपनी साइड से है न, फाइनल नंबर नहीं दिखते हैं, तो में इंस्टेग्राम स्टोरी में कोई टाग कर दे न, मुझे दिख जाएगा, मेंको अपनी साइड से यह नहीं दिखता, कितने लोग लिए, वो सिर्फ आ अचल जाता है, ग्रेट, तो मैंने कहा, ये चीज भी सही है, कहां पर तहार मैं भूल गया, तो कुछ-कुछ की पाइंटर साइड, आचा, मैं 20 लाग के उपर था, विश व्यक्ति ने यार, 34 साल की उमर में, आप यूमत सोचना है, कि मैं हो सकता है, आप में से कोई 24 साल गय आया था, और इसने जो फर्ष्ट प्रॉपर्टी खरीदी थी, उसके तीन साल बाद अपनी दूसरी प्रॉपर्टी खरीदी, आज के दिन इसके पास हजारों प्रॉपर्टी है, होता क्या है, आप किसी भी डुमेन की बात करो, जैसे मैंने आपको कमपाउंडिंग का बता ह आप पैसे नहीं कमा पा रहे होगे, थार्ड इयर आप इतना कमा रहे होगे, कि आपको लगे गए यार कि कोई सरकारी जॉब कर लेते तब भी ठीक ता है, अट लिस्ट इजट तो होती, फोर्ट इयर में जाके आपको थोड़ा रिकगनिशन मिलता है, जिस भी बंदे को द्यान रखने है, इट टेक्स टाइम, फिर सेम चीज यार आपकी यहाँ पर भी है, रियल स्टेट के अंदर आप अपनी पहली प्रॉपर्टी लोगे ना नियाद आएगी, आपको एक साल लगा होगे, दूसरी लेने में आपको हो सकता है, एक साल से उपर लग जाए, पर एक टाइम पर फिर आपका ऐसा टाइम आएगा कि यार आपके पास अपनी पोर्टफोलियो में इतनी जादा होंगी, आप इजिली लोन पुल आउट कर पा रहे होगे, आप बैंक से लोन लोगे, डाउन पेमेंट किस्ते वापस दे रहे होगे, अलग लग यार मॉडल से है और आज के दिने यार रियल स्टेट से पैसनाना बहुत मुश्किल होगी, पर रास्ते अनेक है आज के दिन भी अच्छे बंद हैं जो कि बहुत शांदार कर रहे हैं और इसका मतलब यह नहीं कि आपके बैंक का अकाउंट में बहुत जादा हो आपका हूंवक्त बहुत जादा करना पड़ेगा डोर टू डोर लाइफ के शुरुआत के तीन-चार साल यह आप बहुत मैनत करो कि उसके बाद आप कोई भी डोमेंट पकड़ो आप बहुत हैवी कर सकते हैं मैंने आपको बहुत लुक्रेटिव डोमेंट साब को बताए हैं मैंने आपको आमजान लिस्टिंग के बारे में बताया है कैसे कैस दो खठर आपको बताथ ढूत से कुछ लोग हैं जो कि एक पर्टिकुलर प्रौडक्ट पकड़ते हैं उस पर्टिकलर प्रौडक्ट को वह लिष्ट कर देंगे काफी बार तो यरव भी होता है आपने देखें बरतन बहरतन बिक्रे होती है येस यह काफी बार ऐसे utensils होते हैं उस पे individuals Amazon पे काफी बार अपनी branding बना देंगे मालो वो दो-तीन साल से listing कर रही है अब उनका इतना उनोंने sale कर लिया वो अपना brand बनाना चाहते हैं मालो मैं अमन हूँ तो मैं अमन नाम चे मैंने मालो अपनी एक brand बना दी अब क्या होगा जो बरतन बना रहा है manufacturer काफी बार आपने कपड़े देखें यार यह बनते सारे एक company के मतलब एक factory के अंदर है और बाहर आके इनके उपर labeling छप जाती यह company नंबर ए यह company नंबर भी यह company नंबर सी और सबके उपर material एक है वह अपना brand लगाते हैं और उसके बाद चापना हो गए किसीने multi socket की listing कर रखे जिसके एक के अंदर पांच छे plug लग जाते हैं और आप देखते हैं और आप देखते हो 6000 रिव्यू मैंने आज तक Amazon पर शायद कोई रिव्यू नहीं लिखा और मैंने ज्यादा भी नहीं तो सो दो सो चीज़े मंगाई होंगी 6000 रिव्यू का मत पर आपको दो से तीन साल लगाने पड़ेंगे फिर दूसरी चीज़ हमने बात करी जितने भी आपके डोमेंस हैं चाया रियल स्टेट हो गया स्टॉक मार्केट हो गया चाया हमने कमोडिटी की बात करी ऑल्दो मुझे पर्सनली कमोडिटी पसंद बिलकुल भी नहीं में को फर्स नंबर पर यह अच्छा लगता है फिर यह अच्छा लगता है और इन में आप पैसा इन्वेस्ट कर सकते हो पर जनाब उसके लिए आपको सेविंग्स करनी बहुत जरूरी है आपके आज 20 लाग की जौब करते हो पर जनाब आपको इसमें से 10 लाग समभाव बचाने ह क्छा हो बोड़ सकता है आपको टाइम लग यार काफी लोग को लगता है कोई दिक्कत नहीं आज आज आपका दिन नहीं पर आप गिप नहीं मांते हैं आप वेट करते हो कि पचास लाग होगा कभी असशी लाग होगा उस्पाइम आप इस कैपिटल को कहीं पें इन्वेस् फोटी फनल देती है, जाधा पैसा नहीं आरा पर फनल आरही है, आप दुबारा तीन से चार साल वेट करते हो, फिर आप जाते हो, यह है यार आफलाइन मेथड, इस मेथड के अंदर आपको एट लीस्ट 15 से 20 साल लगेंगे, 15 से 20 साल लगेंगे पर तब आपके पास, आपके लिस्टिंग कर लिए दूसरा होता है इंफ्लेंसर साइड में अगर आप जाना चाहते हो पहले तो देखो आप किस डोमेन में वैल्यू एडिशन कर सकते हो और क्या आपके पास इनफ आई बॉल्स हैं उस पर्टिकलर सेक्टर में अगर आप एक प्रॉपर इंफ्लेंसर बनना जाए हैं जही के मदलब कैसे पहुंच होगे तो वहां पर आपके काफी सारे डोमेन से जिने आप पॉलउप कर सकते हो आप चाहो तो कोमेडी में जा सकते हो अगर आपको ट्राय करना है कोई कोई मैनत नहीं यार ठीक है आप अपने आप म्यूजिक में अच्छ आप गुष्ता कि देखर ठीयमिंग कितना वेल मार है और यह बहुत एक बहुत पैसा है इसमें तुर प्रकार से टेक तक में बहुत पैसा है यह व्ञाज लोग में बहुत पैसा है व्र resident वाइक्सार भाल कॉमदी में उतना पैसा नहीं है, comedy में आपको basically तब मिलता है जब आप shows वगेरा करते हो, पर उन shows के आपको अच्छे पैसे मिलेंगे, फिर एक और है, आपके finance related कुछ channel होते हैं, पता हैं, आपको जो आपको stock market वगेरा के बारे में related हैं, अब stock market एक ऐसा domain है, जिसमें 20 साल का बच्चा भी interested है, और 70 सा होता है, तो इनके अंदर brand deals बहुत strong होती है, तो ये चीज़ें आपको कुछ मैंने माइने में बताई हैं, अगर आप India के top influencers में हो, top influencers समझ रहे हो, जो 10 million से उपर हैं, जिनके पास majority audience है, या 15 million के उपर हैं, या 20 million के उपर हैं, उस level पे तो आप मचा रहे होते हो, मचा रहे ह मैं कैसे करूँ, आप monthly 8 figure जा रहे होते हूँ, monthly आप 8 figure जा रहे होते हो, जब आप उतने बड़े influencer बनते होते हो, पर आपका at least, फिर सब चीज़ें strong होनी चीए, आप 10 million से उपर हो, YouTube के उपर, आप Instagram के उपर भी 3-4 million पे बैठे हो, कुछ इस प्रकार का picture हो, ये कह है, तब जाके आप इतना बड़ा बन जाते हो, पर ये चीज़ करने के लिए, अगर मैं जिनका भी case study अगर देखूं, at least जितने भी creator उन्हें 5-6 साल लगें, और उनका domain में enough eyeballs जरूरी है, enough eyeballs जरूरी है, ये बहुत important है, ठीक है, great, जरूरी नहीं है, हो तो better है, और कुछ नहीं आपको जो अच्छा लगे, जो आपका चीज़ आता है, आप वही कर पाऊगे, ये हम कर सकते हैं, अब जैसे कि यार, for example, एक बच्छे ने मुझे से पूछा, भाई हमें graphic designing में क्या potential है, definitely है, अब जैसे यार, graphic designing है, सबसे पहले तो college में आपको ये freelancing के पैसे दिलवा सकते ह हाँ या ना, आप किसे लिए freelancing के लिए काम कर सकते हो, बैठे-बैठे, आपके pocket मनी आ गई, अब आप already अगर IITs, NITs, IIITs, इनके अंदर हो, तब आपको करने की जुरूरत नहीं है, as such इतनी, until unless आपका ये मन है करने का, क्योंकि आपकी internship placement सी उतनी हो जाती है, पर एक दू तो ये व्यक्ति करोडों में कैसे कमाए, 8-figure amount में कैसे जाए, ये तब कर सकता है, if he is the, मतलब आप यूं बोलते हो ना, यार की, graphic designing मतलब ये बंदा, उस दिन आप पहुंच जाओगे, जब आपको पता हो, vlogging मतलब ये बंदा, roasting मतलब ये बंदा, उस दिन आप जा सकते हो, अब इसके डोमेन में eyeballs कम हैं, तो कभी भी आप उतनी viewership पे नहीं जा सकते, 8-figure अचीव करना बहुत मुश्किल है, इस व्यक्ति को 8-figure ये social media से नहीं कर सकता, ये उस हिसाब से कर सकता है, मान लो, कि आज से 5-6 साल बाद अट लिस्ट, एक ऐसी stage होगी, जहां पर ये अप अपनी एक company खोल सकता है, और उस company के अंदर बाकी graphic designers को hire कर सकता है, और अब ये खुद एक service provider बन सकता है, बाकी businesses के लिए, और अपने एक B2B business खोल लेगा, मान ले मैं हूँ, अपनी कक्षा है, मुझे graphic designers चीए, मान लो, मैंने hire नहीं कर रखी, assume कर लेते हैं, अब मुझे अ बंदा animation भी कल को handle कर लेता है, तो ये बोलेगा ठीक है भई, आप में ठेका दे दो, मैं आपके 50 वीडियो निकालूँगा इस valuation पे, तो उस हिसाब सी अपना business फिर expand कर सकता है, आज के दिन हर creator को animation चीए, हर creator को graphic designing चीए, तो ये एक service provider हो सकता है, बाकियों के लिए, और अप point पर ये उस amount तक पहुँच सकता है, चीज समझ मारी है, similarly अगर हम app की बात करें, soft assets की बात कर लेते हैं, soft assets वो चीज़े हैं, मतलब, ये mobile में आपको दिख रही होंगी, जितने भी आपके app से उन सब की heavy valuation है, अगर आप उस app को use कर रहे हैं, उनकी heavy valuation है, साथ में, अगर वो app आड वगरा दिखाते हैं, जैसे छोटे आप होते हो, उन पर आड भी दिखता है, तो आप वो पैसे मिल रहे होते हैं, वोई Google AdSense के, तो मैं ऐसे ऐसे बंदों को जानता हूं, जिन्नोंने भाई, मन्थली, क्योंकि उनके trending में app थे, मेरा एक app developer बंदा है, तो उसने एक बार आज से लगबग 4 साल पहले एक app निकाला था, जो कि trending में निकाल दिया था, वो गेम से related कुछ था, तो बताता था उसके पास revenue जो आता था, I'm not sure, यार मेरी बहुत पहले बात हुई थी, पर वो 7 figure थे, 7 figure मतलब आपका लगबग 30-40 लाग के करीब कुछ इस परकार का एक amount थ अगर आपके क्योई app है, और उस app के मानले 1 million downloads है, आप इसकी valuation क्या मानते हो, कोई भी आप है, उसकी मानलो 2 million downloads है, अगर वो एक अच्छा domain है, मतलब जिसमें business हो रहा हो, जिसमें लोग कुछ खरीद रहे हो, मानले आपके 5 million downloads है, मानलो आपके 10 million downloads है, 5 million तो बड़े-बड़ आपके 10 million की रेंज में आता है, यह 11,000 करोड की company है, तो आप तुम बाकियों का लगबग लगबग अंताजा लगा सकते हो, बिलियन डॉलर कंपनी है नहीं है, तो 10 million dollar notes अगर है, मैं को जितना याद आ रहे है last, यह 11,000 करोड की company है, तो आपको 5 million downloads, 2 million, 1 million की accordingly valuation आप decide कर सकते मैं यह नहीं कहा रहा है, सब की होती है, पर अगर सी समझ मारी है, these are called soft assets, तो आप startup करते हो, आप अपना food app निकालना चाहते हो, food app नहीं निकालना चाहते हो, 200 चीज़े हैं यार, तेक है, पर मानले यह बंदा है, कोई भी domain पकड़, तो मैं animator बनना है, तो मैं editor बनना है, त content writing करो, आप लोगों को सिखाओ, what is content writing, हो सकता है, आज से 5-6 साल बाद आप अपनी, खुद की firm खोल दो, जहाँ पर content writing करो, content writing का मतलब यह नहीं होता, किताबे लिखना, इसका मतलब यह होता है, कि मानलो कि मैं अपनी कक्षा हो, मुझे अपने बारे में एक ad चपवाना है, तो मैं किसी content writer के पाँ जाओंगा, मैं बोलूगा, कुछ अच्छा सा लिख के दो मेरे को अपने बारे में, या फिर मेरे को अपनी website पे कुछ content maintain करो, वो अपनी एक firm खोल सकता है, या फिर आप एक writer हो, जैसे कि आपने सब पढ़ी है, rich dad, poor dad, उसका जो writer है, उनकी main source of income शु जैसे कि for example, अगर हम education की बात करें, education में सबसे strong पैसा है, आपका offline में, वो इस प्रकार से है, मान लो, और ये तो आप नहीं देखा होगा, आप ही लोग पैसे देते रहते हो, मैं जब यार studio बनाने जाता था, ठीक है, तो मैं सबसे पहले बिकानेर गया, मैं सिक्कर में गया, ठीक है, मैंने फरीदाबाद में studio बनाए, अपने third, fourth year में मैंने main capital वहीं से earn करी थी, studio मतलब, ये माइक हो गए, although studios जब उसमें ये माइक नहीं लगते, ये dynamic माइक हैं, आपने उपर acoustic forming कर दी, आपने camera लगा दियो, ये camera लगे पड़े हैं, इस type का आपको सोधा करके आ ना होते हैं, बड़े-बड़े classroom उते हैं, जिन में 300-400-400 बच्चे बैठ सकते थे, तो मेरी उनके teacher से बात होती तो मैंने एक दिन पूछ लिया, sir आपके revenue figures क्या हैं, एक छोटे से institute का ही मैं आपको example बताता हूँ, उन्होंने काता है, हम लगबग लाख रुपे के करीब एक बच्चे से charge करते हैं, और हमारे यहां करीबन-करीबन 800 बच्चे पड़ते हैं, अब मुझे बना रखे थे, जो छोटे मोटे काम वाले होते हैं, यार कोई module notes वगएरा आपके बना रहा है, कोई junior faculty आके पढ़ा रही है, सब इतना है, उनके पास 7 CR amount बच गया था, उन्होंने का था, हम तीन major इसमें founders हैं, physics, chemistry, maths के, आप देख लो लगबग 2 CR के करीब सब के पास amount देख रहे हूं, क्या मैं बोल नहीं सकता, offline coaching में कितना पैसा था, पर इन्होंने अपनी branding कैसे बने, अब आप सुचर होगे, मैं भी कर लेता हूं, कल नहीं कर सकते हैं, तो आप जब भी इनके institute के अंदर जाओगे, आपको पहले लिखा होगा, कि इन्होंने 8 साल फलाना मंबे इस तरह के 2-3 टैग लग जाएंगे, यह 2-3 टैग दिखा दो, बस मम्मी पापा फुश हो जाते हैं, फिर नहीं देखेंगे, वो क्या पढ़ा रहे हूं, और आगे दिखा दो, 10 एर्स, तो क्या मैं बोल सकता हूं, इन्होंने लगबख 10 साल वहां पे काम किया, फिर कोचिंग इंस्टूट को यार आपको एक एरिया में पॉपुलर करने के लिए 4-5 साल लगाने पड़ते हैं, जैसे इन्होंने यह इंस्टूट बिकानेर में खोला था, तो यह शहर वहर कि बस भी गए खेरिये, तो वहां के प्रॉमेनेंट आप न्यूस पेपर जो भी वहां का लोकल न्यूस पेपर उसमें पेंप्लेट वगएर बाठते हो, आप अपने आपको अवेर करवाते हो, इन्हें लगबख 15 साल लगे थे, और यह जो 15 साल लगाने वाले जो विक्ती है जिनकी मैं बात कर रहा हूं, इन्हीं में से एक ने मुझे का था, अमन, तो मैं 40 साल की उमर से पहले है न, पैसा नहीं कमा सकते, मतलब अच्छा पैसा नहीं कमा सकते, तो सब बखवास है, ठीक है, ऐसा कुछ नहीं है, कुछ कुछ चीज़ें समझ में आ रही है, हमने रे इन्फुलेंसर मार्केटिंग वही होती है, अगर आप एक बड़े इन्फुलेंसर हो, आपके पास बच्चे होते हैं, लोग होते हैं, तो लोग आपको पैसा देती है, ठीक है, बस एक चीज़ का ध्यान रखना है, एजुकेशन इंडस्ट्री में मता आ जाना, क्योंकि यह यह लैप्टॉप बंद हो गया, इसका मेरे को कमेंट्स को दिख रहे थे, इसमें, यह बंद है, पिटले एक डेड़े बंद है, अब यार एक एस्पेक्ट है लाइफ का जिसका हम डिसकस कर रहे होंगे, और लाश्ट में मैं इसको वाइंड अप करूँगा, सारी चीज़ो कि कैसे वो नंबर आपके एक्यूमिलेट होंगे, इसका मेरे साइड में यह बुक्स पढ़ी है, आप में से कितने लोग बुक्स पढ़ते हैं, मुझे नहीं पता, पर मैं तो जैसे रैंडम ली घुमार हूँ, ऐसे घुमार हूँ बस, यह वो बुक्स हैं जिने मैं अभी कर इनके नाम भी मैं दिख रहा हूँ अगे, इनके नाम भी मैं दिख रहा हूँ है, इसके बाद हावड की मैनेज्मेंट की बुक हैं, 50 toughest questions of life, body language, how not to hire, जाए पुछ बंदों के केस्टडी बताओंगा लाश्ट में आपको जिससे कि आप ट्राक कर सको कि इस इस व्यक्ति ने क्या किया था इस इस व्यक्ति ने क्या किया था और कैसी उस मारका तक पहुंचे कि एक बर देखनों क्लास चल रही है नहीं चल रही है अच्छा तब तक ऐसा कर लेते हैं एक ऐसा रैंडम टॉपिक डिसकेस करते हैं जो कि है तब तक लैप्टॉप खोल के वह चेक भी कर लेंगे क्लास चल रही है नहीं लाइफ का करियर के बाद सबसे इंपोर्टन जो इसमें यार मेरा एक मानना है कि बार एक व्यक्ति ने मुझे बताया था कि अमन सबकी सक्सेस जर्णी अलग-अलग होती है सबके रास्ते अलग-अलग होते हैं आप को अगला बस ये बता सकता है कि वो जरूर आपको पता होना चाहिए कि गड़े कहां कहां पे है कि क्या-क् और नहीं आप आउकात बनाओं आज मेरी टीम में से एक बैच्चे ने मेरे को बोला भाई आउकात शब्द यूज मत था काफी नेगेटिव लगता है लोग को अच्छा क्या करें इस जैसा शब्द दूसरा है नहीं मेरा को इंटेंशन नहीं बाकिया आप मैंसे किसी को हर्ट करने का पर एक शब्द में लोग समझ में आ जाता है यहीं पर मैं लिखता work on yourself उतना मज़ा नहीं आता अब सब कुछ समझ में आ रहा है तो आप पहले अपनी आउकात बनाओ अब अपने उपर काम करो अदर्वाइज आप क्या रहोगे highly insecure आपको यह लगेगा कि शायद बाइक चलाने से राइट या व्रूम व्रूम करने से या गाड़ी चलाने से भाई दूसरा जंडर एट्रैक्ट होता है तो यह गलत कॉंसेट्स आप पाल लोगे ऐसा कुछ नहीं होता मैं बाल अपने लीले पीले गीले करा लूँगा तब मे अगर आपने ऐसा करके कराबी लिया तो क्या वो चीज चाहिए आपको दूसरी चीज रिलेशन्शिप्स आर इंपोर्टेंट भाईया दोनों आप एक दम उल्टी चीजें बोल रहे हैं रिलेशन्शिप्स आर इंपोर्टेंट बिकॉज मेरा मानना यार यह है कि यह वर्ल्ड हो गई हमारी और आदे आदे जंडर में आपने बाट रखा है आपको दूसरे आपके आरेंज मारेज होती थी मैं यह नहीं कह रहा हूँ पर एक टाइम हुआ करता था जब अभी में नहीं पर मेजॉरिटी केसे में आजसे 40-50 साल पहले या आपके दादा के टाइम में या इन फैक्ट अभी आपके परेंट्स के केस में भी शायद आपके फादर रर्न क नहीं करते थे पर आपकी ग्रैन्ड मदर अर्न नहीं करते थी ज़िए को इसकेस में क्या होता था कि वो दोनों साथ में रहते थे पर मदर की एक डीपेंडन्सी होती थी वादर के ऊपर है आया ना तो ऐसे में मान लो यार उनकी happiness नहीं है तभी वो सूस्ती थी जार चलो सा कि वही कमा रही होती है तो ऐसे में financial independence एक priority नहीं होता हूं वह सेकंड थर्ड नंबर पर आ जाता है फर्स्ट नंबर पर आता है कि am I happy क्या मैं खुश हूं वह व्यक्ति अपने आप से पूछता है यह व्यक्ति भी अपने आप से पूछता है आपने देखा यह वेस्टन वर्ल्ड अच्छा क्लास चल रही है और इनको भी कमेंट्स नहीं दिख रहे हैं ना कि अरे मैंने कुछ नहीं करा यार मैंने नहीं करी डिसेबल क्या चल गई अभी मैं कूछ जाऊंगा मैंने सही में उस बटनको नहीं दबाया था मैंने अभी से टिंग कि मठ जाओं मैं कुछ जाओं कहीं से अगर अगर आप वेस्टर्ण वर्ल्ड में देखो गया आपको पता है 54 परशंट 52 परशंट डाइवर्स रेश्यों 52 परशंट का मतलब समझ रहे हो 100 लोग जिनकी शादे हुए 52 का तो डाइवर्स हो गया मतलब एक तरह से यू हो गया मालो मैं तुम्हें बोलता हूँ बहुत मेजर डेसीजन होता है डाइवर्स यार तुम सडक पे आज घूमने जाओगे 52 परशंट चांस है मरोगे तुम जाओगे घूमने तो मतलब उसके बावजूद अच्छा मुझे यह बताओ जो बच गए 48 इनमें यार कितना फिर हाई परसंटेज होगा जो कि शायद खुश नहीं होगा अपने आपसे क्या मैं बोल सकता हूं यह जो शायद खुश नहीं होंगे बस नहीं कर रहे क्योंकि बच्चे बच्चे हो गए तो इसलिए नहीं कर रहे डाइवर्स वगया था यार इस हिसाप आपसे तो मेरे को डेफिनेटल लग रहा है जादा भी नहीं तो 35 लोग अपने आपसे खुश नहीं है शायद 10-15 लोग ऐसे होते होंगे जो कि असलियत में एक ठीक डिवल लाइफ जी है जैसे हम बोलें पाइटनर के साथ क्या मैं कह सकता हूं क्या मैं बोल सकता हो हम भी वेस्टन दीरे दीरे जा रहे हैं इसंट इट इम्पॉर्टन कि आप शुरुबात में देखो कि यार क्या आप अगले पार्टनर को समझ पार हो या नहीं या उत है वह सब्सक्राइब आपको अगले के पत्ते खूलते हैं एक बच्चा लिख रहा है लिव इन विटा तुम सब्सक्राइब यह प्रभू बहुत मैंने मैं ऐसे कोई गलत काम नहीं सिखा रहा हूं यहां बच्चों को यहां पर बच्चे शीखें आये हैं ठीक है नहीं उतना आगे नहीं मैंलब बात बात करो इस इंपोर्टेंट यू शुड़ अधर पर्शन क्या आप कंपार्टेबल हो कंपार्टेबल हर सेंस में होता है और नोदा अधर पर्शन एक तरह से लव कम अरेंज हो गया इस वेरी इंपोर्टेट चीज आ रहे हैं में क्लियर ग्रेट फिर एक और इंपोर्टेंट चीज हैं 52,000 हो गया हम भाई साब सब्सक्राइब को अपनी खुद से प्रेम करना बहुत जरूर यह एक पर रिलेशन्शिप्स को में समझना पड़ेगा रिलेशन्शिप्स का में मतलब यह होता है कि आप दूसरे व्यक्ति को खुश रखो समझ में आ रहे हैं इसका मतलब यह निहीं कि आप दूसरे से खुद खुशी प्राप्त करों आप दूसरे व्यक्ति को खुश रखो एक जॉइंट वेंचर होता है जॉइंट वेंचर का मतलब समझने तो जॉइंट बिजनस राइट तो आपका काम है आप उनकी यह रिस्पेक्ट करों उनसे आ हो रहा है पर इसका मतलब मैं यह भी नहीं कह रहा एक तरफा आशिक बन जाओ जो बॉलिवॉड हम ऐसे कदा पागल हो गया जिन्दिगी में काम नहीं हमारे पास आया ना वह व्यक्ति नहीं बनना भाई जो कि जबर जस्ती इस रांडम मैसेजेज भेज रहा है इधर उधर सोचल मीडिया पर मतलब काफी बार तो मैं ऐसे पढ़ा रहा होता हूं क्लास में बच्चे आपस में स्टार्ट हो गई है एक लड़के को कोई दिख गई है और बस उसे तुम्हें समझ में आ रहा ही क्लास में क्या हो रहा अब ही मैं तुम अपने उपर काम करो आपको अपने आप टाइम के साथ चीजे मिल जाएंगी अगर आप में दम होगा तो ठीक है और खुद से प्रेम करना बहुत जुरूरी है जो व्यक्तियार खुद से नहीं करता मतलब आपका बहुत प्यारा नार्सिसिस्ट होना ज़रूरी है नार्सिस मैं अपने आपको 35 साल के उमर में फ्री करना चाता हूं मैं अपनी बोडी पर काम करना चाता हूं मैं हेल्दी खाना खाना चाता हूं राइट मैं अच्छा फील करता हूं अपने बारे में अगर मैं एक आइडियल परसन सोचूं तो मैं उस आइडियल परसन के बहुत पास ह चाहता हूं जो मेरे जैसा हो कि समझ में आ रही है यह वाला अच्छा था मैं कैसा व्यक्ति बनना चाहता हूं जो मेरे जैसा हो उस लेवल का जब आप अपने आप से करने लग जो वही सेम सिनेरियो यार एक जलता हुआ जिया दिया ही दूसरे बुझे वे जिले को जला सकता ह दिये को तो आप खुद से ही नहीं करता है आप दूसरे को क्या दोगे जो चीज आपके पास abundance में होगी तभी मैं आपको दूँगा ना मेरे पास दो पैन होंगे तब आपको एक पैन दे दूँगा यह ले यार तू भी लिख ले वही सेम रूल है यहां पर एक highly insecure बंदा तो होता है वो जिसने अभी life में जादा नहीं उखाड़ा होता वो दूसरे को प्यार नहीं कर सकता वो बोलता है मैं आयार तिर बहुत care रखूंगा मान मत जाना उसे खुद नहीं पता वो क्या बोल रहा है या वो क्या बोल रही है वो को फेज है कॉलेज के फर्स्ट सेकेंड ठर्ड यर कि मुझसे ज़्यादा अप्रायर तुम्हें कोई नहीं कर सब्सक्राइब चम्पू कि बहुता खाओ पहले जाके मतलब क्या चल रही है क्या चल रहा है उसके पापा के एक दिन पूछ लेंगे बेटा कितने पैसे कमाते ह पर पहले आपको अपने उपर एक काम करना है आपको अपने बनाना है आप अगले जंडर को समझो और पता नहीं किसका एंट्रू यह देख रहा था तो एक शायद एक्टर ही था कोई मैं को नाम याद नहीं हूँ कौन है वो हमारे टीम में दो चाल लड़के हैं चूट कहती है हो एक है ना टीवी सीरीज में एक लड़का आता रहता है अरे यहर है 14 एर से ओहो लड़के उने खुदी नाम लिख दिया बगवान ने हमें काफी करिया हमारे लोगों के साथ या तो हाँ कुछ वही नाम लिख दिया आप में से काफी लोगों ने तो अरे है आयूश करके कुछ था या तो अब मैं भूल गया मैं क्या बता रहता है हां तो वो लगबग तेरा 14 साल से रिलेशन्शिप में था तो उसने का बताई कुछ चीज़ी यह आप यह तक समझते हो कि अगले के बच्चपन में उसके साथ क्या-क्या साथ बच्चपन रहा है उस अकॉर्डिंग्ली वो किसी सहाब से सोचते हैं everything is very important आप सिर्फ यह नहीं सोचते कि यार चले गए ओहो मैं कॉलेज में घुमा रहा हूं सब लोग देख रहे हैं मेरी एक गल्फ्रेंड है उस मोटिव के साथ आपको नहीं करना है जिंदगी में 50-60 साल होते हैं यार आपको अपके पास पार्टनर के साथ रहने के लिए शुरुवात के 15 साल अपने पर लगा दो कॉलेज के और अगर कॉलेज अच्छा मिल गया है तब आप कॉलेज का टाइम भी लगा सकते हो तो अब जितने भी 11-12 के बच्चे हैं उनके पास मोटिवेशन है एक श्रॉग यार अच्छी प्लेश्मेंट लगी जाएगी और अगर थोड़ा कॉलेज कमजोर होता है तो कोई बात नहीं पहले अपने उपर ध्यान दियां यह नेहां तो आती रहेंगी राहूल भी आते रहेंगी समझरियो राहूल राहूल के पीछे टाइम विष्ट करने की जुड़त नहीं दोनों साइड से बोल रहा हूं कोई भी एक उफेंड नहों बदा जला सारे राहूल अच्छा भईया हमारे साइड नहीं ले रहे है क्या प्यार कर पारे हो इन दसेंस क्या आप जो हो वैसा बनना चाहते हो खुद अपने आइडियल हो आप अगर उस स्टेज पर पहुंच चुके हो तब आप दूसरे के साथ अपनी लव बांट सकते हो जब आप दूसरे के साथ रिलेशन्शिप में आते हो रूल नमबर वह चीज भी नहीं करनी तीसरा आपको क्रीप नहीं बनना आपको डेस्परेट नहीं बनना क्रीप और डेस्परेट कौन बनता यार जो की हाईलीन से क्योर होता है आया ना जिसे लगा होता है उसकी लौटरी लग गई भाई साब वह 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 बेव को लड़का बैटके अच्छे से घिसाएं, टिप नमबर टू, पहले अपनी थोड़ी आउकात बनाएं, टिप नमबर थ्री, अपना काम करते जाएं, टिप नमबर फोर, अपने आप आ जाएंगे, डन, खतम, ये इसलिए बस था, कहां तुम यूट्यूब पे गलत चीज़ें सर्च करते रहते हो, पिक अप लाइन, ओ भाई साब क्या लिख रहा है, एक लाइन, हाँ यही तो, तुम्हें देखा तो ऐसा लगा, कि वाँ भाई, पूरे जहान में तुम ही हो, तुम्हें देखके दिल धड़कना बंद हो गया, ये बेवकूफ लाइन है, मान मत जाना लड़कियों ये लड़के बनाना सीख गए हैं, आजकल ये यूट्यूब पे वीडियो बन गए हैं, कुछ लोगों ने बना रखे हैं, कुछ लाइने, और लड़कों तुम भी समल के, तुम्हारे तीन-चार साल हैं, इन पर खुद पर टाइम कर लो, ठीक है, निहा ने एक स्माइल दीन कैर मुझे दिखनी रहा था, अब तो भईी, स्वाय मैरा है ने, डिजिटल मार्केटिंग क्या होता है, डिजिटल मार्केटिंग ये होता है, यार काफी बार आपने ये देखा है, मानलो आपको चश्मे खरीदने, आप गूगल पर सर्च करते हैं, यार की एक चश्मे की श सर्च किया, क्यार मेरे को क्लाश 12 के NCRT सॉलूशन चीन, फिर उसके बाद आप यूट्यूब के उपर आते हो, या फेस्बुक के उपर आते हो, तो आपको एजुकेशन डिलेटेड आड दिखने लग जाते हैं, वो आपका डिजिटल मार्केटिंग है, तो क्या होता है, आ एक ad campaign चला दूँगा, ad campaign चलाओंगा और उसमें दिख दूँगा कि यार यह मेरा फलाना pen है, XYZ कंपनी का, अब जितने भी लोग यार pen सर्च करेंगे, depending upon मैंने कितना पैसा फूका है उस ad के अंदर, मानलो मैंने 10,000 रुपे फूका, तो वो मुझे बता देगा, कि यार digital marketing, तो काफी सारी जो private companies हैं, वो अपने लेकर आ रही होती है, मानलो किसी को अपना कोई product बेचने, कोई food app है, वो अपना निकाल देगा, कोई एजूकेशन आप है, वो अपना निकाल देगा, कोई भी कपट, किसी भी particular business को ले लो, वो अपना निकाल, कोई भी दिक्कत है, तो मारे गुठने में दर्द है, लिखो गुठने में दर्द, और उसके बाद थोड़ी देर बाद में Google या YouTube खोलना, आ जाएगी एक दवाई YouTube काइड पे, that is called digital marketing, ठीक है, आपके सामने आ रहा होगा, अगर गुठनों में दर्द है, तो यूज करें है, फलाना, सबसे बड engine optimization के आपके online courses मिल जाएंगे, YouTube पे भरे पड़े हैं, यार YouTube पे जितना अच्छा content है, वो बहुत अच्छा content है, आप जाके पड़े हैं, ठीक है, especially soft skills related, आपको काफी चीज़े मिल जाएंगे, पर क्या होता है, फ्री होता है, या तो फ्री चीज़ की अब कोई कदर नहीं होती, नहीं होती न, बस वही है, तो उसी चीज़ के आप से ले लो 70-80,000 रुपे, ओ भाई साब पता नहीं क्या दे दिया, जो सेमी चीज़ होती है आप खुद सोच लिया करो यार, कुछ, भी या नेटवर्क मार्केटिंग, नेटवर्क मार्केटिंग से यार मैं तो दूर रहता हूँ, और, मुझे ओनलाइन चीज़ें जादा अच्छी लगते हैं, जो मैं लाप्टॉप पे बैठे-बैठे कर सकूँ, ठीक है, आफलाइ पर आपको इनिशली पैसा डालना होगा है, समराइज कर लें इसको, थोड़ा सा समराइज, ठीक है, यार क्रिप्टो करेंसी से मैं दूर रहता हूँ, मैक्स टू मैक्स जो क्रिप्टो करेंसी में मैंने इन्वेस्टमेंट करिये, वो थर्ड पार्टिकल करिये, उसमें यह ह आप एक इंडिविज्वल, एक ट्रस्टेड इंडिविज्वल को रैंडम नहीं, जिसको आप जानते हूँ, जो कि उस मार्केट में अल्रेडी है, आप कुछ कापिटल देते हूँ, वो वेक्ति आपको बैलता है, कि यार मैं कापिटल पर आपको इतना रिटर्न दे क्रिप्टो करेंशी है, आज है, कल हो, ना हो, साथ में इतना समय नहीं होता कि आप सारी चीज़े कर सको, येस, येल स्टेट में इनको देखता है, आज है, 50 साल बाद है, 30 साल बाद है, 20 साल बाद है, साथ में आप उसे यूज़ कर सकते हूँ, आप उसमें अपना खुद क काम कर सकते हैं आप बेच सकते हो तो आपको एक अच्छा मॉंट मिलता है यूट्यूब पर वीडियो कम देखना स्टार्ट कुरों कुछ भी देख लेते हो अच्छे से देखो डंग से देखो जो है तो मैं समरी देता हूं आज के दिन अगर खुद कुछ अर्न करना चाहते हूँ आप जॉब कर रहे हो वेल इन गुड मैंने आपको दो रास्ते बताए मैंने आपको ग्रैंड कार्डोन वाला रास्ता बताए जो कि व्यक्ति 34 साल की उमर में मिल्योनेर बना था और उसके बाद में आज वो लगबग 50 प्लस इयर्स का हो गया तब जा का होते हैं जिसमें आप ऑल्लाइन इंटरनेट की हेल्प लेते हो अब इसके अंदर क्या है आप अपने बिजनसेज खोल सकते हो और यार इतना ज्यादा मार्केट अभी खुला है आपको लगता होगा कि शायद अभी सोशल मेडिया पे तो फिर भी पर काफी सारी चीज़े हैं जिनके लिए कोई online services नहीं है जैसे मैंने माइक की बताया था यह माइक मैं इतने सालों से ढूंड रहा था नहीं था Amazon के उपर एकदम से मार्क एकदम से आ गया यह इंडिविजुल्स हैं जो की ऐसे ऐसे हैं 20 लाख पर मन्त मैंने आपको एक्सांपल बता है यह वो हैं जो कि मैंने देख रखे मेरे दोस्ते हैं जो कि कमाते हैं 20 लाख पर मन्त Amazon पर इस प्रकार की चीज़ें करते हुए तो पर इसमें आपको यह शुरुवात में दो-तीन साल लगेंगे मुझे नहीं लगता दो-तीन साल कोई बड़ा अमाउंट है आप कर सकते हो आपको बस राइट मार्केट स्टडी करनी होती है थोड़ा और खुदो मैंने आपको यह बता दिया कि इसमें इतना पोटेंशल है अगर आप एक इंफ्लूएंसर बनना चाते हो एक नंबर वन कुछ ऐसा पकड़ो जिसमें बहुत सारे आइबॉल्स हो बहुत सारे लोग आपको देख सके और उसके बाद आप अगर पांच-छे साल तक कंटेनियोस रहते हो आप एक ऐसी स्टेज पर पहुंचते हो जहां पर आप को आठ दस मिलियन लोग देख रहे हैं ठीक है फिर बी इट कॉमेडी कॉमेडी में हो तो आप शो वगेरा से पैसे कमा सकते हूँ अपनी एटसेंस वग बहुत पैसा है ब्लॉगिंग में बहुत पैसा है क्योंकि इसमें ब्रांडी पहुत हैं और उससे ज़्यादा वीयूवर्शिप में बहुत श्ट्रॉंग होती कि तो ब्रांड डील्स what a टechnica बहुत है एवि है कि आपको टॉप पे हुना बहुत ज़रूरी है फिर बाकि सारे डोमेंस भी मैंने इसी प्रकार से आपको बताए कि आपका एक production house वाले चीज़ें सब देखते हैं fashion fashion में girls का पूरा आ जाता है आजकल boys भी बहुत देखते हैं फिर इस प्रकार से अब बाकि सारे चीज़ें कर सकते हो अब यह वाले जितने भी बंदे हैं 8-10 मिलियन वाले इनका मैंने आपको बताए यह 8 figure कमाते हैं 8 figure पर मन्थ है इनकी salary चीज़ समझ में आ गई तो आप साल का कितना हो गया 9 figure पहुंच गए आप समझ पा रहे हो तो क्या मैं बोल सकता हूँ 3-4 साल के अंदर आप अपना 35 करोड का मारका अचीव कर सकते हो ठीक है इन सारे लोगों में आप एक चीज़ जो मैं common देखता हूँ वो यह कि इन सबको 5-6 साल लगे जितने भी मैं बड़े creators को जानता हूँ उन सबको 5-6 साल music के अंदर आपको पैसा कभी भी गाने का नहीं मिलेगा music के अंदर आपको मिसा शोज का मिलेगा तो जो अच्छे singer होते हैं जो established हो जाते हैं वो यार एक एक रात का जो दो से तीन घंटे का एक college के अंदर फेस्टिवल होता है वो 25-25 से 35-35 लाख रुपे तक लेते हैं एक रात के इस प्रकार से आपका उतर ड्रॉप्शिपिंग से भी आप ड्रॉप्शिपिंग यार से में आपको प्रॉडक्ट लेते हो आप उसको एडवर्टेजमेंट नहीं करना जैसे मैंने आपको बताया था केबल्स वगेरा ठीक है आपने मुबाइल अब जैसे मुबाइल कवर है अब इसमें यार पाइट बहुत है क्योंकि मुबाइल कवर जैसी चीज अल्रडी लोगों ने पकड़ रखी है तो आप क्या करते हो आ उसी को तुम आगे बेच रहे हो जिस बंदे के पास ज्यादा नंबर ऑफ रिव्योज होंगे वह ज्यादा वंदा लीड कर रहा होगा हम भी यही करते हैं ना जिस पर उपर रेटेंग हो माक्सिमम रेव्योज हो उससे हम और कर लेते हैं सेम सी चीज यार यहां पर हो रही होगी तो अभी आप क्या कर सकते हैं अगर हैवे डोमेंस नहीं मिल रही तो इस ट्राइब के डोमेंस ढूंड़ो जो की जादा नहीं है पर उनकी एक छोटी ओडियंस है तो उससे आपकी एक रेटिंग बनने स्टार्ट हो जाएगी है जै मैं यहां पर बैठा हूँ मुझे किसी को गिफ्ट बिजवान है होता है न काफी बार यार मैं जा तो नहीं पा रहा या फिर मैं अल्रेड़ी किसी के यहां बर्दे पर जारू पर मैंने कोई गिफ्ट नहीं लिया आप चाहते हैं उसको केक चला जाए रोजेस चले जाए को मार्केट खा लिया एक दो कंपनी पूरा मार्केट अकवायर ही नहीं कर सकती आपको करना क्या है आपको एक तरह से जूड़ना ही तो है जितने भी मैं इसके जाद इससे जाद और डिटेल में नहीं जाओंगा तो आप एक छोटे रीजन से स्टार्ट कर सकते हो क्योंकि या और यहां पर जितनी भी ओडर्स होंगे उनको मैं देख रहा हूंगा अच्छा मैं हर एक की मुबाइल में कैसे पहुंच सकता हूं मैं इंस्ट्रग्राम पर मार्केटिंग करूंगा इंस्ट्रग्राम पर आप है इसे किलोमेटर भी डिसाइड कर सकते हो आपकी जो लोकेशन ह कियेगा बर्दे गिफ्ट शोप नियर मीं तो आप एकदम एस्यों में टॉप पर आ जाओगे तो उधर से आप ट्राफिक बिल्ड करना स्टार्ट करते हो शुरुआत के वह दो तीन साल आपको या टाइम लगेगा फिर आप एक ब्रैंड बन सकते हो चीज समझ में आ रही ह होते हैं पर वह साइड रास्ते तब काम आते हैं जब आप अल्रेडी कुछ अर्न कर रहे हो और इन्वेस्ट कर देता है जैसे कि मुर्गी फार्म है यह भी आपको पांच लाग पर महीने तक की साइड इंकम दे देते हैं आपके पास काफी चूजें होने चीजिए उसके अंदर आपका जमीन होता है शुरुवात में आपका इंवेस्टमेंट लगता है जहां पर एक अच्छा कैपिटर लगाते हूं वह फार्म बनाने में आपको टेंपरेचर कंट्रोल रखना होता है वरना चूजें बिमार हो Jakes गार्मिक के अंदर आपूर लाऊ हो तो दर्यों में पाने डाल रहे हो टीजों को सबको इंज्यक्षिन लगते हैं सबका खाना होता था आकापी इस एक हैंगु घुल हैं पैसा कितना है पैसर आपको कंपनी दे रही होगी तो अगाए हैं ईसटू का जो पैकेज उता है मैक डू मैक आप वहां तक जा सकती हो कि अगर भाकी आप खुद की अपनी एक फर्म खोल ले तो जैसे मैं जितना एक एक यहदा नहीं जानता है कोई जानता हूं वह व्यक्ति फिर गवर्मेंट के लिए काम कर रहा था पुलिश डेपार्टमेंट के लिए तो वहां से वह काफी कुछ अर्ण करता था इधर उदर से पर मैंने कभी वन टूवन कभी बात नहीं करी किसी आती है कल हैकर से ज्यादा नहीं बाकि जो क नहीं सिखा देते हैं और फिर वहीँ के पर काम कर रहे हो कि अ जाते हूं जाते हैं जो अब क्या बोलोगे मैं काम करने जा रहा हो गेम खेलना है थोड़ी देर अभी डिस्टाब मत करना तीन गंटे बहुत बड़ी अलगता है और मेरे को तो अच्छा भी लगता है अगला अगले बंदे ने हो सकता है अपने कॉलेज की स्टडीज को सैक्रिफाइस किया हो सकता है अपने किसी एक्जाम को सैक्रिफाइस किया हो हो सकता है घरवालों से लड़ाओ किसी PC VC के लिए हो सकता है पहला PC खरीदने में उसे तीन साल लग गए हूँ क्योंकि वो एक-एक पैसा बटोर रहा था पांच हजार दस हजार पंद्रह हजार रुपे करकर की और वो एक डेड़ लाख रुपे का PC गेमिंग उसका जो बना तो मेरे आप अपना स्टोरी बताओं मेरे स्टोरी से बोर नहीं हुए मैंने तो इसलिए नहीं बताया वो जो स्टॉक्स में भी कवर हो गई थी फिर रनवीर अलवाद्या ने भी कवर कर ली थी तो मेरे को तो आज तनिश्क ने का था कुछ भी कर देना बस अपनी कहानी मत बत क्यां अब काफी सारे कॉले सेमिनार लेता हो मैं उसके अंदर सेमी चीज बोलता हूं तो मेरे कानों में से खुर निकलने लग जाता है यार इतना नार्सिस्ट है यह चीज चोटा एक मिनिट के अंदर समराइज अगर करूं का चोड़ो इगनोर करूं काफी शर्मीला था यूट्यूब चैनल मैंने स्टार्ट किया था पहले साल मॉनेटाइजेशन मैंने बिलकुल वाननी की फिर ममिनिका चैनल बंद करूं तो मैंने ओन की थी शुरुबात में सबसे पहले स्टूडियो बनाएं सबसे पहले स्टूडियो बनाएं वहां सी यार में को पैसा मिलना स्टार्ट हूँ आपके जो एक्वेप्मेंट है लेता था और इनको फिर बनाने के लिए मैं उसमें पैसा लेता था फिर मुझे फरीदाबाद में कुछ बड़े स्कूल मिले बड़े-बड़े क्लास्रूम जिन में 200-300 बच्चे बैठते हैं अभी का नहीं सिक्कर में जाओ तो 300-300-400 वाले क्लास्रूम और उनकी आप पूर जाओ हैं दिया स्कूल कि सिक्कर की साइड मैंने जाके कवर किया हैं तो मैंने इसे काफी अर्ण किया पर میں कि अनिमेशन है जैसे हैं मैं अनिमेशन इंडिया में सबसे पहले कर रहे हैं पहले आप बेश सकते थे अब हम सिफ सारा खुद पर लगाते हैं कि यूणीक चीजें जो कि मैं एडूकेशन में करना चाहता हूं एक गोल है कि मैंने इन फैक्ट लिख भी रखाया अगर वो डायरी तरह होगी तो इस डायरी के उपर तुम्हें सामने देख भी जाएगा मैंने यह लिख रखा है इसके अंदर अगर मैं कैमरा में देखूं यह लिख रखा है मेजर कॉन्ट्रिबूशन यह नव है दो हजार पच्छेस तक इसमें मैंने लिख रखा है आई विल बी मैनेजिंग ओल मेजर एड टेक चानल्स और आपको भी अपने गोल्स इस प्रकार से लिखने होते हैं अगर जाकेट बचवाद वह लग रिया सर्दी आख से अटको कि अगर नहीं है तो अपने गोल्स यह आपको लिखने पड़ेंगे माइंड सेट के उपर यार मैं बहुत कम बात कर पाया जो सबसे शुरुवात में मैंने एक पॉइंट डाला था कि आपके अंदर जनाब जीगरह इतना होना चाहिए कि और एक्जामपल सुनों यूट्यूब पर आज के दिन मेरे पास पांच चैनल है जिन में से तीन मॉनेटाइज नहीं है एक दो तीन चार पांच लाश्ट के तीन मॉनिटाइज नहीं है हम आज के दिन सारा मिला के लगबग हमारे पास लगबग 31 एनिमेटर सें 12 13 फेकल्टी हैं हमारे पास 3-4 एडिटर्स वगेरा हैं सारे काम करते हैं हम करीबं करीबं 20-25 रुपे इसके ओपर मंथली खर्च कर रहे होते हैं और यह सारा लिए कोई पेड़ नहीं लेता ना पैसे तो नहीं लेना तो उसका फाइदा मुझे यह मिला कि आँज मैं बोल सकता हूं कि पचास हजार बच्चे अभी हमें देख रहे हैं तो वह चीज मेरे पास है मैं उसके लिए बहुत खुश होता हूँ मेरा गोल है मैंने यहां पर लिख रख रख है 2025 तक मुझे 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 जितना है फुल बेस्ट एनिमेटेड लेवल में जो हम डाल सकते हैं वो मिरको डालना है आप अपना गोल लिखो यह मुझे मेरा वर्थवाइल कॉस लिखता है मुझे लगता है जो मेरको पता है वो सारी चीज़े मैं शेर करूँ मैं एक एजूकेटर हूँ आप कुछ होर हो सकते हूँ वो एक वर्थवाइल कॉस पकड़ो एक मार्केट आपको ढूणना पड़ेगा उस मार्केट का वो जो पेन है वो अगर आप दूर कर पाते हो तो आप फिर वैल्यू एडिशन कर रहे हो और आप अगर इसके साथ ओन्लाइन की हेल्प ले ले तो सम्हाव इसे इंटरनेट से कनेक्ट कर देते हो बहुत आपके पास एक आप वगेरा है तो जरूरी नहीं मैं आपको इस चीज़ से विलकुल भी यह मत समझना कि मैं यह कुह रहा हूं कि गलती से इंजीनियर मत बन जाओ या मैडिकल में मत जाओ तुम्हा पते हैं मैडिकल फिशनेल्स कितना जाद पैसा कमाते है thing आप किसी इंजेनेर के लावा को श्टार्ट अप नहीं southwest त 높ने होती हैं तो आप उस फील्ड में जाते हो पाइक अच्छे कॉलेज में जाओ आप कॉम्पेटेंट बंदों के बीच में होते हो बड़ा विजन लेते और आप अकॉर्डिंग्ली उस डायरेक्शन में काम करना स्टार्ट कर देते हो बाकी मैंने आपको लुक्रेटिव डॉमें में यह यूएस में मतलब इंडिया में वहां पर टैक्स भी कटता है वहां पर महंगाई भी जाता है वह सारी चीज़ें यह आप अल्रेडी टॉप वन परसेंट की हम बात कर रहे हैं कभी भी यू मत सोचना रहे यार इंजिनियर बनके क्या करूंगा रहे बुद्दू हम 99 उसे उपर हो गए समझ पारे हो गलती से भी इस पूरे का मेरा मेसेज यह नहीं है मेरा बस मेसेज यह है कि सिर्फ वो मत करते रहना ठीक है और करना है तो फिर इस लेवल का करो कि भैंकर लेवल का कर रहे हैं यह चीज़ क्लियर है साइड फनल आपको जरूर रखनी है आप यह सारे नहीं रख सकते है अटलीष टॉक में निफ्टी में तो पैसे डाल सकते हो ना पांच मिनट लगते हो उसमें यह तो कर सकते हो भाईया मैं आपकी बात से कैसे भरूसा कर लो निफ्टी पे डाई डालो तो डाल के स्टडी कर लो यार इंटरनेट पे सब कुछ अवि 2026 गुना आप अपना पैसा कमार लोगे तुम समझ पारे हो उसकी स्ट्रेंथ समझ पारे हो एक नॉर्मल काल्कुलेटर लूँ मैं अभी जैसे कि मैं लाइव खोल लेता हूं इसको कि अगा इसको मैं लाइव खोलता हूं अभी नेट में चला रखा था स्वारी कि अभी कनेक्ट होगा और मैं एक कंपाउंड इंट्रेस्ट काल्कुलेटर तुम साब के सामने खोलता हूं और एक नॉर्मल वाल विल उतना है कि इतना पैसा अगर आप किसी अफ्टी में डालते जाओगे तो आपको कितना पैसा पैसा में से मिलता जाएग इसको खोलते है माल ले कि मेरा इनीशल डिपॉजिट कितना है कि इतना माने इनीशली मेरे पास कुछ पर जीरो मैं जीरो रुपीज लेके चल रहा हूं कि इंट्रेस्ट रेट में माल लेता हूं 14 15 परतिशत किस ले लेते हैं इतने साल के हम बात करने 40 साल की बात करने 40 यहर्स की तीख है और जो कम पाॉंड इंटरवल है इसको मैं कि कर लेता हूं कि ठीक है और इंफ्लेशन रेट में 6 प्रतीशत ले रहा हूँ अच्छा में पांच ले लेके हैं ने इतना स्लोक वार है अच्छा डॉलर्स में बताएगा मुझे हैं रूपीस करते हैं कर दो कर दो कर दो कर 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 कि इसी प्वाल इस पॉल आपकुलेटर ने कर फोल लेक हम बेसिक मैंने माउंट वारला मागर मैं पांच से जार रुपए जैसे आज डालता हूं तो लग बग मुझे बीस लाक रुपे करी मिलेंगे आज से चालिस साल बाद और मैं सिप डून रहा था एक से कि आप अपने गूगल पर सर्च कर सकते हूं जो भी फर्स्ट लिंक आएगा उस पर अधर करें प्लिक करते हैं को यार यह थाड़ पार्टी को दिख रहे हैं सारे कि आए यह नाम नंबर सब लेंगे उसके बाद अपना काल्ग लेटर देंगे यह यह नहीं इसी दा दे रहे हैं आएँ आए इस आए मैंने दे रहा किसी को नाम नंबर क्या बत्तमीजी है यह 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 गलत दमाने में आगए यह एक सिंपल काल्कुलेटर में दे सकते हैं यह यह मिला में को थोड़ा सा गोड़ा है आए विश्टु इन्वेस्ट पाइफ थाॉलसेंड आए इस आए इस आए इस आए इस पीड़े नहीं कर सकते स्क्रोल करके बताना है चारहजार नौसर रुपे पर मंत हम डाल रहे हैं एजियूम करते हैं नंबर आफ इयर्स टूबी 40 एकस्पेक्टेड रिटर्न रेट में मान लेता हूं 14 प्रतिशत मानते हैं तुम यह देख पारे हो अगर मैं 5000 रुपे भी डालता हूं तो कितना resultant amount मिल रहा है 2,72,29,573 और यह मैंने 14 प्रतिशत रेट लिया है अब आप पूछ रहे थे न यार वो 1% रेट का क्या difference होता है जो fund manager ले जाता है यहीं 14 प्रतिशत की जगह मैं 15 प्रतिशत डालूं यह जो 14% मैंने डाला है expected rate of return इसकी जगह मैं 1 second के लिए 15 डालूं तो अगर मैं इसको 15 करता हूं हो जाए यार तुम देख रहे हैं वही amount 3 करोड 43 लाक्स हो गया कितना jump हो गया लगबग 40-50 लाक का jump आया है तो वह जो एक प्रतिशत margin तुमसे लेंगे जो पन्ने में बहुत च्छोटा सा लगता है 1% margin वह 40-50 लाक का हो गया जब 40 साल में compounding लगती है तो यह चीज हमें यहां से पता चल रही है मैं एक दो नंबर और लेता हूं पहले जैसे की मान लो तिर्फ 5000 क्यों यार सब जॉब कर रहे हो तुम 10,000 रुपे लगाते हो चीक है अगर मैं 10,000 रुपे और number of years अभी मैंने 30 लिखा था शुड़ाइर राइट 40 ऐसी मस्ती के लिए माल लो तो मैं 60 साल की उमर में निकालना हूं ठीक है यह amount मेरा निकल क्या रहे है रीफ्रेश हो रहा है नहीं हो रहा नहीं हो रहा 30 years का ही दिखा रहा है अच्छा 30 साल से उपर का दिखा ही नहीं रहा है इसका calculator है वहां तक सिर्फ 30 साल बाद यार आपका यह amount 7 CR है this amount is 7 CR अगर यहीं पर आप 40 साल करोगे this amount will count 28 CR साट साल में क्या करेंगे कुछ मत करना उसके आग लगा देना मैं यहां पर एजियूम कर रहा हूं चाहिए यार जीरो आदम एक आदमी सौ साल तक जीने वाला आज कल मेडिकल इतना हो चुका है कि 80-90 साल तक तो जीएंगे न येस और नो हाँ तो मानलो आप एक लाख रुपए कमारे हो तो आप दस अजार रुपए नहीं डाल सकते श्टॉक के अंदर आपके बुड़ापे में काम आ जाएगा एक तरह से आपका पेंशन मनी मानलो उसको चाहे साट साल के बाद जिन्दा नहीं रहोगे क्या साट पर मर काम से जिएंगे है एल्थ वेल्थ सब ठीक रही नब्वेन पिचानवे भी निकाल सकते हो तो तीस-बीस-थीस साल के लिए पैसा है तुम्हारे पास हो गुमो फिरो बढ़ापे में और बढ़ापा क्या है साट साल में कोई इतना बढ़ापा नहीं आता हूँ साल में होता ह तुम अपने इंकम का दस हजार इंवेश्ट करोगे और तुम्हें लगबग इतना हैवी अमाउंट मिल रहा होगा तीस साल बाद चालिस साल बाद वो 28 CR है तो अच्छे चीज़ है यार क्या देख कर दो ग्रेट ग्रेट समरित गोष मैंने बताया तुम शायद लाष्ट में आया मैं दुबारा रिपीट करो गया अगर गलती से आप कुछ ऐसे डोमेन में चले जाते हो जहां पर आपके पास कोई आप है और वह आप के उपर अगर आप ठीक ठाव डाउन्लोड बनवा पाते हो चाहे आप आप अंत्रप्रणॉर्शिप के हिसाब से अपने हिसाब से निकलो चाहे आप एक इंफुलेंसर ह आपका एक अप है किसी भी डाइमेंशन से जाओ अगर आपके पास वहाँ पर 1.000.000.000 डाउनलोड है यह ज्यादा डाउनलोड है तो आपकी वर्थ बहुत ज़ादा हो जाती है पता चला आपकी कंपनी की आप 10.000 करोड के माले को और यह राइट फिगर से हैं यह राइट पर आपने लिस्टिंग कर रखी, आप प्रॉडक्ट्स वगेरा बेच रहे हो, या फिर आप डिजिटल मार्केटिंग के अंदर एक फर्म चला रहे हो, फर्म भाईया मैं फर्म कहां से चलाओंगा, मैं तो थोड़ा बहुत काम कर लूँ, शुरुवात में यार दो-तीन साल आ होगे, आपको ज़्यादा पैसा नहीं मिलेगा, बीस, तीस, पचास अजार, पर मैं ऐसे ऐसे इंडिविज्वल जानता हूँ, जो की, मैं भूल गया उसका, डिजिटल मार्केटिंग में उसका कितना है, आइग इस पंद्रा लाख था, कितना है, वो लगबग 10-15 लाख होगे, इनको लगबग लगबग, इस विक्ति को लगबग लगबग 3-4 साल होएं, पर ये काफी अच्छे से कर रहा है, इस विक्ति को जगए, इसको लगबग 6-7 साल होगे, ठीक है, ठीक है, थर्ड हमारा होता है यार, कि आप सोशल मीडिया से हल्प लेना स्टार्ट कर द अगर आप एक influencer हो दुबारा वही चीज रिपीट कर रहा हूं मैं और आप एक ऐसे influencer हो जिसके पास काफी सारे eyeballs हैं जो कि 10 million के उपर जा रहा है तो 10 million प्लस उपर जो सब्सक्राइबर है मैं सब की guarantee नहीं ले रहा हूं और मैं जितनों को जानता हूं वो 8 figures कमा रहे हैं 8 figures per month तो यह आपका यार 10-12 CR हो जाता है 10-12 CR को 3 साल से multiply करोगे हो तो गए 36 CR अब आप बोलोगे भाई यह 10 million वाले बंदे क्या मजाग कर रहे हैं बहुत कम बंदे हैं मैंने का जनाब देखो वो बंदे हैं जिन्नोंने 5-6 साल सोशल मीडिया पे लगाए हैं या कुछ ऐसे cases में ऐसे भी हैं जिन्नोंने 6-7 साल लगाए हैं Yes or no? That's it? जिनके भी 10 million से उपर हैं आप देखोगे उन्ने 6-7 साल हो गए हैं मैं कह रहा हूँ आपको पहले 1 साल में कोई नहीं देखेगा आप 300 वीडियो डालो पर आपके 500 वीडियो डालो कोई camera gadget device किसी की जुरत नहीं है ऐसा domain पकड़ो जिसे कोई भी देख सके 15 साल का बच्चा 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 सतर साल का बच्चा इन फैक काफी ऐसे domain है जिनने यार आज के दिन पता भी नहीं है पर देखना वो नए खुल के आएंगे काफी pranking के नए खुले हैं आपने देखा है prank मतलब जो science experiment type कुछ करते हैं मैं देखा एक बार trending में 3-4 में तो science experiments थे आज से एक दो साल पहले वो थे ही नहीं gaming trending में जा रही है आज से कुछ पहले था ही नहीं तो नहीं नहीं आपके यार डोमेन खुल रहे होंगे मैंने तो अभी बताया शुरुवात में बोला था मालो एक छटी साथवी क्लास का बच्चा रोश्टिंग कर रहा है उससे कौन नहीं देखना चाहेगा एक क्यूट सा बच्चा बैठके रोश्टिंग कर रहे है तो अपने आप में पता चला गया तीन-चार साल में वह काफी नेक्स्ट कैरी मेनाटी बन गया हो वह चीज बहुत प्यारी है हर चीज में डुमेन में आपको शुरुवात के एक साल आपकी कोई आउकात नहीं होगी आज एन इंफ्लेंसर सेकंड एर में भी आप बहुत कम पैसा कमा होगे ठर्ड एर में आप इतना कमा रहे होगे कि आप आपको लगेगा यार इससे अच्छा कास्चरकारी कर लू या यह ठीक है पूर्थ एयर में आप ऐसा होगे कि आपको लगेगा ठीक है कुछ-कुछ चीज़े बन रही है फिफ्ट एयर में आपको चीज़ें और नीट एन क्लीन दिखने लग जाएंगी और पांचवे और छ ने तो यह ऐसी चीज़ बिल्कुल इंपॉसिबल नहीं यह जो अमजॉन पर काम करते हैं यह ऐसे बंदें पांच-पांच-पांच-दस-दस लाग कमा रहें कोई दिक्ट एक नाशनल बुश बुक्सेलर है नाशनल बेस्ट बुक्सेलर मैं ऐसे बुक्सेलर को जानता हूं यह अपने किताबे बेचते हैं और उनका मंतली ट्रपीज 10 लाग के करीब आता है 10 लाग पर मंत और किताबे बेचना किसी का भी है यार primary काम नहीं होता है किताबे बेचने का मतलब स्वारी वो author है उस किताब के बेचना मतलब ऐसा नहीं कि वो बेच रहें दुकान पर और गया था पर उसकी कॉम्पेट्रेटिव एक्जाम की किताब थी 20 एक लाग के प्रीब गया था तो यह सारे रेवेन्यू फिगर्स हैं तो मैं तुम बोलो कि पर चार-पांच साल तुम्हें एक ऐसी चीज में साइड हसल मारनी पड़ेगी जो कि सम्हाव ऑनलाइन से कर लिया जनाब वहां पर तो अगर आप फंडिंग वाला डूमेन भी मैंने आपको बता है आप क्या कर सकते हैं तो इधर भी यार अगर आपकी सोचल मेडिया प्रेजेंस है तो आपको काफी हेल्प मिलेगी किस समझ में आ रही है येस फिर यार एक और रास्ता जो मैंने बताया था इसके अलावा वो ये था कि जो थोड़ा सा लंबा था पर उसमें जनाब आप बहुत पैसा कमा रहे होगे जो कि ग्रांड कार्ड होने वाले था कि आपके पास जो भी सालरी है आप 20 लाग कमाते हो वेल इन गोड़ दस लाग सेव करो इस दस लाग को सेव करते करते आप एक ऐसे बांट पर पहुशत हो जब आपके पास बैंक में 70 लाग रुपे हो इस सतर लाग को आपका इन्वेस्ट करते हो इसी रियर स्टेट के ऊप पर आप दूसरी अपने स्टान आते हो आप तीसरी बनाते आप चौथी बनाते हो फिर दिरे दिरे आपके पास एक बड़ा पॉर्टफोलियो हो जाता है राइट कुछ विक्ति का एक रूल है कि जब मेरे पास 32 दोर हो जाएंगे देन आम फाइनेंशल स्टेबल 32 डोर सब 0 से स्टार्ट होएं कोई उनके पास कोई बड़ा बैक्राउंड नहीं था है राइट है आर्टिफिशल इंटेलिजेंस के उपर क्या पूछ रहे होते हो होता क्या है कि आपके पास एक बड़ी कंपनी आएगी जो बोलेगी मेरे पास इतना सारा डेटा है आप प्लीज ह etme कि घरए जय'tा गरचके मेरको मार्केट हैंस कर दो को दो टा करके एक सेकंड कंपनी बता देगे कि यार आप है न यह चीजह निकालो नेक्स टाइम आप यह एड कंपेन निकालो आपकी यह वाला प्रोडक्ट अच्छा कर रहा है तो आपको यह चीज करने चीज इस टाइप का काम होता है आप बैठके ऑल्रेडी जो बने वे टूल्स हैं उनका इस्तेमाल कर रहे होगे आप जिस आर्टिफिशल इंटेलिजेंस इसके बात कर रहे हैं उसके लिए आपको बाहर जाना पड़ेगा मास्टर्स वगरा करनी पड़ेगी पांच-छे साल बाद कुछ मैं वैसा कुछ देख रहे हैं कि मैंने ग्राफिक डिजाइन से बताया यार अभी तुमने पांच गंटे अर्टेंड किया तो पूरा बाद फिर आप सोशल मीडिया से नहीं आप अपने बी-टू-बी आपको बिजनस रखना पड़ेगा सोशल मीडिया को तो आप अपने पोर्टफोलियो में रख सकते हो कि देखो यार मैं इतने लोगों को सिखाता हूँ और आपको बिजनस अपना बी-टू-बी रखना काफी लोग है मैं तो अपने कोर्सेन नि बेचता न अर बाकी लोग तो अपने कोर्स बेचते हैं तो मैं उनके लिए आप तो बना सकता हो सबको आप तो चीए लाटुचियों मैं उसमें रेवर्णू शेरिंग ले सकता हूं क्या पता लेता हूं तो वह एक कि आप पैसे ले लेते हो कि इस प्रकार से आप मल्टिपल कर से हैं अब यह संदीप महिश्वरी का बिजनस मॉडल विकॉज यह नॉट मॉनेटाइज इस चानल उनका तो खुद का काम है इमिज बजार का कि अब यह आपके खुदगे रेवेन्यू सोर्से जोते हैं तो आप क्यों पूल करोगे जरूरी थोड़ने हर व्यक्ति जो सोशल मीडिया पर वो सोशल मीडिया से पैसे उठा रहा हूं नहीं है ना उन्होंने अपनी साइड कल रहा कि हर व्यक्ति अगर अपनी साइड फ़नल बना लेता तो यूट्यूब एड्सेंस सबसे चोटा तो दूसरा होता है आपकी ब्रांडिंग को जो बनती है यह आपके कुछ कॉम्पनेंट्स होता है अगर कोई क्रिएटर होता है जैसे हमारे पांच चैनल है पांच मैंसे तीन चैनल मैंने मॉनेटाइज नहीं कर रखें मुझे पता ही उन में से क्या आएगा उन में से जादा कुछ आए गई नहीं हमने वैसी को दीवने अटा रखें तो यार्वेक्ति को यार आप जज्ज करना बंद करो एक तो हमारी सुसाइटिव है कोई पैसा कबाल ले तो उसको हम देख लेते यार यह क्यों कबार आप सीख लेगी कोशिश करोगी उसने ऐसा कमाया है तो यार मैं भी कुछ ऐसा कर सकता हूँ है आप जैलेसी रखोगे रख लो उसके तो कुछ फरक पड़ेगा नहीं वह अपना लाइफ में आगा चलता जाएगा आप कंतर नेगटेव अनर्ज रहेग यार यह चीज करने में मुझे मजा रहे हैं अब मुझे इस टाइप के वीडियो नीचे है प्लीज अवन भाईया ने क्या कहा महिश्वरी सर के बारे में वो क्लिक बेट्स मत बनाना प्लीज मैं कभी भी किसी चैनल पर मैंने स्ट्राइक निमारी है ना मेरे को कोई वैसे का करने पर वो चीप काम लगते हैं मुझे यह लगता है कि जबरजस्ती कोई मेरा स्टूडेंट होगा वो क्लिक करेगा और टाइम विष्ट करवा होगे तो मुझा और कुछ नहीं और ऐसा सोशल मीडिया पर प्रेजन्स बनाके कुछ फायदा नहीं होगा अगर आप सिर्फ वॉइस ओवर पीछे से दे रहे हो उसकी कोई ज्यादा वैल्यों नहीं है आपको खुद सामने आना पड़ेगा हम एना यार यूमन बिंग से कम्मुनिकेशन पर जीते हैं ठीक हम अगले की शकल देखनी जरूरी है हम देख रहे हों क्या नाक नक्ष उसके कैसी बाते कर रहे हो जो आप कॉपी पेश्ट करके कुछ कॉंटेंट किसी का बना देते हो या पीछे से बस कुछ हवाज बदल रहे हो उससे आप हो सकता है कुछ सब्सक्राइबर्स गेन कर लो पर है वह अपना खुद का कॉंटेंट होनाता है वह उनकी बात कर रहा हो जो किसी और का कॉंटेंट उठाके इस वर्सेज दिर्स डाल दिया पूश्ट कर दिया और सब्सक्राइबर गेम कर लिए वह कलत चीज है एंग्री प्राश्का तो खुद का मास्क है वह है तो कैसे मिल जाएंगे की होलाडे कुछ वैबसाइट हैं पर में नहीं मैंने फरी लांसिंग के आलरडी नाम दे रहता है नाइंतिनीनीडेजाइन ौट कॉम्या अप वर्क डॉक्ट कॉम है अप फ्री लांसर हो गई कि यहां पर जाजाकि आप थोड़ा बहुत काम कर सकते हो और आपको सबसे ज़्यादा अपवर्क पे आई गैस काफी अच्छा है अगर आपके रिव्यूस बहुत अच्छे ना तो आपके परार बेसिस के जो पैसे हैं वो काफी हेवी हो जाते हैं पर वहां पर भी उस्टेज पर पहुंशने के लिए भी आपको तीन-चार साल लगान पड़ेंगे मैनत तो हर जगह है वह नहीं है कि अधिया परार आपका काफी अच्छा माउंट होता है फिर वह अधिया टेक्निकल गुरुजी कितना कमाते हैं यह उस्विक्ति के अपने बिजनेस हैं तो तो हर विक्ति को यूँ क्यों सूचते हैं क्योंकि हर विक्ति कहीं से कमाता है मैंने तुम्हें बोला 10 मिलियन से उपर जो क्रिएटर हैं वो उतना अर्न कर सकते हैं डजन मीन की अर्न करते हैं काफी सारे क्रिएटर्स बड़े इसलिए भी बने हैं यार क्योंकि आपका उन्होंने शायद ब्रैड डील्स नहीं लिए उन्होंने शायद किसी और चीज़ को प्राइरटी दिए तो उनके खुद के काफी बिजनेस हैं उनके राइस के मार्वल का बिजनेस खोल रखा है उनका सेक्यॉरिटी का बिजनेस है तो उदर से उनका कापिटल आता रहता है लाट सिट राइट कि मार्वल को कॉल ना इस विवेक बिंद्रा सरका तो आएकिस कुछ कोर्स वगरा बेचते हैं वह को आइडिया नहीं है पर उसका क्या रेवन्यू मॉडल है पर डेफिनेटली वह चानल बहुत बड़ा है कि अधियर में ज्यादा देखा नहीं है कि मैंने उनके कॉंटेंट दे रखे पर मैं मतलब मैं अल्रडी एक एडुकेशनल प्लाटफॉर्म तो मैं कुछ नहीं कह सकता हुआ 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 अब सिर्फ आपके या डाउट्स वगेरा देख रहा हुआ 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 है क्या सारे डोमेंस लुक्रेटिव हैं सारे डोमेंस या लुक्रेटिव नहीं है मतलब आपको फिर दूसरे चीज़े देखने पड़ेगे मतलब आप सोशल मीडिया से तोर नहीं कर सकते हो जैसे अगर कोई ऐसा डोमीन है जिसमें आप डिफ मतलब कंफाइंड हो एक पर्टिकुलर एज ग्रूप के अंदर या आप यह सिर्फ साथ से आठ साल के बच्चे या पांस से च्छे साल के बच्चे या सिर्फ वहां पर आप कंफाइंड हो आइस कंपेर टू और जिसको जो पचास साल की डूमीन को पकड़के बैठा है कि बागे सब ठीक है कि मानले जैसे कि अपनी कख्षा पर कोई वीडियो डालता हूं फॉर एक्जामपल एल्कोहॉल फिनॉल एथर लेक्चर नमबर टू प्रिपरेशन ऑफ एल्कोहॉल अब जितने भी यार देश में लोग होंगे उनमेंसे बहुत कम प्रतिशत लोग होंगे जो कि शायद दोस कि क्या वाट्साप सेफ है अब ये वीडियो को तो कोई भी देख लेगा या फिर वाट्साप बिल्कुल सेफ नहीं है तो यहां पर आपकी डॉर्डियन्स बहुत बड़ी है तो उधर आप फिर मार खा सकते हो वो एक इशू हो जाता है या फिर मालब आप काफी ऐसे हैं रियाक्शन आपको देना होता है ठीक है तो एक बार मुझे याद है किसी चैनल ने हमारे चैनल का भी रियाक्शन दिया था जब हम बच्चों का एक्जाम रिव्यू दे जाते है ना बच्चों ने जो एक्जाम रिव्यू में रिपलाइ दिया था उसका किसी ने रियाक्शन दिया तो हमने एक्जाम रिव्यू लिया था हमारे विउस आये थे बहुत कम ठीक है और जिसने हमारे उसका रिव्यू दिया कि बच्चे बोर्ड एक्जाम के बाद कैसा फिल कर रहे हैं उसके आये थे million में तो मैं सोच रहा था कि चल क्या रहा है मतलब इसने हमारे वीडियो को देखा तो इसके मिलियन में और हमने पूरे को जाके बच्चों से पूछा हमारे कुछ आए नहीं तो थोड़ा रहता है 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 अदेल से बुरा लगते है है हाँ तन में बटने बनाया था एक वीडियो तो इसमें एक पाइप था वा सही है चलो अब तो देखा किसी ने है है IT YES मारजिन सोते हैं आप की आप बड़े जबल्क करको कर सकते हों आप औनलाइन में पर आपको मार्के टिंग में आप कैसे आते हो क्या Griff लो तो बहुत पापडे बेचने है तो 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 आपना आंजओन उड फॉल सकते ओ पूग पाइसा है आपका ब्लॉगिंग में बहुत पैसा है कॉमेडी में बहुत पैसा है इन दे सेंस के आपको शोज मिल जाते हैं और रीच तो भाई इंसेन है कॉमडी चानल तीन वीडियो डालते हैं और ऐसे देखता है कि दूबराटी मसता आदमी है मतलब पॉलिटिक्स की लेफ्ट राइट साइड तो यार देख ज्यादा जानता है नहीं ना में पढ़ता हूं मैंने बस ना उन से कभी पॉलिटिक्स की बात करी एक हमारा पॉड्कास्ट हुआ है भी सक और उसमें मैंने सिर्फ यह पूछा कि पर स्टूडें परस्पेक्टिव से आप बताओ कि क्या क्या चीज़ें आपने ठीक कर आपने लाइफ में तो वह आपका हसलर वे डाल भी रहोगा कि वह उन्हीं लाइफ में क्या क्या करें क्या मेजर डिसीजिजिशन से जिनसे उनकी पूरी ट्राजेक्टरी बदली है कि आप प्रोसेस हैं जो कि आ रही होंगी तो काफी बड़ी है बट उनका भी दोमेन बहुत छोटा है मेरी तरह है तो वही दिक्कत हो जाती है पर उनका काम में को बहुत अच्छा लगता है उनकी किताबें काफी बहुत अच्छी है एक तरह साइगेस आमजान पर बेस्ट सेलर निकल ली थी उनकी किताबें तो मैं दिखाए दे रहूं अब बेस्ट मैरेज अडवाइस मैं पहले कर लूँ फिर बताता हूं आप अब अब थोड़ा सा एक्सपिरियंस में कमी है मेरे को उसके बाद अब यह ट्वेल्थ के बाद क्रिकेटर बन सकते हैं कि पढ़ाई छोड़के बहुत पैशनेट हूं अपने आपसे आपको दो-चार सवाल पूछने है क्या आपने क्रिकेट अल्रड़ी पांस-सात साल खेल है क्या स्टेट लेवल कच कहे हो मतलब स्टेट नहीं तो जोनल ल कि लोग 17-18 साल की उमर में डेब्यू मार देते हैं तो मतलब थोड़ा हमें प्राक्टिकल अप्रोच भी रखनी है मैं यूं नहीं कह रहा हो ही नहीं सकता हूं कि शायद हम बहुत लेट हैं आज कल बच्चे 4-5 साल की उमर से खेलना स्टार्ट कर देते हैं तब जाके वह 16- कि उमर तक 10-12 साल खेलने के बाद फिर एक लेवल पर पहुंचते हैं मोटो व्लॉगिंग बाइक सच्छा है हां मोटो व्लॉगिंग अच्छा यार दुबारा आप व्लॉगिंग तो बहुत एक डूमेन अच्छा है यार क्योंकि कोई भी देख सकता हो से वीवर्शिप बह साथ में आपको पैसा मिलेगा उस कार को रिव्यू करने का तो वो चीज अच्छी हो जाती है मालो आप होटल टू होटल जाते रहते हो तो हो सकता है एक बड़ा फाइफ टार होटल की जिसकी चेन है इंडिया में वही आपको स्पांसर कर दे यार आप जब भी आओ आओ तो इस प्रकार की चीज़ें हो जाती है और यह और फेवरेट बुक यह एक फेवरेट बुक नहीं है को यह एक ऐसे नहीं बता सकते हुआ हुआ यह क्या हम एक्टर बन सकते हैं आज के दिन आपको आक्टर बनना है ट्राय यूट्यूब लाइट आप अपने कुछ चीजें बनाएं खुद आजब क्रिएटर जैसे में एक्जामपल दे सकता हुआ हर्ष बेनिवा लाशी चिंचला नहीं यह सब व्यक्ति हैं जो कि इस डॉमेन में बहुत अच्छा कर रहे हैं यह अपनी अपनी शॉट मुवी निकालते हैं इस डारेक्शन में आप काम करो आप चाह कर रहे हों कि अचि अजाने डाइरेक्टर कैसे मनें आव्य हमारे हैं यह दे sum हमारा स्क्रिप्ट राइट्र था वह मेरा अब डाइरेक्टर बने हम चोटा साही की स्टार्ट कर रहे हैं। प्रकार से आपको कुछ उपॉर्चुनिटी जुननी पड़ेंगी कुछ लोगों के साथ मेरा जो यह स्क्रिप्ट राइटर था यह पिछले दो साल से मुझे बोल रहा था मुझे डायरेक्टर बनना है पता नहीं मैं कैसे बनोंगा और बहुत जादा पाशनेट आउस चीज़ के लिए मेरा दो यह मानना आप किसी भी चीज़ के पिछे जब जाते हो ना वो इंडिविज्वल्स बता दिये जो किया करते हैं वीडियो एडिटिंग में आपको एज इंडिविज्वल फ्रीलांसिंग में ज्यादा पैसा नहीं मिलेगा वह 20-25,000-15,000 इतना पैसा मिलेगा पर आप खुद ऐसा फर्म बन जाते हो फर्म इन दसेंस एक तो यह आज के दि स्कूल आपने अपने अपनने सोशल मीडिया पर प्रेज़स बनाओ तो इसे आप अपने फटफोलियो में रख सकते हो आप अपने कंपनी बना सक वेबसाइट रखो उसका स्ट्रॉंग रखना पड़ेगा तो अलोवर इंडिया कोई भी कुछ एडिटिंग से रिलेटेड जोंडेगा एडिटिंग फर्म आओ यह उपर के दो तीन में आओ और उसके बाद आपके वह अप्रोच कर सकें अब आमानलू बहुत सारा डेटा है तो आप कैसे लेकर आओगे पहले अपने स्टूडियो में तो एक व्यक्ति हो जो कि उनकी लोकेशन पर जाके हार्ड ड्राइव में वह सारा डेटा ले आपके स्टूडियो में लाए एडिट करें वापस दें इस टायब को आपको सिस्टम देखना पड़ेगा अब यूट्यूब अब यूट्यूब अच्छाइब इंडिया का तो सबसे वीक हैं इंडिया पाकिस्कान का अधिस बहुत स्टॉंग है अगेस उसका यह फंडा होता है वह जितना अर्न करता अपने नेक्स अपकमिंग वीडियो में खर्च कर देते हैं थोड़ा सा सेविं सब्सक्राइब करो कोशिश करो कि वह दो तीन महीने पहले खतम हो सब्सक्राइब आप ऐसा कर सकते हो पैरलल 11 का एक सब्जेक्ट लेलो फिजिक्स पकड़ लिया आपने तो फिजिक्स का आप 11 12 दोनों देख रहे हूं और बाकी दो सब्जेक्ट आप सिर्दों कि अधर को आपको नहीं कहता है आप यूट्यूब से पैसे कमाते हों दात में तोड़ दूगा मैं 25 लाक लगारे होते हमारी यूट्यूब एड़स नसे आए नहीं रहे हूं उसका प्रैक्शन नहीं आ रहा मतलब दस गुना पैसे उससे जादा लगा रहे हूं उसके ऊपर भाइब लियुक्त तीन चानल मेरे मांटटाइज नहीं बोलेगा कौण मैं तो यह बोल सकता हूं लोग के चानल मांटइज नहीं होते ने नेगेटिव में चल रहे हैं कि पिछले डेड़ साल में जो हमने चानल लॉंच किया हूं कोई भी मॉनेटाइज कर दो कर दो कर देंगे कर देंगे बस चली रहा है किसी दिन लग रहा है मम्मी थोड़ा फैक क्या मारेगी वैर सब्सक्राइज कर रहा हूं कर देखा इसने मांगता है ना यह रेफरेल कोड वगेरा तो वह पासवर्ड वगेरा नहीं होता यार इन्होंने क्या कर रहा है एक कोड है अगर आप नए यूजर हो आपको पासवर्ड डालना पड़ता है अमन जाई वो है तुम अल्रड़ी देख रहे हो तो वेल इन गूड कोई दोस्त वे नेक्स्ट टाइम आता है तो मैंने तुम्हें वीडियो में बताया था। यह रैफरल कोड यूज्स होता है मेरा येस और इससे ही होता है कि कल को आप इनका कोई कोड्स वोड्स लेते हो, अगर तुम्हें लेना हो तो मैंने पूरी फजिक्स पढढ़ा रख किसे गई हो कि थोड़े बहुत पैसे बचाने हैं तो इसको यूज कर लेना थे लिए कि मेर आप कर दो बिल्कुल नहीं इतने लोगों के सामने में अपनी बेच्टी नहीं करा सकता है कि एक कि यह वाट बाउट मशीन लर्निंग मशीन लर्निंग बहुत ओवर्रेटिड है अभी मशीन लर्निंग आज की दिन जो आप कंपनी वी बात कर रहे हो वह नॉन टेक कंपनी आपको लेकर जाएंगी वही पांस से बारा लाग का पैकेज होगा आप अल्रेडी ना रहे हो मशीन लर्निंग के डोमेन में जॉइन फ्री नेटलिक्स सर्फर भाई सहाव कितना काम खाले हैं अब यह वह पांच बाते बताएं जिससे हम किसी को भी पिन कर सकते हैं इन कॉन्वर्जेशन पिन कर सकते हैं इन कॉन्वर्जेशन मतलब कि सब्सक्राइब वहां से आपका एक दूसरा आप क्या वैल्यू अडिशन कर सकते हो आप अगले का फाइदा कर सकते हो चाहे आप को खुद का गरवान हो पर फिर भी आप कुछ ओफर करों को काम को मांगने वाले लोग कितने यह काम करते हैं पर आप बोलो कि मैं आपके लिए कर सकता हूं आप है कि आप सुने अगले की कहानी सुने जादा अगर अगला आदमी बोरिंग है तो फिर आप कम्मुनिकेशन अपने तरफ से इनिशेट करो बीच में वह ओक्वर्ड साइलेंस ना आए तो आप अपने आप कुछ चीजे पूछते हो जो कि उसके बारे में ही हो आप उसके बा आपके इंकम हमने आ रहे हैं आप सर्विसेज निकाल रखी हैं हम एक टाइम बे आनिमेशन भी करते थे शाइब जनाब हमारे मॉर्गी के फार्म हैं वहां से हमारे रवेण्यव आता है यूट्यूप चैनल है स्वोकॉल उदर से भी हमारा रेवेण्यव आता है हमने थोड़ा पैसा रीयल श्टेट में डाल रखा है 22 कि उमर में 8 मैंने प्रॉपटी कर दी थी उदर से मेरे पैस आते हैं इस प्रकार से कुछ-कुछ चीवे हैं मैं पढ़ाता भी हूँ अल्दू मैं आफलाइन पढ़ाना स्टार्ट नहीं क्या है पैसा बहुत है आफलाइन में तो मैं यह कुछ नहीं लगता मेरे पास टाइम है एक किताब लिख रहा हूँ मैं इस प्रकार से कुछ-कुछ चीज़े कर रखे हैं कि कुछ ऐसे बच्चे हैं जो सिर्फ सीधा पांच घंटे बाद आए हूँ ओहो टाइमर लगा के बारा बज़े बतायागा या आदमी बारा बज़े हूंगा मैं अल्रडी बता चुका हूँ यार काफी साड़े डोमी दुब प्रॉड़क्ट आपका कस्टमर ओल्रडी है आप बस एक एक्जिस्टिंग प्लाटफॉर्म पे उसको लिस्ट कर रहे हूं वहां पे आपको बहुत पैसा है आप डिजिटल मार्केटिंग में पैसा कमा सकते हो अगर आप खुद कंपनी काम करने लग जाओ बी टूबी ठीक एक सेकंड लाश टाइमर बढ़ा दूं और अभी हमारा यह सर्वर कभी भी डाउन जा सकता है ठीक है पांच घंटे माकसिमम लिमिट होती है और हम जिस ट्रेंथ पर अभी काम चल रहे हैं बगवान जाने आज हमारी किसमत अच्छी है हमारी क्लास में कोई दिक्कत नहीं आ जाती है तो समझ जाना की सर्वर डाउन हो गया ठीक है अगर तो तो अगर आपको अनलाइन से जरूर जोड़ने अगर आप कुछ इस प्रकार का बना पाऊ चाहे आप एक इंफुलेंसर हो या फिर आप कहीं से फंडिंग उठाओ आपके अगर आप डाउनलोड करवा पाते बेच सकते हो तो नेक्स चीज़ फिर हमने बात करी थी आपके इंफुलेंसर में वह इंफुलेंसर डूमेंस जिन में बहुत सारे आईबॉल्स हो जैसे कि आपके कॉमेड़ी हो गए बहुत इसली ग्रो करते हैं वहाप आपको शोज मिलते हैं शोज के पैसे होते हैं अगर आप म्यूजिक वगेर के अंदर हो दर तो बहुत पैसा बीस पचीस लाग पर शो अगर आप एक नोन नहीं हूं जनाब शुरुवात में कोई नहीं होता शरुवात में सबको 6-7 साल लगते हैं हर डोमेन के अंदर आप जब उस नंबर पे जा रहे होते हो पर 6-7 साल में आप एक राइटर हो किताब लिखते हो बेचो उसको जैसे मैं तो श्वताब को देखता हूं श्वताब ने और डूमेंच चोटा था उन्होंने बुक लांच करी वह आज की दिन अमजवन बेस्ट सेलर हैं और उस बुक में भी बहुत जादा दम था यह भी एक फैक्ट है वारना बुक में दम नहीं होता तो उतने फिर गंदे रिव्यूज भी चले जाते हैं अमजान पर उनकी आएगे स्रेटिंग बहुत हाइए लाट्स इट कि वाट इस जापर फुट यूएस जापर फुट यूएस एक और्गनाइजेशन है आरेंज जो कि मानलों डिसेबल लोग हैं हाथ पहल जिनके थोड़े इसे एक्सेडेंट वगएरा में डामेज होगे तो वहां पर हम उनके रिपैर कर दें तो उसके लाख रुपे लगते हम वही चीज़ हजारों में उन्हें प्रोवाइड करते हैं अब आज के दिन यह अपने सर्विसेश प्रोवाइड कर सकते हो बी टू बी आपको सोशल मेडिया की दुनिया से एकदम दूर रहना है बहुत बढ़िया पर सोशल मेडिया पर बाकी लोग तो हैं उनको सर्विस चीज़िए जैसे कि लोगों को आप चीज़िए तो वह आप उन्हें प्रोवाइड कर सकते हैं जैसे कि मेरे पास यह प्लाटफॉर्म है मैं इनके साथ जुड़ा हूं तो मैं यहां पर अपनी क्लास ले सकता हूं मानलो मुझे कुछ पढ़ाना है तो काफी ऐसे क्रेटर से जो कि यूट्यूब पर नहीं लेना चाहते हैं यूट्यूब एक प्लाटफॉर्म है पर वह एक एक एक्स्क्लूजिव अपना लेना चाहते हैं तो आप उन्हें अपने अप्रसेश बेच सकते हैं उससे आपके उपर इस काम में भी आपका क्या होता है आप अगले के पूरी दुनिया यहां सकती है तो यार मना क्यों करें आने को आ सकते हैं पर में नहीं आ रहा हूं को इंटेंशन नहीं है मेरा वैसा चल रह सकते हैं मतलब भाई साथ वारन वीर वार इसी के साथ डिनर करें आप सभी लोग और आज का वीडियो समाप्त करता हूं मैं आई होप मैं कुछ वैल्यू एडिशन कर पाया हूं रियल स्टेट हमने खौदा स्टॉक मार्केट खौदा आई होप नूट्स बनाया हूं आपने अपने ऑनलाइन डोमेन खौदा हमने उन लोगों के बारे में खौदा जो की ऑल्रेडी एट फिगर पर मन्त कर रहे हैं हमने एक्जिस्टिंग प्लाटफॉर्म के बारे में जाना जहां पर आप अपने प्रॉड़क्ट लिस्टिंग वगरा कर सकते हो हमने रिलेशन्शिप्स को भी थोड़ा खोता खेर जादा हम डेफ्ट में नहीं पर पहले अपनी वकात बनाओ उसके बाद लैला बनाओ समझ के अंदर आप एटलीस्ट जादा भी नहीं तो अपना 10% 15% पोर्टफोली ज़रूर लगा है निफ्टी के अंदर आप डाल सकते हो और कुछ पैसा नहीं है यह हमने डिसक्स किया कि या typ ट्रेडिंग जो होता है वह कंपांडिंग वंडर वर्ल्ड है शारी प्र हमणे माइंडसेट के बार ustedes कử लाइफ को कि पच्पन हजार बच्चे के साथ हां यार पॉड्कास्ट हो चुका है वो भी जल्दी आ रहा होगा कल 31 को हम टेक्निकल गुरुजी के साथ डाल रहे होंगे कि शाम को साथ बजे हसलर देते थैंक्यू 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 आपको भी थैंक्यू बहुत सारह और अगर आपको क्लास अच्छी लगी हो तो गरूर लाइक दुबाए टेक के सिया आम एंडिंग डिस क्लास में तो मन कर रहा है बैठा रहा हूं इतने सारे बच्चें कपके तुमारी से मिनार खतम होंगया तो कोई बात बाएं दुबारा कप मिलेगे इंस्टेग्राम पर टाग जरूर करना है अगर आपको स्टोरी पसंद आई हो मेरे को बड़ा स्वाद आता है टाग स्टोरी देखने में मैं एकनम खुश हो जाता हूं मेरे को तो इन्दी में चीज़ों में से बड़ी आता है अब मुझे नंबर नहीं दिख रहा 55,000 यहां से तो आपकी स्टोरी जो होगी उसमें मेरे को टाग दिख जाएगा कि कितने बच्चे हैं पता नहीं मेरे साइट से क्यों नहीं दिख र झाल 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 झाल